नमस्कार प्यारे सातियों, मैं नीरत सर्मा आप सभी प्यारे बच्चों का हर्दिक श्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार रोटकार विदंकित में सभी का हर्दिक अपिनन्दन है दोस्तों सभी को नमस्कार, सभी को good afternoon, नमस्ते जैहिंद भी, तब लोग अच्छे हैं, राम राम बिल्कुल मत घबराना ये बिल्कुल मन में मस सोचना आप लोग की पेपर बहुत जादा आपके आपके लेवल से उपर आएगा है ना जब आप पेपर दे कर लोटेंगे तो आपके चेहरे की खुसी वो बेटा मुस्कान आपके चेहरे का तेज ही बताएगा कि पेपर आपका बहुत अच्छा गया है ठीक है तो बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ना है किलास को करना है तो बेटा इस किलास में हम क्या कर रहे हैं ऐसा तो है नहीं कि इस किलास में मैं आपको कुछ नया दूंगा ठीक है लेकिन जो चीजे हमने अब तक पढ़ी है सारी चीजों का उनमें से बेटा जो निचोड होता रहा दूद जानते हैं दूद दूद को जब गरम किया जाता है तो उसको पर एक मलाई आ जाती है है ना तो हमने सोचा कि उस मलाई मलाई को निकाले आज जो पीपर के लिए बहुत ज़्यादा लाबदायक और मेठी होने वाली है ना तो बच्चों उसको मच्छे से पढ़ेंगे और सारी चीजों को बहुत अच्छे से तयार करके आगे चलेंगे ठीक है और बेटा अपने अंदर प्यारे बच्छों चलते हैं अपनी किलास की तरफ आयेगा तो बटा सारी किलास की स्टूडूल आपको पता ही है जैसे कि प्यारे बच्चे हमारी सबसे पहली किलास ही Case एकॉनोविंू कि सेराँ हैं रेंट प्रसु से सेलतला resett advoc डिक से मेनाथी नियुघ त्थी चैनल पेंहीं प्यारे प्छोट कभा कर्छा सब्सक्राइब हुए हुए कज़एं सिंख को चारश के दौरा थैंविंस के क्लास कि होगी श करसिए घ्लिजें में 17 euro ně 10 euro जो आपने देखा टूसेन क्लास इसके हैड है उनकी दोवारा होगी है ना बिलकुल और बिटा एकोनोमिक्स की क्लास आपकी 14 तारिक को है सब लोग एक बार चार्ट देख लेना और इस्टेटिक की क्लास बिटा आपकी 15 तारिक को है सुबा आठ वे से नवीन सर के दोवारा ठीक है ना और मेरे प्यारे बच्ची फिर आपकी जिओफ्वक्य की किलास 15 को c Psychology करा रहे है और दोस्तों sw Technology कराई अच्छे क्लास पर पूरा फोकस करेंगे सारी किलाश को कर लेना और पेपर में सीना खोल कर चले जाना कि अब हमसे कुछ नहीं छूटने वाला है ना चले मेरे दोस्तों चलेगा तो प्यारे बच्ची सबसे पहले मां शर्ष्वति को प्रणाम करते हैं क्योंकि जब तक इनकासिरवाद हमारे जरू होगी तो मेरे दोस्ति समें पंक्तिया हैं किलास को शरू करना चाहता हूं कहते हैं गुजारिस है इन हवाओं से आज जरा तेज बहें बात मेरे देश की सान तरंगे के लहराने की है दोस्तों तो बेटा तरंगा आपके हाथ में जरूर आएगा आप देश की जवान बनेंगे ठीक है तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों आके चलते आज की किलास का पहला टॉपिक हमारा विलॉम सब्द है ना बेटा सब्दा वली से हमने स्टार्ट कर रहे हैं सब्दा वली जो हमारे टॉपिक आते हैं उन्हें अच्छे से पढ़ेंगे जो गिरामर की प्यारे बच्चों आपके सामने है अनुरक्ती का विलॉम सब्द क्या है बताईए मेरे प्यारे बच्चों अनुरक्ती का विलॉम सब्द क्या होता है सब प्यारे बच्चे बताना पिरती रूप होता है बेटा आपको पता है पिरती रूप का विलॉम होता है अनुरूप क याद रखना अग्रमाने पहले जैमानी जन्वा हुआ जिसका जन्म पहले हुआ है और बिटा इसका अनुझ बताएंगे ठीक है तो अनुरक्ति का विलॉम क्या होता है दोस्तो एक मातर अंसर है अप्सन नंबर भी पोल दिया जाए अच्छा अब भी पोल की ज़रुत पड़ेगी भी चलो कोई नहीं पोल की ववस्ता भी कराई जाएगी लेकिन बेटा आप लोग ऐसे ही आंसर देंगे वो भी आपका आंसर मुझे दीख रहा है ठीक है बिल्कुल गवराने की ज़रुत न अच्छे से आप बिगर पोल के भी आंसर देंगे तब भी आपका आंसर मुझे दीख रहा है सभी का ठीक है ना चलो अगला कोशन प्यारे बच्चों आपके सामने दो आता है यह वाला उप्यूक तो विलॉम सब्द चुने अलपग्य अलपग्य कहते हैं से कम ग्यान हो है अच्छे से याद रखना है अवग्या होता है बेटा किसी की बात को ना मानना और मेरे दोस्त इसका विलॉम होता है आपका आग्या थिक है बिलॉक्त और अलपग्य का विलॉम क्या हो जाएगा दोस्तों के अनुसार और यदि को अब कोन बढ़ी दें लगाना याद रखना थिक है थेयो US बजी किलास बेटाव नहीं होगी जहर अथ क्योंकि आज कि बड़ी किलास or इसको कर लेते एक बार समाप्त का विलॉम सब्द बताओ बेटा क्या होता है समाप्त का विलॉम क्या है तब प्यारे बच्ची बताएंगी तो बेटा सुधा का विलॉम आपको पता है बेटा मधूर मधूर कहते हैं बहुत जाद जिसे करकश कहते हैं अरे बढ़ा करकश बोलता है बढ़ा कठोर आपको विश ही याद रखना है ठीक है ना और अनुगरह का विलॉम मेरे दोस्त क्या हो जाएगा आपका विग्रह हो जाएगा प्यारे बच्चे विग्रह विग्रह मतलब समझते हैं जगड़ा जो करता है व्यक्ति है विग्रह कर दिया है तो ऑप्सन नंबर आपका ए वाला राइट हो जाएगा यह आपको लॉक करना है ठीक है वेरी गुड चलिएगा अगला कुश्यन आता है बेटा अर्जन का विलॉम सब्द बताईए क्या होता है अर्जन सब प्यारे बच्चे बताएंगे सब लोग बेटा परीग्रह का विलॉम आप याद रखेंगे ए परीग्रह याद रखेंगे ए परीग्रह ठीक है अर्थ का विलॉम क्या होता है प्यारे बच्चे अनर्थ होता है अनर्थ ठीक है और अर्जन होता है किसी चीज को संभाल कर र रिखना और इसके लिए रखार होता है आपका व्याइस समस्ते जिसे आप लोग खर्च करते हैं खर्च करना कोई चीज आपने एक ठीकी फिर आप उसका व्यान कर रहे हैं अपसको खर्च कर रहे हैं ठीक है तो प्यारे दोस्ती आंसर आपका राइट हो जाएगा वेरी गुड चले आगे हाँ चलिए कुशन नमबर मेरे प्यारे बच्चों पांच अंतर मुखी का विलॉम सब्द चुनेंगे क्या होता है बोलेंगे सब पेरे प्यारे बच्ची क्या होता है बताइए स सकुन सकुन होता है जब हम कोई कारिया शुरू करते हैं जो कोई सकुन बन जाता है कितना सकुन बन गया अब हमारा कामी सिद्ध हो जाएगा है बिल्कुल तो प्यारे बच्चे इसको बोलेंगे यार आप सकुन हो गया ये काम हम सुरू करने से पहले हमारा एक प्रकार से ब होता है राइट आपका वहिर मुखी उज्यक किया होजाएंगर वाचाल का किया होता है definitive नंबर सी वाला आपका यहां भी राइट हो जाएगा वेरी गुड ठीक है ऐसे ही पेपर में दोस्तों आपको याद रखना है एक भी कोशन गलत मत करना पूल बेटा पूल लगवाने की जरुरत है इसमें आज तो बहुत सारे कोशन है यार कहां तक पूल लगवाओगे ठीक ह पूल थी थी थोड़ा सब होगे पु मैं का बताओ दोस्तों लिए अर्वाचीं में बहुत सारी अटियल्प मतलब कम थोड़ी तो बेटा पावन का विलॉम आपके देंगे पावन के लिए ए पावन के दोस्तों और पाप का विलॉम तो आपको पता है भाई या पाप का विलॉम उन्य का विलॉम क्या होता है पाप होता है कोई जब गलत कारिये कर देते तब उसको कहते हैं भाई क्या हो गया पाप हो गया हमसे तो है ना बिलकुर ठीक बच्चो चले आगे आईएगा अगला कोश्चन नमबर सेवन दिये गए सब्द का विलॉम चुने बच्चो ये कहता है आपसे समापन का विलॉम देखता हूँ इस बच्चे इसका कितना अच्छा आंसर देते हैं सबी प्यारे बच्चे मूर्ख विलॉम च्या होता है मूर्ख भहीया जिस offers घ्र महने कम आती माने जयाद कर दोस्तों फिर आप से पूछा जाएगा बेटा उध्गाटन का विलॉम क्या है और उध्गाटन का हो जाएगा बच्चो समापन और प्रारंब का विलॉम आपको याद रखना है बच्चे क्या होता है स्थमाप्ट याद रखना भी थोड़ा सा क्योंकि दोस्तों एक बात आपको अच्छे से पता होनी चाहिए जब सब्द तत्सम भासा में हमें दिया हुआ हो विलॉम तो उसका तत्सम ही अंसर देना चाहिए ठीक है जब हमें सब्द तद्वव दिया हो तो उसका विलॉम भी हमें तद्वव में ही बताना है जैसे बेटा मैंने कहा रात तो रात का विलॉम आपको दिन बताना है ठीक है? मैंने कहा रात्री रात्री तो रात्री का विलॉम आपको क्या बताना है बेटा? दिवस बताना है तो इस तरह से आपको सारी चीजे ध्यान रखनी है याद रखना बच्छो सभी लोग है ना बिलकुल सभी को याद रखना है बेटा याद रखना गलत मत करना कोशन नमबर आता है बेटा अनुराग का विलॉम बताएंगे क्या होता है अनुराग का विलॉम प्रेम होता है दुएश होता है क्या होगा भी या राग प्रेम का विलॉम क्या होता है बेटा गिरना क्या होता है बच्चे गिरना और मेरे बच्चे अनुराग का विलॉम होता है बेटा option number C विराग ठीक है और बेटा अवनत का विलॉम याद रखना क्या होता है दोस्तो उननत वेरी गुड तो answer number C आपका block हो जाएगा वेरी गुड बहुत बढ़िया चले आगे आईए next question की तरफ आते हैं बेटा अदव शाय का विलॉम क्या होता है सभी लोग बताईए बच्चे right answer क्या होगा ठीक है तो अनुलॉम का विलॉम क्या होता है बेटा पिर्ति लॉम क्या होता है प्यारे बच्चे पिर्ति लॉम ठीक है अनाधिक्रत का विलॉम क्या होता है बेटा अधीक्रत अधीक्रत अनुप्षर्ग लगा करके इसका विलॉम बना दिया अमित का विलॉम बच्चों क्या हो जाएगा परीमित ठीक है न परीमित और बेटा अदवशाय का विलॉम होता है अनदवशाय ठीक है तो option number आपका B वाला right हो जाएगा अनवपशर्ग लगा करके बच्चों इसका क्या बना दिया विलॉम बना दिया ठीक है तो सब लोगों को option number क्या लगाना है भीया बी बच्चो लॉक करना है और next question की तरफ बढ़ जाना है ठीक है ना very good question number प्यारे बच्चो 10 असली का विलॉम बता दीजिए चलो यह तो यार वड़ा simple सा question है क्योंकि बेटा एक बात ध्यान रखना ऐसा नहीं है पेपर में सब question hard ही मिलेंगे बहुत साधारन question मिलेंगे ध्यान रखना अच्छे से ठीक है तो सभी को अच्छे से answer देना है बिल्कुल बेफिक्रों करके वास्तविक बहिया ए वास्तविक ठीक है बच्छो वास्तविक का विलॉम क्या बता देंगे आप लोग ए वास्तविक ठीक है बच्छे हाँ बेटा प्राकर्तिक प्राकर्तिक ए प्राकर्तिक तो असली का विलॉम आपको option number B आपका होता है जो आपको याद रखना है प्राकर्तिक का विलॉम क्या हो जाएगा बेटा ए प्राकर्तिक ठीक है ना वई और बेटा नर्शेंगिक का विलॉम होता है जो प्राकर्तिक होती है प्राकर्तिक का प्रयायवाची होता है नर्शेंगिक भी है ना इसका विलॉम होता है जो हम खुद तयार करते हैं जिसे हम क प्मापीognes तो प्यारे बच्चो नम्बर सी हो जाएगा आपका राइट-đंसर अप से पुचछ जाएगा अभिमाणी मेरे बच्चो इसके आगे मेरे दोस्तों वी परियास धो परियास तो ऑप संट नमबर सी आपका राइट हो जाएगा यह रहर नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं कोश्चन नमबर बारा अपवे का विलॉम क्या है मेरे बच्चो सब लोग बताएंगे अपवे का विलॉम क्या होता है अपवे का मतलब होता है फिजूल खर्च करने वाला कौन होता है दोस्तों वह अपवे होता है और बेटा इसका उल विल्व को राप होता है जव वर्सा बिल्कुल नहीं होती थे इसका विलौं क्या मिले गाँ को अतीव रष्टी शीआ कर्या और अवनी का विलौं और याद रखना है बच्चे अमबर होगा और बेटा आहूत होता है, बुलाया हुआ, इसका विलॉम क्या हो जाएगा? अनाहूत, क्या हो जाएगा बच्चो? अनाहूत हो जाएगा बच्चो, बिगर बुलाया हुआ, तो answer number A वाला आपका बिल्कुल right होता है, next question की तरफ चले, very good, question number मेरे प्यारे बच्चे अकाल, बच्चो आप क्या कर देंगे लगू काल, और अशीम का विलॉम मुझे सब लोग बता दीजिए क्या होता है, अशीम का विलॉम क्या होगा प्यारे दोस्ते एक बार सभी का answer, अशीम, तो बिटा इसका answer हो जाएगा आपका शशीम, तो अशीम क्या है, जिसकी कोई सीमा नह है, और जिसकी सीमा है, वो शशीम है, तो answer number B, आपको बच्चो लोग करना है, very good, ठीक है बई, अगला question आएगा भीया, आपके सामने अधम का विलॉम बताईए बिटा, अधम, तब प्यारे बच्चे बताएंगे, अधम का विलॉम क्या होता है, एक बार right answer, अधम, अधम क गताया है, तो बच्चो इसका option हो जाएगा उत्तम, answer क्या हो जाएगा इसका उत्तम, फिर कहता है अनुनाशिक, अनुनाशिक होता है बेटा जिसे नाक और मुदोनों से बोल जाता है, और बच्चो इसका हो जाएगा निर्नू नाशिक, ठीक है बच्चो जो हमारे सभी वर और प्यारे बच्चे आपको एच्छिक भी मिल जाता है तो प्यारे दोस्तों आपको यह भी याद रखना है आंसर नंबर यहां पर आपका सी वाला मिल्कुल राइट होता है यह चीज आपको ध्यान रखनी है पोल वाला भाई अभी पानी लेने के लिए गया है उसे साथ प् द्धर्म होता है अमा वस्य उता है या वश्या होता है वेटा पूर्णवा होता है और मेरे बच आधूनातं का वीलॉम gegen पूरातन वиваем ऑब बच्चिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्सान नंबर बी वाला तो याद रखेंगे सब लोग ऐसे ही आपको पेपर में भी ध्यान रखना भूल मत जाना आते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ अनुकूल का विलॉम बताईए बेटा अनुकूल का विलॉम जो आपके अनुकूल है तो सब लोग आप्सन नंबर बी हो जाएगा प्रतिकूल स्वेतन्थ जो आजाद है और जो दूसरे के अधीन वो बेटा परतंत्र है यह ना परतंत्र मतलब एक प्रकार से गुलाम है वो दूसरे के अधीन है याद रखना अगम अगम का विलॉम बेटा क्या बनाएंगे आप लोग शु सभी प्यारे बच्ची बिटा आवरत सब्द का विलॉम क्या होता है तब प्यारे बच्चों का अंसर एक बार आना चाहिए जबर्दस्त आंसर बताइए बई तो आवरत का विलॉम क्या है बहिया सब का अंसर क्या होगा प्यारे बच्चों इसके आगे आप अनुफ्षर लगा देंगे अनुफ्षर्ग तो रायट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्सन नंबर डी ठीक है अनेकता का विलॉम क्या हो जाएगा दोस्तों एकता कहई के बीस सभी के बीच में क्या है एकता है कोई भी अलग नहीं जाता आस्था जिसमें हमारा एक बेटा हम उस नहीं पूछे आपको अच्छे से याद है तो आंसा नंबर डी वाला आप इस कोश्चन का लॉक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे ठीक है चलो और जब पेपर से बाहर आओगे तो आपके चेहरे के जो बेटा भाव होंगे वो व्यक्त भी होंगे कैसे हैं आसा जीवन में प्रकास का संचार करती है रेखांकित सब्द का उचित विलॉम सब्द बताईए क्या है तो बेटा इसमें आसा का आप लोग क्या कर दीजिए रेखांकित कर दीजिए तीक न सब लोग बताईए बताए बच्चो क्या होगा आपका अंसर सभी बच्चे बताईए एक बार दुख भई दुख का विलॉम क्या होता है बेटा सुक होता है क्या होता है प्यारे बच्चे सुक हो गया आसा का विलॉम होता है बेटा निराश ठीक है न और आगत का विलॉम क्या बताएंगे बेटा आपको याद रखना है प्यारे दोस्तो अनागत और आवरण का विलॉम इसके आगे भी अनुपसर्ग लगा दीजिए अनावरण ठीक है ना क्या बना देंगे बच्चों आप लोग अनावरण ठीक है ना अनावरण ठीक है भई तो आंसर नंबर भी आपका हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर नेक्स्ट कोश्चन आपके सामने यह आ गया आपती का विलॉम बताइए बिटा क्या होता है आपती का विलॉम बताएंगे बच्चे क्या पोल के लिए भहिया आभी वो पानी पीकरी नहीं है आएंगे आने दो चलू आते है अपती का विलॉम ठीक है तो आपत्ती का विलॉम क्या होता है बेटा आपके आगे उप्षर्ग है अनुप्षर्ग लगा हुआ ठीक है आए हुए कोश्चन है सभी परिक्षा की दृष्टी से वेरी वेरी इंपोटेंट है याद रखना है ना सभी प्यारे बच्चो किसी ना किसी एक्जाम में पूछे गए हैं सभी कोश्चन और बच्चो याद रखना है आमिश या बेटा आपको कभी कभी शामिश भी मिल सकता है शामिश आमिश और शामिश का मतलब समझते हैं जो मास से युक्त है ठीक है और बेटा इसका विलॉम आपको मिलेगा निरामिश क्या मिलेगा दोस्तो निरामिश मिलेगा निरामिश ठीक है तो आपको अच्छी से ध्यान रखना है आधर भया आधर होता है किसी की एज़त किसी का सम्मौन किसी का मान और बेटा आपको इसका अंसर या रखना है अनाधर या बच्चो अनाधर और आदी का विलॉम बता दीजी मुझे आप तो सभी प्यारे बच्चे बताएंगे क्या होता है मेरे दोस्त आपको याद रखना है प्यारे बच्चे इसका आपको अंत भी मिल जाता है और किसी किसी बुक में बेटा इसको अनादी भी देया हुआ है तो याद रखना क्योंकि अनुप्षर लगाकर भी इसका विलॉम बन जाता है तो इसलिए आपको दोनों चीजे ध्यान रखनी है ठीक है वेरी गुड हाँ अंत या अनादी वैसे जादा तर जो बेटा अंत मिलेगा आपको लेकिन कभी अनादी भी मिल जाए तो आप यह मत सोचना कि अंत नहीं है यार हम तो कोशन गलत कर देंगा गलत नहीं होग है जो आंसर आपका सही माना जाएगा ठीक है हाँ सर क्या कह रहा है बच्चा दिखाना जरा चाप्री पोल की बेटा एक्षज अता रहे है अरे भाई कोई नहीं चलो बेटा पोल भी मिलेगा अभी कुछ करतो लो चलिए अभी तो बेटा गाड़ी स्टार्टी हुई है अभ वी अनदेरा और का सरस्टी निरादर निरादर भी हो जाएगा अनाधर भी हो जाएगा अधर होता है सम्मान अनाधर होता है अपमान ठीक है तो दोस्तो रटन विद्या नहीं सिस्टम में रहिएगा आत्मा आत्मा और पर्मात्मा है न बच्चो आत्मा पर्मात्मा एसे ही बेटा एक सब्द मिल जायेगा आपको महत्मा जिसके अंदर महानात्मा निवास करती है इसका को बता देंगे आप लोग दुरातमा कि दुरातम तो मतलब बुरी आत्म ऐसे भी याद रखना बेता आकर्शन का विलॉब क्या हो जाएगा प्यारे बच्ची वीकर्षन की करशन करशन की करशन जोंने कि इस तरह से आपको याद रखना सब्लार्ट सिस्टम सब्लाइब रख तो प्यारे दोस्तो ओप्सन नंबर ए आपका राइट होता है यह पर उठ्थान किसी चीजिश का विकास होता है उसे उठ्थान कहते हैं न अफ्थान होता है तो प्यारे बच्ची आप क्या कहेंगे पतन पतन उल्लास उल्लास होता है खुशी हर्श है ना बेटा उसका आंसर क्या बताएंगे आप उल्लास का सब प्यारे दोस्त बताईए सर जी ऐसे बात नहीं कहिएगा हम तेली जाती से अच्छा रवी देखिया दिल पर मतले यार यह दिल तूड़ जाएगा मेरा वालना एसे दिल पर मतले दोस्त विशाद होता है विशाद याद रखेंगे उपतेका कौन होता है बेटा जो परवत के नीचे की समतल तलहटी वाली भूमी ह उपतेका कहा जाता है अधीतयका तो याद रखेगा तो क्या कहेंगे आप लोग पसका मानने वाला होता है थीक है तो सब लोग बताइए विटाए परिश होता है कृटगन होता है कुषुम होता है या आरजव होता है सब किसे बोला जाता है जो प्रकार से बहुत ही कोटिले ना और इसका विलोम प्यारे बच्ची आपको क्या रखते हैं मारदव जो बड़ा सुस्त है आर बड़ा साम्त है कुश्यू माने विलोम क्या होना चाहिए आपको पता है मतलब मेरे बच्चो काठा है फिर आता है किरस किरस होता है कमजूर किया बड़ा किरस्ट है बड़ा बोडी में सब्सक्राइब जान नहीं है बिल्कूर मर्ति मर्यल्य लिए तो किरस्ट कर्षा किया हो जाएगा आपका याद रगना हष्ट-पुष्ट तो किर्तग्य का विल विलॉम होता है किर्टगन जो एहसान नहीं मानता है एहसान ने मानने वाला ने मानने वाला जो होता है बेटा वो आपको याद रखना है ठीक है ना चलो, question number 20, कनिष्ट का विलॉम क्या होता है प्यारे दोस्तों? तो कनिष्ट होता है बेटा जो हम कहते ना, junior कह दीजी एक प्रकार से है ना, और senior होता है, वो स्रेष्ट होता है, जेष्ट होता है, वरिष्ट होता है ना, बिल्कुल, तो प्यारे बच्चो, option number A, आपका right answer होता है, कीर्थी का विलॉम क्या बताएंगे, अप लगा दीजी, अप उपशर, अप कीर्थी, ठीक है, तो बेटा, अप लगा कर किया बना देंगे इसका answer, अप कीर्थी, ठीक है वही, किर्पा, किर्पा बेटा, किसी पर जो आपकी किर किर्पा हो जाए, और किर्पा का विलॉम जानते क्या होता है, क्यों आप पर गुस्षा करने लगी, ठीक है, जिसे आप कोप कहते हैं, कोप, इसे प्यारे बच्चे आप लोग अमर्ष कहते हैं, अमर्ष, जिसे बिटा आप लोग गुस्षा भी बोलते हैं, ठीक है, परिया गरामीन का विलोम यह होता है सभी प्यारे बच्चे बताएंगे गुडुल का क्या मिल जाएगा आपको लगुभी मिल जाएगा जिसकी गर्दि माला की तरह जाये तो गुरू जब चंद सास्त्र पढ़ते हैं हाला कि आपके पेपर से उसका लेवल मतलब नहीं है कुछ भी चंद सास्त्र पढ़ते हैं तो गुरू की दो मात्रा होती है जैसे हमारे गुरू दीर्गवरंड जो होते हैं और लगू इसका विलॉम हो जाएगा और यदि हम गरतंत्र का विलॉम क्या होता है भी आप जानते हैं जहांपर हर पांच वर्सवाठ चुनाव होते हैं झापर राजाही पहले कोई उनके पिटाजी राजा थे फिर वो राजा बने फिर उनके बाद उनकी संतान राजा बनी तो वह राजसाही होती है ना और चिरंतन का विलॉम बेटा क्या होता है नश्वर चिरंतन का मतलब हमेशा चलते रहने वाला है ना और शहरी हो जाएगा इसका आपका आंस साट-मार्च को पेपर, तो उससे पहले आपको ये पता चल जाएगा तो सब बताईगे मेरे प्यारे बच्चे क्या होगा इसका राइट आइट सब दोस्त बताएंगे तो बीटा देखो दीर गायू जो हम किसी की लंबी आयू के लिए काम ना करते हैं ना तो दीर गायू के विलॉम क्या हो जाएगा बेटा अल पायू ऑप्सन नंबर भी फुटकर फुटकर कोई चीज होती है जो टुकडों में मिलती है और वह इसका मतलब होता ठोक बहुत सारी इखटी कोई वस्तू हम खरीदते हैं तो बच्च जिसके पास पैसा है धन है माया है श्वरत है धनी का मैं सब बताएं और निर्दन here निर्दन जिसपर या गरी पर कूछ न हो बेटा वह अलग चीज है यह ना यहां दनी का विलॉम हम बता रहे हैं है ना गरीब निर्दन हाँ चलिए मुद्गल शोरी मिर्दुल का विलॉम बताएं बेटा क्या होता है मिर्दुल मिर्दुल का विलॉम बताओ बिटा क्या हो जाएगा अ लेकिन आप उसका सर ली बच्चा क्या कर जाए रिकोडिट्स चीए तो कफिन का व लॉम् क्या होता है भीया आपको याद रखना हैं प्यारे बच्चे शर तो बेटा मिर्दुल का मतलब है प्यारे बच्ची रूखा बिलकुल सूखा हुआ जो है जिसमें बिलकुल रसी नहीं है यार बच्चों याद रखना कठोर का विलों बता देंगे सब लोग मेरे प्यारे बच्ची जो बड़ा साधर्ण है एना क्लियर बिल्कुल तो आंसर नमबर क्या हो जाएगा बेटा बिल्कुल सरल बोल दीजिए साधर्ण बोल दीजिए एना कि ठिया चलो को तो आगेए चलें आईए औहला कुश्य नाता है बिटा रिनात्मक का विलों सब्सक्राइण क्या होगा रिनात्मक का विलॉंस बताओ अनात्मक और है ना है तो बच्चो एकदम आपका सरल आंसर होगा आत्मा एंसर आपको लगाना है और आगे बढ़ जाना है वेरी गुड ने चलिए अगरा कोश्यन आता है बेटा कलुश कलुश का विलों बताएंगे कलुश का मतलब होता है दोस्तों मेल यार बड़ा मेल है उस आदमी के इसका आंसर क्या होगा पाप का तो चलो निश्पाप या पवित्र आप पढ़ाँ कि अपसर आपको याद रखना है दोस्तों क्या हो जाएगा निश्क लुस्त वेरी गुड निश्वष लगाएंगे आरे लिए उस आप लोग निश कौन सा उप्षर लगा करके आप इसका अंसर बता देंगे चलिए आगे आते हैं अभी पीछे बेटा पढ़ा भी है आपने सब लोग बताएंगे लौकिक हो जाएगा बेटा यह तो गलत लिखा हुआ है ना नर्शंगी का करित्री मैंने आपको पढ़ा दिय बेटा चलिक है वेन यह तो आप रटी लेंगे बीटो यह गया शर्च का question number 9 section 80 का विलोम ने सन्यासी का विलोम सन्यासी का विलोम क्या होता है हम फिटा चनीक भी मिल जाता है नशवर की जिखार कभी कभी चनी है ना वो भी आद रखेना सन्यासी यहां पर अनुश्वाल लगा यह गलत लिखा होगा भ़तनी में सन्यासी सब प्यारे बच्चे बताएंगे तो सन्यासी का विलॉम होता है बेटा गिरस्त और भोगी का विलॉम होता है दोस्तो योगी ठीक है ना और राजा का विलॉम बेटा क्या होता है राजा का विलॉम रानी भी होता है राजा का विलॉम प्रजा भी होता है राजा का व तो यांख कुछ भी मिले आपको तीनों अंसर अच्छी सी ध्यान रखने तीनों आपको याद रखने ठीक है कोई सब यांसर मिल जाए उसे ही टिक कर देना श्वीकिया का विलॉम बता दीजिए वेटा क्या हो जाएगा श्वीकिया कि खुद के द्वारा किया जाता है श्वी क्या का विलॉम होता है पर किया ओप्सन नंबर आपका डी हो जाएगा बिल्कुल राइट अंसर ठीक है बई चालो अगला कुशन आता है बेटा एका धीकार का विलॉम बताओ क्या है एका धीकार का विलॉम अनेका धीकार शर्वाधीकार पराधीकार या परमाधीकार एका अधिकार है और जिस पर बेटा सबका अधिकार है वो शर्वाधिकार है ठीक है तो बच्चो कुछ प्यारे बच्चे ए आंसर लगाएंगे जो आंसर आपका गलत हो जाएगा ठीक है तो ए मतलगाना भहिया अनेका अधिकार मतलगाना एका अधिकार का विलॉम शर्वाधिकार बताना सब का अधिकार ठीक है तो option number मेरे प्यारे दोस्त आपका भी वाला right हो जाएगा भी वाला ठीक है पराधिकार दूसरे का अधिकार या परमाधिकार मत बता देना ठीक है भई question number 33 स्री गणेश का विलॉम बताओ भई स्री गणेश का विलॉम क्या होता है जब हुम किसी कारे को शुरू करते हैं तो कहा याता है स्री गणेश करो है न और बेटा इसका विलॉम आपसे पूचा है जब किसी कारे को समापन की तरफ चलते हैं तो बोलते हैं क्या करिएगा इ इन में से कोई नहीं तो सब लोग आंसर देंगे क्या होगा इसका शठी का Así मै़त आपको प्यारे बच्चे इती होता है यह याद रखना ठीका अठी का मतलब और किजी आध प्रारण होता है तो बच्चों स्री गणेश का विलोव मोता है इती श्री क्या हो जाएगा दोस्तों ओब्रशन नमबर सी श्री राधा का विलोव स्री ऍमिनगा तो Buk apla3 आतमा होता है ना सिरी किरिशन भाइया राधा जी के उल्टे तो सिरी किरिशन भनेंगे रुक्मण इमत बना देना के लिए कोश्य नमबर 34 अल्प संख्यक का विलॉम बताईए बिटा क्या होगा अती संख्यक बहु संख्यक महा संख्यक या बाहुल्य बोलू इतने बच्चे सटीक आंसर देखते हैं देखते हैं कितने बच्चों का राइट आंसर आता है तो अल्प बिटा अल्प से ही आपको समझ जाना चाहिए यार कि अल्प का मतलब यहाँ पर क्या होता है अती संख्यक लेकिं यहाँ पर पूरा नहीं दिया हुआ है तो आं कि बिल्कुल तो आप ई। संख्यक विलोम बहु संख्यक अति संख्यक महा संख्यक आपierte कैड़े कil मैं का विलोम बतादीजि़े बेटा क्या होता है त Corle कि नहीं अननुव्य नहीं के व्यतिरेक अतुल या उपमे तुल का विलाम आप लोग क्या बना देंगे दोस्तों अनुपमे कह देंगे कि क्या होता है तो आप्शन नंबर भी वाला याद रखना व्यति्रेक थीक है मिटा गलत मत कर देना ये व्याद रहा होगा याद रखना ये चीज आपको ध्यान रखनी है कभी आप उपमान का उपमे बता दो महाँ पर वो गलत मान लेगा इसलिए बेटा उपमे कानुपमे और इसका उपमान का व्यति रेक याद रखना बहुत अच्छे से है ना बिल्कुल गलत मत कर देना भाई बिल्कुल क्या बनाएंगे आप लोग चुस्त तब प्यारी दोस्त बताईए राइट आंसर क्या होगा तो बिल्कुल क्या हो जाता है विलंब शिग्र का मतलब जल्दी और इसका विलंब बना देंगे आप लोग विलंब विलंब त्वेतुरित का बना देंगे बेटा ए त्वेरित ठीक न और दुरुत हो जाएगा बेटा इसका राइट आंसर मंद का विलंब दुरुत बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा वेरी गुड ठीक है से लिए आगे कोशन नमबर भाई 27 सुक्छुम का विलॉम सब्द है ए द्रश्य ए द्रश्य को बेटा ए को हटा दीजिए द्रश्य हो जाएगा ठीक है द्रश्टव्वे है जो देखने होगे दिख रहा है हमें बेटा उसके आगे ए उप्शर्ग लगा देंगे तो इसका विलॉम हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा इस थूल सुक्छुमता है बड़ा हलका और इस थूल होता है मजबूत डी आंसर आपको लॉक करना है और प्यारी दोस्तों आगे बढ़ जाना है कोशन नमबर भीया 38 बहुत बार पूछा जाता है परिक्षा में कि बताईएगा स्रश् दोस्तो जीवन वीरस्ती का क्या हो जाएगा दोस्तों वीरस्ति का कर देने हम कि अनुप्शर लगा दें तो आप उसने मुक्ष धान के लिया था हर चीस से बेटा क्या लिए चुटकारा पा लिया था और बेटा जो हम क्या कहते हैं बंधन जो बंधा हुआ है मुह माया में इल्जा हुआ है दोस्तों वह बंधन है तो आंसर नंबर स्रश्टी का विलॉम होता है बेटा पिर ले ऑप का तो ज्यादा हो जाएगा जियून का विलॉम अधिक हो जाएगा एक जियुक में बेटा गर्नेंों फोगत घंड़ हो जाएगा तो आप या तो आपको रट गया होग इससे तो कर विएंग तो भी गलत करोगे इन्हें जो विडियो फस रहा है सर अच्छा देखो बई ब नीरस का मतलब जिसमें रस ही नहीं है सुखा यार रस है नी बिलकुल मजा नहीं आ रहा है उसे नीरस कहते ही को इससे आप बात करने लगो और कोई विक्ति आप से कड़वे वचन बोलता है तो आप कहेंगे यार बड़ा नीरस इंसाने से छोड़ तो यार टैम खराब कर रहा भई खेलिए दोस्तों कोश्यन नंबर भीया आता है आपके सामने मुख्य का विलॉम बता दीजिए सभी प्यारे बच्ची सब्दा वली आपकी सारी रिवाइज करा दूंगा सारी जितने कोश्यन आपको परिक्षा की दरश्टी से मिलने वाले हैं उस सब आपको मिलेंगे टेंसन मतले लेना मुख्य का विलॉम बताओ दोस्तों क्या है मिमुक का विलॉम आप बनादेंगे उन मुक टिक है भई पिर्ती मुक नहीं होगा सामाने या गौण दो आंसर हैं 50-50 में से तो आपका एकड़ के लिए सबसे अलग होगा है और सामाने तो सबके लिए साधनसी बात है ठीक है तो यहाँ पर आप बताएंगे supermarket कि इस बिल्कुल को डिए प्यारे बच्겠 को श्य नंबर अरAND इस शाम का विलॉंध बताई यह शोषित होता बेटा तो मेरे बच्ट रौप्टको ब्रगें उस बताएगा पोशक शोषक का विलॉंध क्लम क्या होगा तो यह सी वाला तो नहीं भी या अंसर क्या उनसा हो जाएगा अंसर होगा मेरे प्यारे बच्चे शूशक का विलॉम आपको लगाना है पोशक ऑप्सन नंबर भी ये वाला नौट करना है ये वाला ही आपको कोश्चन पीपर में लगाना है ठीक है वेरी गुड चलिएगा अब आते हैं मेटा अ मानने वाला जो होता है बेटा वो किर्तक ये होता है प्यारे बच्चे किरपन होता है कंजूस है न बेटा तो इसके लिए आंसर आपका जो होगा C वाला राइट है बिलकुल ठीक हो जाएगा C, बिलकुश शटीक आंसर है आपका ओप्सन नंबर C कठ्छिन का सरल आप पढ़े आए हैं पीछे है न मिलकुल किर्पन होता है बेटा कंजूस का विलॉम क्या हो जाएगा बेटा क्या बता देंगे बेटा करुण का विलॉम आपको पता है करुण लगा देंगे बेटा आप लोग निश्ठुर क्या बोल देंगे दोस्तों निश्ठुर जिसमें दया नाम की चीज नहीं है निश्ठुर बिल्कुल बेटा निर्दई होता है उसे बोला जाता है भहिया निर् थे आप PV पूरव बताएं या बताएं पूरव प्यारे बच्चे पूरव होता है तो यहाँ पर उत्तर नहीं चलिए भई कोश्यन नंबर आ गया आसा ये तो भई अभी पीछे पढ़कर आएं आप लोग तो बेटा सब बताएंगे दुराशा नहीं निराशा आंसन नंबर बी वाला हताशा नहीं बेटा ना उम्मीद का विलॉम ना उम्मीद होता है उम्मीद कहते यार अभी तो उम्मी आखित ये इसका अंसर तो भई जोशक का बेटा पोशक है धिक है है का परोख्छ का विलॉम सब्द क्या है परत्यक्ष है परोख्छे तो बेटेशा आप जानते हैं कभी कभी आपको प्रत्यक्ष का विलॉम प्रत्यक्श का विलॉम ए प्रत्यक्श भी मिलता है यह लेकिन बिटा आन्सर याद रखना प्रत्यक्श का विलॉम आपको परोक्ष बहुत जाधा मिलता है तो आप्सेन नंबर ए वाला आपको लॉक करना है बाकी कोश्शन बिटा पीछे पढ़ चुके हैं यह बार बार इनको repeat नहीं करना है ठीक है वेटा A परोक्ष मत लगा देना वो A परोक्ष रपरोक्ष दोनों answer दिये होंगे तो पहले प्रतक्ष को वरियता दी जाएगी ना कि इसको दी जाएगी यदि ये paper में ना होता यदि ये answer ना होता तो हम इसके पास जा सकते थे याद रखेंगे दोनों विकल्प दिये होए हो तो पहले आप A वाले विकल्प को वरियता देंगे ना कि D वाले को इलिया रहना यदि ये paper तक्ष होता तो आप इसको वरियता दी देती इसको answer को click कर देती ठीक है चलिए question number 47 गमन का विलॉम बताईए भहिया गमन का विलॉम ठीक है तो बेटा जाना का विलॉम तो आपको पता है भहिया आना हो जाएगा उतरना का विलॉम प्यारे बच्चे आपको पता है चड़ना हो जाएगा अब गमन का विलॉम तो भीया आगमन ही होगा है ना अब एक ही विकल बसता है हमारे लिए यहाँ पर जो होता चाहिए राइट आंसर होना चाहिए आगमन गमन का विलॉम एक ही बचा तो वह है किलिक करना होगा आईए मौन का विलॉम बता दो बेटा क्या है मौन कहते हैं ना मौन धारण के यह चुप बैठा हुआ है यह ना बिलकुँ चुप बैठा हुआ है मौन धारण किया हुआ है सब लोग बताएंगे मौन सब्द का विलॉम क्या होगा तब सब प्यारे बच्ची बोलीगा चलो तो बेटा विकार एह विकार ठीक है मैंक मैंक वोलते चंद्रमा को तो इसके लिए बेटा शूरिय बना दो इसका ठीक है बही और विकार का विलॉम प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा एह विकार जिसमें बदलावना हो है ना विकार का मतल ओता है जिसमें परिवर्तन हो जाता है विकार का मतला परिवर्तन है है अंसर नमबर जो चुप नहीं बोल रहा है एए जिसमें नमबर 49 रेखांकित्चि के लिए उप्युक्त विलॉम सब्द का चैन करो वह अपने विशे का पूर्ण अभिग है अभिग का मतलब होता है जानकार अभिग का मतलब होता है जानकार और जो जानकार नहीं है वह कौन हो जाएगा सब लोग बताईए ठीक है बताईए बच्चो तो बिटा विग का विलॉम तो आप लोग एविग कह देंगे है ना मिलकुल लेकिन इसके लिए आंसर जो होगा आपका ऑप्सन नंबर सी वाला सबसे सटीक आंसर है ठीक है प्यारे दोस्तों और बिटा अल जानकार जो जानकार नहीं है ठीक है दोस्तों कि विलॉम सब्सक्राइब बड़ी चड़ाई की पूर्ती करें संपन्व्यक्ति डैस की व्यथा नहीं जान सकता नहीं जान सकता व्यथा का मतलम है बेटा पीड़ा ठीक है जिसे आप लोग दुख कहते हैं दुख जिसे बेटा आप लोग वेदना कहते हैं है न परिशानी तो बेटा आसन विपन निश्पन विषण कितरे बच्चों का राइट आंसर आता एक बार सब लोग लगाएंगे तो बेटा संपन का विलॉम होता है विपन जिसके पास सब कुछ है वो परिसान व्यक्ति कींदा नहीं जान सकता वो किस तरह परिशान है क्योंकि भाईया वो तो संपन है राजा अदमी है याँ सबकुछ उसके पास है वेरी गुड्ड ऐसे आप झ्धान रखना को 어떻isah नमडर भई-ावन विस्तार का विलॉय vara 사람이 बता ठाओ तो बेटा देखो सुक्ष्म का तो इस्थूल आपने पढ़ा है इस्थूल पढ़ा है छोटा का प्यारे बच्चे बड़ा आपने पढ़ा है लगू का बेटा दीर्ग आपने पढ़ा है गुरू भी मिल जाता है कभी-कभी एना तो बेटा विस्तार का विलॉम संचेप होता ह संचेप का मतलब है सौर्ट में किसी बड़ी चीज को विस्तार से ना बता करके संचेप में उसका आर्थ बया कर देना यह से गागर में सागर का हम वुरूप दे सकते हैं कम सब्दों में ही सारी बात को बता देना गागर में सागर भरना कर दोगे ना चलिए तो डी आंसर यहते गरीमा विलों बता दीजी क्या होता है जटाला होता है जा तो टो लागीमा इसका आंसर हो जाएगा betisants का विलॉम हो जाएगा लागीमा तो सभी प्यारे बच्छे बी औपसे नमबर बी पर चाहिकल आ पर आ आसके सामने मौुख्य का विलॉम बहुख्य पीछे आया भी न वैसर थी यहां लेकिन यहां मौखी का पूछा गया है तो मौुखी हन्सर यह यही होगा कथित का विलॉम प्यारे बच्चे ए कथित हो जाएगा क्या हो जाएगा बहिया कथित ठीक है जो पढ़ा नहीं जा सकता यह पढ़ा नहीं है ठीक है बिलकुल तो आपका अंसर क्या है आपका अंसर यहां पर यह वाला राइट होगा मौखिक का विलॉम लिखित ठीक है तो यह आंसर आप लॉक कर रहा है शिस्टम खराव नहीं करना शिस्टम के उपर तो दुनिया डिपेंड है अनात का विलॉम बताई यह बिटा क्या होता है तो धनी का तो निर्धन भाई आपने पढ़ लिया बेकार का बेटा अच्छा के दीजिये बेकार ने यह सर जी अच्छा है अच्छा बोलदीजी पेटा ठीक है प्यारे बच्चों तो भाईया एक अंसर वस्ता है अनाक्ट जिसका इसकोई नहीं इस defence ऑद्धिया कोशन नमबर भाई 55 आपके सामने आ गया बेटा अथ ये कोशन मैं अभी पीछे आपको रिवाइज कराया था देखता हूं कितने प्यारे बच्चे आंसर देते हैं ठीक है ओमकार राजपूत जी बेटा क्या यार ये लव्यू की परिभासा पढ़ ली तुमने है ना बेटा ये लव्यू की परिभासा अंधकार जब फैला हुआ हो है ना जब बिटा गोदली बेला के बाद जो समय होता है नो बजी का रात को ये उस समय आद होती है परिभासा लाइट ना जल रही हो है ना और ये जिंदगी में अंधिरा करने के लिए आती है अंधिरा करके चली ज अर्थ का नंता है आपको मैं ने पीछ्चे पढ़ाया था और अढ़ने आधाया ऊपरी हो जयता है तो इस विम्रोंउ्ड को याद रखना ए उपरी याजगा तो याज रहन्य है विलोम बता दीजी बेटा सब प्यारे बच्चे बताएं बच्च अ तो उक्रिश्ट का विलोम उतक्रिष्ट का विलोम तो निक्रिश्ट होता है निक्रश्थ उत्क्रश्ट का रोम क्या हो जाएगा बटा निक्रश्थ हो जाएगा ज्यादा वर्चल कंवर्चल उसे डोलते हैं आप लोग समय बिल कुल के वर्चल न होगा उसनको बोले आताcolor परेश्टी वर्सा ने होना ठीक है न दोस्तो तो ये बात ध्यान रखना तो उप्सन नंबर क्या है आपका उप्सन नंबर सी वाला मेरे दोस्त बिल्कुल राइट है वेरी गुड़ चले आगे आईएगा बीटा बुरी लगी वो बात तो दिल पर उतले ना यह दि मेरी बाद बुरी लगी ना यह लवी वाली तो उसको दिल पर उतले न चलते हैं अवनी का विलॉम सब्द क्या है एक बच्चा करा सर जी बेटा नहीं बोलना चीए बाई बोल दीजिए अरे यार हो सकता है में तुमसे ज्यादा उमर का उमर तो तुमसे दोकुनी होगी मेरी तुम मालो 20-25 के बच्चे सब्सक्राइब है न 20-25 के ज्यादा ज्यादा चालिस साल का मेरी उमरत बताई कितना अंतर होगा चलो अवनी का विलॉम बताओ आश्मान है सब लोग बताएंगे आका से अंबर है गगन है तो बेटा यह तो सारे दोको एक दूसरे के परियाएवाची है यह तो क्या है एक दूसरे के परियाएवाची है तो भी अब आपको इन उस सारे परियाएवाची में से अवनी का विलॉम चुनकर बताना है वह पीछे मैंने आपको पढ़ा भी दिया है तो मेरे प्यारे बच्छो ऑप्सन नंबर सी आपको लॉक करना है अंबर बहुत बार पूछा गया है परिक्षा म में अवनी का विलॉम क्या है ठीक है तो अंबर आज की किलास का बच्चो यह हमारा जो विलॉम का टॉपिक था हमारा समाप्त होता है तो एक बार मुझे 57 कोश्चन में से बेटा कितने आंसर आपने प्राप्त किये जल्दी से बता दीजी इतना हलका नहीं आता बेटा यद एक पेपर देखा भी होता तो यह सब दी तेरे मुझे ना होता ठीक है तो बच्चो सभी के आंसर बहुत बढ़िया मिल रहे है 55-55 बहुत बढ़िया ज़बर्दस्त इतने पेपर इतने नंबर लाओगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती ठीक है तर जी 26 नंबर का आंसर कु 27 नंबर बुक में कुछ और दे दिया होगा लीजिए मैं चेक कर लेता हूं तुम्हारा कोश्चन अब तुम समझते हो कि भाई एक जो चीज हमने एक बार रट ली उसकार्थ वही है बेटा हिंदी पढ़ रहे हो आप है यह गड़ित नहीं है दस संक्या है तो दसी रहेगी 12 नहीं हो सकती कि मेरे दोस्त हिंदी है इसमें अर्था नेक होते हैं याद रखना ठीक है बेटा मिर्दुल का विलॉम रूख्ष ठीक है मेरे बच्चे कैसे पढ़ रहा है भाई या रूख्ष सूखा अब आते हैं बेटा हमारा जो टॉपिक आता है परियाए वाची दोस्तों तो परियाए वाची आपने पढ़ा कि परियाए वाची बेटा क्या होता है कि 26 नंबर पर बच्चा क्या कर रहा है चलो बही आ जाई एक बार मिर्दूल होता है कॉमल अच्छा रुख जाई बेटा रुख जाओ रुखना बेटा रुखना मिर्दूल का आर्थ होता है बेटा कॉमल है ना कॉमल कॉमल ठीक है प्यारे बच्चे और कॉमल को कठोर सरल बिलकुल बेटा बिलकुल, ठीक है मेरे प्यारी दोस्त, बिलकुल इसका अंसर हम D ही लगाएंगे, क्योंकि कॉमल का विलॉम कठोर हो जाएगा सही है, बिल्कुल सही है बेटा, बहुत बढ़िया, हाँ, चलिए, ठीक हो बई, तो बेटा, मिरदुल का मतलब कॉमल और इसका विलोव हो जाएगा कठोर चलो अर्थ से इस पश्ट हो गया बहुत बढ़िया चलिए भी आगे चलते हैं अब आते हैं दोस्तों परियायवाची किसे कहते हैं दोस्तों पच्छपन सही है सर जी बहुत बढ़िया चलो हां कठोर का कॉमल भी होता है बिल्कुल बेटा समान अर्थ देने वाले वाले सब्द देने वाले सब्द वसक्ति क्यों कहलाते हैं परियायवाची जैसे मान लिजीज़ें आपने कोई सब्द लिया recorded class है नहीं बेटा परियाए बाची याद नहीं होता बेटा परियाए बाची याद किसी को भी नहीं होता उसमें सिर्फ हमें क्या चीज़ ध्यान रखनी होती है परियाए बाची मान लीजी कोई सब दूसरे बोला कमल अब कमल को हम कितने नामों से जान सकते हैं उसको बताओ अब कमल को हम जलज भी कह सकते हैं कमल को हम पंकज भी कह सकते हैं कमल को हम नीरज भी कह सकते हैं कमल को हम अरविंद भी कह सकते हैं तो बेटा जो समान अर्थ देने वाले सब दोते हैं वो सब एक दूसरे के परियाए होते हैं ठीक है इतनी सी बात आप याद रखेंगे यही हैं तो इसे हैं प्यारे बच्छे सब्द एक जो बोल रहे हैं हम उसका जो अनेक सब्सक्का सब्सक्राइब ने वाले हो थी जो याद रहेगी बात तो ईसी तरह सामने कंपंद आते हैं तो प्यारे दोस्तों आते हैं परियाएवासी की तरफ तो आईए प्यारे दोस्त पहला Production आपके सामने हिए आगया अनने सब्द का परियाए वाची सब्द है बताओ एक बार सब लोग बताएंगे आंसर दीजिए तने में गुट पानी पी लेता हूं बस बताईए भीया तो अनने का परियाए वाची सब्द क्या है प्यारे दोस्त बताईए एक बार तो बिटा देखो शश्चा तो होता है अनाज का इसका परियाए वाची अनाज का जिसे आप लोग अन अनाज बोलते हैं गल्ला भी कह देते हैं गल्ला ठीके पैटा याद रखना कुलीन ओता कुलीन होता है प्यारे बच्चे श्रेष्ट तो आप इस सब्सक्राइब तो आप इस सब्सक्राइब कितने नाम से पकार सकते हैं लेकिन बेटा यह कांतार जो कोशन आंसर है इसका राइट होगा कांतार होता है किसका प्यारे बच्चे जंगल का परियाएवाची तो बेटा जंगल जिसे आप क्या बोलते हैं जंगल बोलते हैं इसे प्यारे बच्चे हम लोग अटवी भी कहते हैं अटवी है ना और इसे आ आपका आंसर नमबर ये वाला जो होगा ये आपका सबसे सटीक आंसर होता है आपको 4 यहां पर परियायवची किलियर हो जाते हैं बेटा बास सुनो देखो बेटा रूख्ष और यह जो कठोर वाला कोश्चनिक बच्चा कह रहा है बेटा रूख्ष क्यों होता है रूख्ष हम बोलते हैं बड़ा जिसके भासा में बिल्कुल मिठास ही ना हो लेकिन ऐसा है कि हम यदि पेपर में देखते हैं तो नब्वे प ठोनी चाहिए ठीक है ना वेरी गुड़ हां ठीक है एक ही याद मत रखिए और भी आपको जैसे किसी सब्द का अर्थ अलग अर्थ ही मिल जाता है वो भी आप याद रखिए ठीक है चलो अंबू किसका पर्यायवाची है बताएंगे सभी प्यारे बच्चे अंबू किसका ह चल नीर के तो यह बाड़ी तो वरी कि एए बथा वारी बहुत सारे नामों से हम जानते हैं है और अर्वाग्वान जी जो बरसा करता है pounds बहुता हुए इसे मेगपुश्प भी कहा जाता है कि बारिस हो रही है बरसा थो हो रही है मैग पुश्प अन्याद रखिए भगवान जी जो बरसा कर रहा है बादल बरस रहा है वो बरसात नहीं और यह पुष्भ वर्षा हुapi तो जिसे बैटा जिसे बेटा धी या निधी का मतल होता है बंडार ठीक है जैसे बच्चों मैंने कहा पयो धी पयो धी बेटा इसी प्रकार मैंने कहा नीर निधी नीर निधी तो यह हमारे सागर होता है जैसे प्यारे बच्चों हम कहेंगे नदीश जो नदीओं का भगवान होता है नदीश प्यारे सागर भी कह देंगे सागर तो इस तरह से आपको याद रखने यह सब्सक्राइब बच्छे बिल्कुल तो बेटा ऑप्सन नंबर सी आपका राइट आंसर होता है कमल का परियाएवाची आप सब बच्चे जानते हैं कमल का परियाएवाची पिछली वारी SSC GD में कोई पेपर पंकज सरोज अर्विंद सत्पत्र और दोस जैसे मैं कहूं नलिन तो यह सब कमल की परियाएवाची है अब बादल का परियाएवाची होता है बादल पानी के परियाएवाची कोई धर्ण करा दीजी धर देया धर लगा दीजी या तो नहींतल बेटा मैंने कhar पयोध देय लगा दो या मैंने कहा पयोधर यह एसे आपको याद रखना है पयोधर मिटा इसको मेग भी कहते हैं मेग के नीर्माने पानी और दे लगा दीजिए नीरद ऐसे क्लियर है ना बिलकुल तो दोस्तों इस तरह से आपको याद रखना है option number C आपका लॉक होता है very good वारिद भी हो जाएगा बेटा ना जलधर भी हो जाएगा जलधर इसी तरह से याद करो इसमें कुछ और कुछ आपको नया नी करना ऐसे ही ध्यान रखना है question number 60 आपके सामने निम्ली लिख्त में से कौन सा एक अनात का परियावाची नहीं है बताओ बेटा कौन सा नहीं है मैं कुछ समझान में नहीं आता मेरे कुछ समझ में नहीं आता क्या करूं दिमाग में केवल ए पीटा एक में नहीं समझे नहीं नहीं नए तो एक साहरा नहीं उसका पैस बैटा अंबू माने पानी जैमाने नहीं जह साहरा है और प्यारे बच्छे निरारफित जिसका तो प्यारे दोस्तों आंसर नंबर आपका क्या होगा अंजान बिलकुल मूर्ख कुछ जानता ही नहीं है तो अनाडी एक ऐसा कुछ शब्द है जो प्यारे बच्चे बेसहारा का परियावची नहीं होता अगला कुशन आता है अम्रित का परियावची निमलिक्त में से कौन सा है अम्रित बताए बच्चों सब बच्चे बताएंगे अम्रित का परियावची कौन सा है तो बेटा अनंत होता है आकास का परियावची इसको बोले आता है अनंत जिसका कोई अंती नहीं है आप उपर को जिसे नभ आकाश कहते हैं जिसे प्यारे बच्छें अंबर कहते हैं अंबर जिसे बेटा शुन्य कहा जाता है शुन्य तो याद रखिए अब आता है 310 किसे कहते है लिए दीवता कि लिए tidak intelligence किसको बोलना जाता है बचYour दीदस कहा जाता है देवताओं को यसे बटा हम कते देवता है एनडेव का निर्जर में निर्ज़र ठीकिंग है बच्यों सुर कि की किन olur आधित्य शूरिय से कहते आधित्य देवता को भी कहते है गिर्ण परियाय वाची का परियाय वाची अनसु होता है प्यारे बच्चों किरण का परियाय वाची यह ना दोस्तों जिसे हम लोग रश्मी कहते हैं गें गें अब इसका अंसर ऑप्सान नंबर डी वाला बिल्कुल रैट होता है अमरीत का परियाएवाची है बेटा प्यूस जिसे आप लोग अमिय भी बोलते हैं शुधा भी कहते हैं बच्चों जिसे हम क्या बोलते हैं अमिय जिसे हम शुधा कहते हैं जिसे हम अमरित कहते हैं प्यूस कहते हैं बिल्कुल और प्यूस दूद का भी परियायवाची होता है कभी आपको मिल जाए बैजानव वेरीडुड पूशेकं नूमब्भाई 62 अंक परियाएवाची में बताइए कौनों बताओ लोग बता आपका परियाएवाची कौन स twisted है थे प्याए스를 बताएंगे पड़न अजा है चंचला है इश इस इस आख को विटा हम क्या क्या बोलते लोचन गया चछु अक्षि नेत्र घुटा नेत्रों गया डीडा ये बही दीदा और उप्मर आपका बी वाला होता है इसको अजा नहीं अज कर लिए अज तो बक्री को भी बोले आता है बेटा ये ब्रह्मा विधी विधाता श्वेंभू ये याद करिए भाई श्वेंभू ये दोस्तों श्वेंभू चंचला किसको बोलते हैं बेटा चंचला चंचला कहते हैं दोस्तों बिजली को ठीक है बिजली ठीक है जिसे हम लोग दामनी भी कहते हैं दामनी ठीक है बिजली को किस-किस नाम से जाते हैं बेटा विधुत ठीक है ना और बेटा ये बिद्धित दामनी विधुत चंचला ठीक है चपला ये सबी तो तडित बहुत सार शाइब नाम होते दोस्तों तीर कहते हैं जिसे बेटा बोला जाता है विशिक केते हैं प्यारे बच्चे सर भी बोले जाता है इसे याद रखना तो अप्सन नंबर आपका राइट हो जाएगा लिच्टे समय काहां से लगा तानि मुझे कितने है इंडर का पर्यायवाची कौन सा नहींetin का परियावाची जीन आप देवेश कहते हैं परवटारी कहते हैं शक्र कहते हैं शुर्पती कहते हैं लेकिर भूपेंद्र नहीं कहती भूपेंद्र किसे कहा जाता है बटा जो सासक होता है प्यारे बच्चे जो शम्राठ होता है फेरा शम्राठ होता है क्लियर ना तो प्यारे दोस्त याद रखे सम्राठ राजाओं का राजा होता है राजाओं का राजा होता है भहिया जो राजाओं का राजा होता ह है वो प्यारे बच्चे आपका भोपैंद्र होता है आंसर नंबर ए वाला बाकी सभी इंद्र के परियाएवाची है याद रखिएगा वेरी गुड है उपाहना सब्द किसका परियाएवाची है बताओ जूता का जोर का जादू का जेश्ट का तो सभी प्यारे बच्चों का अंसर आना चीए राइट आंसर क्या होगा ठीक है बताईए अ हां बोलो भई तो प्यारे बच्चे उपान हां जूता का परियाएवाची होता है जूता जो पहनते हैं आप लोग है ना इसको बोला आता है जेश्ट तो बेटा आपको पता लग गया जिसको बेटा हम लोग वरिष्ट कहते हैं क्या बोलते हैं जिसको हम प्यारे बच्ची क्या बोलते हैं जिश्ट को उच्च कहते हैं उच्च कहते हैं महान कहते हैं दोस्तों क्या बोलते हैं महान कहते हैं बड़ा कहते हैं बड़ा कहते हैं अग्रज कहते हैं बड़ा है अग्रज है विशाल है नजरबंदी जो प्यारे दोस्त अपनी तरफ क्या कर लेता है हाँ अपनी तरफ क्या कर लेता है किसी को अपनी आकर्शित कर लेता है बेटा उसको धोका कहते है ना मिल्कुल और तेज जो होता है यह होती है सक्ति सक्ति जिसे आप लोग बल भी बोलते हैं बल सक्ति बल ताकत ठीक है बई मिल्कुल चले आगे ए आंसर आपको याद रख लाएं तोटका तोटका भीटा धोका को एक हैंगे तोटका जो होता है धोका ही होता है ठीक है जो महोपनी तरफ करता है वो पूशन नमबर भीया आपके सामने आता है मिनाक्षी का परियावाची बताईए बेटा क्या होगा तो मचली होगा लक्षमी होगा सब बताएंगे तो बेटा मिनाक्षी लक्षमी को तो प्यारे बच्चे क्या बोला जाता है सिरी बोला जाता है ना कमला कहा जाता है प्यारे प्यारे बच्चे आप लोग जब बोलते हैं जलजीवन वह आपका क्या होता है मचली होती है बदाएंगे शुंद्री या दुरुगा में से किसको बोला जाता है प्यारे बच्चे आप लोग बताइए जलदी से सुंद्री जो होती है प्रिय दर्शनी होती है बच्चों गौरा होती है बेटा नबर B वाला होता है जो दुर्गा जिसे प्यारे बच्चों आप लोग छंडी कहते हैं Céamunda कहते हैं ठीक न दुर्गा तो कहते हैं शेरों वाली कहते भहुत सारे नामों से आप जानते हैं भगवती कहते हैं कहते हो नशी के दोस्ति पके ऊपसंट नंबर ANDREW आपका हुझाएगा credential sú मचली का लगा देते हैं जो मचली गलत हो जाता है अंसर के मीन जैसी आखो वाली उसे मिनाक्षी बोल दो लेकिन नहीं दोस्तों याद रखना प्यारे बच्चों नंबर आपका जो जाएगा दुरुगा का परियाएवाची होता है याद रखिएगा उश्य नंबर भई थर होता है कि बटा नाग होता है यह जो दर का भइठा वह करें किताहें प्रथ अब्हू दौलट के थे हैं दौलत पियारे बच्चों जिसको भाल्य करते हैं माया आसा एसा दौलत संपति माया है लोइस प्रिदा शिखे़ों और बख़स्चों वो क्या है मेरे 97 अप लोग शरवरी कहते हैं इसे प्यारी dizitu के प्यारे बच्चों आप लोग निशी कहते हैं निशी आप लोग रजनी कहते हैं रजनी बहुत सारे नामों से आप जानते हैं ना दोस्तों तो एलिया तो आंसर होता है आचारिये आचारिये बेटा सिख्षक को बोला जाता है गुरु को बोला जाता है ना बिलकुल तो बेटा ये कौन होते हैं अध्यापक होते हैं अध्यापक माश्टर जी जिने आप बोलते हैं अध्यापक बिलकुल ये बिलकुल रेना बच्चों तो नंबर ए होता है आपका राइट इसने तो इंगली सवाले वालक तुम तो अलग बताओगी यंल्दा सब्द का परियायवाची बता दीजे चलो दोस्तों राइट आंसर क्या हुआ यह मुना का परियायवाची क्या हो को भूला आता हैं तालाब को जुसे हम तराग भी कहते हैं जिसे बच्चों आप यह होती है पीडा पीडा जिसे आप लोग दुख कहते हैं दुख बेटा व्यथा बोला जाता है वेदना बोला जाता है ठीक है ना बिल्कुल तरंगणी जो होता है बेटा यह नदी का परियाएवाची होता है जिसे प्यारे बच्चे आप लोग निम नंगा भी कहते हैं ठीक से जन्मी है सूर्य से जन्मी है वो प्यारे बच्चे क्या है वह आपका यमना है जिससे कालंदी अ जlarını जबना बिकाया जाता है जमुना कलर बदल देता हूनियाप बच्चों भी कहते हैं उनको शुर्य का जाता है ठीक है न रवी जावी कहा जाता है ठीक है वही याद रखे और बीटा काली थी काली है इसलिए इनको किरिश्रणा भी बोल देते हैं याद रखना ठीक है तो यमना का परिया वाची विच्छों यह आपके होते हैं राइट आंसर भानु जा भी कहेंगे वहनु यह न Chicago है यह कि आत्म जी विकल्पों में से सही परियाए वाची सथ सफ्थि चुनेगे किसको होता है कि प्था Apps इनारे बच्ची बताईए जो आपको दिखना है तंय सुट्प मैंने उस्टा कर दिया है ठीक है न, फुता कर दिया, आत्म जो को मैंने बच्चो क्या कर दिया, आत्म जा कर दिया, ठीक है न, बेटा पुत्री कर दिया, पुत्री, बेटी कर दिया, कन्या कर दिया, तो आपको याद रखना है, यह किसका हो जाता है, पुत्री का, लेकिन यह आंसर हो जाएगा आपका option number पुत्र का इस प्रकार SSC GD ने SSC GD ने 2023 वाले paper में बच्चो बहुत सारे question बना के दिये थे रिक्तिस्थान के रूप में पूछे थे तो याद रखना बहुत जगे मुहावरा रिक्तिस्थान बना दिया बहुत जगे वाक्यान से रिक्तिस्थान बना दिया ऐसे आपको अनेक question मिलेंगे वाक्ये पूर कराता है बस जब आप paper देने जाएंगे तो देखना कि ऐसी question मिलते हैं नहीं ठीक है बिल्कुल भाई जो होता है बेटा उसको पिता कौन होता है बेटा पिता को हम बाप कहते हैं बाप पिता जी कहते हैं बेटा पिता तो बोलोगी पापा भी बोलते हो पापा है ना और जो मुश्लिम धरवाले वो अब्बु कहते हैं अब्बु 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 बोलते नहीं हो यार बोलते तो हो सब लोग सर्मा क्यों रहे हो अब्बू बोलते नहीं बोलते बापू भी बापू भी बापू बेटा एक जनक जनक भी कहते हैं जैसे माता को जननी कहते हैं पिता जी को जनक कहते हैं ठीक है ना बिलकुल यह बेटा पपू भी बाई को बिरा भी याद रखना किया कि अभी तो पता नहीं up का यह ऊष्चेन बिक को कहा जाता है मां शरषवती को ठीक है जो बेटा वीना पानी होती है जिनके हाथ में वीना होती है मासरश्वती को है ना वीना पानी बोलते हैं नी वीना पानी ठीक है बेटा हंस वाहिनी होती है हंस वाहिनी ठीक है बेटा वागेश्वरी होती है वागेश्वरी रितु पती मधु माश मधु माश प्यारे बच्चे जिसे हम वशंत कहते हैं वशंत कहेंगे रितु पती रितु राज कह देंगे रितु राज तो बिल्कुल कलापी यह बिटा मोर का परियावाची होता है मेहे पिरिये बोलते मेहे पिरिये जैसे बच्चो मेहे पिरिये कहेंगे ६थे इसका गला नील् बच्छो नील कंट इगे बई चलिए अब आता है बेटा निशंग किसे बोलते हैं निशंग होता है जिसमें तरकश होता तरकश आपने देखा तरकश किसे कहते जब युद्धर नभूवी में लड़ने के लिए जाता है तो अपने पीछे से तीर निकालने के लिए उसका जो ऐब तरकश तरकश creepy यह सभी किसे बोलते हैं याद रखना यह इसे भाता भी कहतेँ बहाथा भाथा नाम भी ऐसे हैं जो पक्रण में भी नहीं आते तो मेरे बच्चो ऑप्सन नमबर भी आपको याद रखना है ठीक है भई? वेरी गुट पुश्यन नमबर भई महादेव का परियावाची कौन सा है? सब लोग बताएंगे तो शेर का तो भईया क्या होता है? प्यारे दोस्टो शारदूल होता है शारदूल ठीक है ना? इसे बेटा हम लोग सिंग भी कहते हैं वन का राजा होता है इसलिए इसको वन राज कहा जाता है व्याग्र भी इसको बोला जाता है केश्री केटे है के ना यारे बच्चे जिसे हम निशान भी कहते हैं निशान इसे बच्चों ध्वज भी कहते हैं इसे बिटा लेंस भी कह देंगे आप लोग इसे आइना दरपन लेंस ठीक है बच्छों बिलकुल अब बचा महादेव का प्रियाएवाची जिसको बेटा चंदर शेखर कहा जाता है एना शिव बोलते हैं आप लोग शिव प्यारे बच्छे संकर कहते हैं ठीक है महादेव कहते हैं महादेव मेरे प्यारे बच्छे महादेव कहते हैं और बेटा इसे बहुत सारे नाम होते हैं अश्वनी ठीक है बहुत सारे नाम मिलेंगे आपको जो महादेव के प्रियाएवाची होंगे इनको बेटा नील कंट भी कहा जाता है नील कंट क्योंकि मे चंद्र मौली चंद्र शेखर है 호ekं लुक्सरेन यो इसा ठिनाक नाम पर वह आंद के नाम पर तिर्शूल के नाम पर है तिरनेट्र ज़िए है तिरनेट्र कोस्य 00. जानेश का प्रियाए बहierares is नहीं है कौन सा नहीं बटाइए गनेश का परियाएवाची कौन सा नहीं है तिरलो की नाथ भी कहा जाता है बिल्कुल ठीक है भोले नाथ शीव संकर नील कंट बोलते हैं ना केलाश पती तो बच्चों गजानन पारवती नंदन लंबोदर है ना बिल्कुल गनेश ठीक है मूशक वाहन मूशक वाहन भी इनी क को क्या बोलते हैं मरकट मरकट शाखा मिरग शाखा मिरग बोलते हैं ना बच्चों वानर कहते हैं बेटा वानर ठीक है मेरे बच्चे वानर ठीक है बई बिल्कुल कपी भी इनी को बोल देंगे बेटा कपी पूछा जाए कपी किसको बोलते कपी भी बंदर को कहते हैं कई चलि बंदर हो गया रगी से नंबर विरक्ष का मैंटा आपका परियाय वाचिक सष्ट होगा तो लेटा आप जानते कि आगन तो कि अ ने बिलकुल पादफ होता है बेटा विरक्ष जिसे आप लोग पेड कहते हैं पेड जिसे प्यारे बच्चे दुरूम बोला जाता है जिसे बच्चों हम क्या केते हैं पादफ विट बोलते हैं विट न याद रखना क्लियर वसन कपड़ा जिसे बच्चों अंबर भी बोला जाता है ड्रेस भी बुलतें इंगलिस वले बच्ची पहरावनी भी कहते है पहरावनी खिलिए और और पहरावा इस्थिा ग्लते हैं सब्छों कपड़े के परिया और फिर टाखी पेड़की डाल होती वह साखा उती है साखा होती है ना कि तो बच्चों हो ऑप्सन नंबर क्या पूछा है इसने हमसे वी वाला इसका राइट होता है कि मेरे दोस्त कोशे नंबराता है ऐसका परियायवा technical नहीं है बताईए चंद्र्हास किसे बोलते हैं तलवार को बोलते हैं दोस्तों तो बत्याइ जोता में रशाल लग बताइे हैं कि ya oxid रसाल किसे कहते हैं दोस्तों रसाल बोलते हैं बेटा आम को किसे बोलते हैं बच्चे आम को जिसे हम लोग आमर भी कहते हैं जिसे बेटा शौरब भी बोला जाता है शौरब जिसे बच्चों पिक बंदू भी कहते हैं पिक बंदू जिसे अती शौरब भी कहते हैं अती लोग बताएंगे एक बार ब्रमर का परियाएवाची कौन सा तो बहुरा अम्रित्वली बेटा आमको बोलते हैं गुरुजी इतना सारा आएगा तो यह आपको पढ़ना तो पढ़ेगा यार ठीक है चलो तो बच्चों बताएगा सडक को बेटा पत्थ भी कहते हैं रहा भी कहते हैं न कहते हैं नहीं कहते हैं सडक को लेकिन मेरे दोस्त चंचरीक नहीं बोलायाता चंचरीक भिरमर को कहते हैं भिरमर का बेटा शिली मुख भी होता है शिली मुख जो बांड का परियाएवाची शिलीमुक वेटा भर्मर को भी कहते हैं जिसका प्रियाएवाची होता है दोस्तों भॉरा ठीक है ना मधुप मधूकर मधूकर ठीक है याद रखना चैन्चरी जो ऑप्सन नंबर हो जाएगा डी वाला आपका राइट बिरंग भी बोलते हैं बेटा अली भी कहते हैं याद र रखेंगे आप लोग वेरी गुड अगला कुश्यन आपके सामने यह आता है सभी बच्चे बताएंगे कल्प विरक्ष का परियाएवाची कौन सा है बिटा पारी जात कल्प तुरू देव विरक्ष या यह सभी कौन से हैं सभी लोग बताएंगे कर जी थोड़ा सा साफ लिखो बिटा इस साफ लिखने के लिए अब यह लिखना चाहते हैं क्या अब यह लिखना नहीं है इस समय इस समय जो बच्चा लिख रहा है वो क्या करेगा नश्ट कर रहा है समय यार इस समय तो मेरे भाई सिर्फ यह है कि रिवीजन करना है इसलिए लिखने से क्या म वेसी किलास चल रही हो, अब तो हमें सिर्फ यह जादस ज्यादा रिवीजन करना है, ज्यादस ज्यादा कोश्चनों को अपने सामने से निकालना है, और इससे में रिवीजन ही करना, रटना रटना मत, ठीक है, याद रखना, कल्प व्रक्ष के परियायवाची हैं, बेटा, कौन कौन से, कल्प व्रक्ष होता है, यह देवताओ का व्रक्ष होता है, इसे देव व्रक्ष कहते हैं, ठीक है, इसे पारिजात कहते हैं, कल्प तुरू कहते हैं, ठीक है, तो इसका अंसर, यह सभी ऑप्सन होता है, ऑप्सन नमबर डीवाला, यह सभी कल्प व्रक्ष के प परियायवाची नहीं नहीं है उ फूट को फूल कहते हैं लुट कहते हैं धल्कुल कौन सा नहीं पूछा है तो यह अमर्ष न इसका होता मिट прив किसका प्यारे बच्छा का परियायवाची जैसे आप गुप कहते हैएं यह ना है ना बच्चों गुश्या कोप अमर्श यह सभी किसके हैं मेटा गुश्य के परियाइवाची है तो आपका होता है राइट आंसर याद रखेंगे पेपर लीक हो गया है यूपीपी का पेपर तो अभी हुआ भी नहीं है लीक कहां से हो गया तुम भी ले लो यार कहीं मिल ज परियाएवाची होता है विद्याल्यका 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 परियाएवाची होता है वि है ना जहां सिक्षा मिलती है बेटा सिक्षा गिर होता है वह सिक्षा गिर है यह ना प्यारे बच्चे से आप लोग सिक्षा ले भी कहते हैं तो याद रहे आपके समाफ्त हो गया ठीक है वह सब लोग आते हैं आगे वाक्यांस के लिए एक सब्द का प्रियोग क्यों किया जाता है मेरे प्यारे बच्चों किसी भी भासा में सुंदरता लाने के लिए तीन रॉंग हुआ है सर जी आज बहुत बढ़िया वह यह तो बहुत अच्छी ब बेटा बिल्कुल रॉंग नहीं होगा सब अच्छा हो चार गलत हुआ है सर जी इमनो त्री गंगो त्री होती है वह अलग जहां से गंगा यमना का उद्गम होता है दो गलत हुए हैं बहुत बढ़िया चलो दो चार गलत हुए है कोई बात नहीं है एक घुट पानी पी लि लिखा मिलता है अनेक सब्दों के लिए अनेक सब्दों के लिए एक सब्ड आते हैं नेके ये कहता है किसे कहा जाता है सभी पच्चे बताई मेरा एक गलत नहीं हुआ बहुत बढ़िया बात है ये तो बेटा बिल्कुल आयू शॉलंकी बिल्कुल मिलेंगे पहले जल्दी से कोश्चनों का आंसर करेंगे जल्दी से ये सरे कोश्चनों का क्या होता है दूसरों को हसाने वाला बहिया वह along वह सह का होता होता है डोस्तो आम रहने वाला वह तो बजरंग बली थे 仔ंताम नहीं होता है मैं युद्सू जो युद्द की इक्षा रखता है युद्द की इक्षा रखने वाला युद्द का इक्षुक होता है वो बेटा ओप्सन नंबर बी वाला राइट होता है आपका युद्सू की लिए एक सब्द ठीक है ना वेरी गुड चली अब आते हैं नेक्स्ट कोश्चन प इसे बोला जाता है बच्ची आपकी बार वर्दी पहन कर मिलेंगे सर जी बिल्कुल भाई बिल्कुल ठीक है चलो सब लोग आंसर करिएगा प्रत्यूत्पनमति वो होती है जैसे माल लीजिए मैंने आपके सामने कोई कोश्चन बोला और आपने उस कोश्चन को तुरंत सुन म बेरी गुड और बाकी सभी विकल बेटा आपके रॉंग है यहां पर पोश्चन नमबर अंके चक कार्थ क्या होता है अंके चक क्या होता है अंके चक का बेटा यूपी पुलिस की नहीं आज हम ऐसे सी जीडी के लिए पढ़ रहे हैं ना मेरे दोस्त यूपी के लिए नहीं पढ़ रहे हैं अंके चक क्या होता है यूद को करम को करम निर्धारित करने वाला अंकों के साथ खेलने वाला गड़ना करने वाला तो बेटा जो अंकिचक उसे कहा जाता है जो एक प्रकार से मونीम जी होते है मुनीम जानते जो लेखा जो खा रखते है कितना पैसा आया, कितना गया सारे आकड़े उनके पास होते हैं तो प्यारे बचचो, ऑप्षन नंबर एं वाला आपका सबसे सटीख होता है अन्य विकल्प आपके रॉंग होती है ठीक है वेरी कुट जम्मू कस्मीर से अच्छा जम्मू तक का बच्चा आया वे किलास में बहुत बढ़िया बेटा जम्मू अशम बिहार है ना ये सब बच्चे हैं बहुत पुंदर चलिए जिजी विशा का अर्थ बताए जिजी विशा जिजी विशा उसे कहते हैं जिसके अंदर एक लंबे सम बैद टो नौक ली दून दीए है ना बिलकुल जीवन से मुक्टी की एक्षा मुख्च प्राप्त करता है नहीं पैसर नंबर होता है जीवन जीने की जो लोगा जाता है जल्दी से मेरे साथ पार्थिव कार्थ विटा क्या होता है जिसका संभन मनुष्य से हो ऐसे कोशन स्सी जीडी 2023 में स्सी जीडी 2023 में बहुत पूछे गए तो याद रखना ठीक है परिशान को मानता है भगवान में खोया हुआ है वो तो भगवान का पूर्ण रूप से आस्तिक है जिसका संबंद प्रत्वी से होता है उससे पार्थिव कहा जाता है याद रखेंगे आप लोग ऐसे ही पूछा गया ता पिछली बार भी प्रश्टव्य कार्थ पता यह बेटा पूछ पूछे देने योग्य क्यादक पीछे देने योग्य किसे बोला राता है पिरिश्टव्य का नमबर अ प्रश्टव्यकार्थ होता है option number A पूछने योग के ठीक है भई? very good चलें आगे आईएगा अगला question होता है इस्वर का कोई आकार नहीं होता प्यारे बच्चे सब लोग बताईएगा right answer क्या होगा? जिसका कोई आकार नहीं है तो सरोकार, साकार, निराकार इनमें से कोई नहीं इश्वर का कोई आकार नहीं होता है तो इश्वर को क्या कहा जाता है? बच्चे इश्वर को फिर निराकार कहा जाता है क्या बोलेंगे? निराकार तो answer number C आपको लोग करना है ठीक है बेटा शाकार का विलॉम शाकार तो वह जिसके सपने शाकार हो जो चाहता है इसो मिल जाए आखों के सामने घटित घटना पर विश्वास तो करना ही पड़ेगा रेखांकित वाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगा एक सब्द के लिए चैन करिए बेटा कौन सा होगा आखों के सामने जो घटित घटना होती है जिस पर आप विश्वास करते हैं उसे क्या कहते हैं यूपी बागपत से अच्छा वई मैंग चलो बॉर्डर डिश्टिक से हुँ सर बहुत बढ़िया तो बेटा उसे परत्यक्ष कहते हैं परोक्ष तो इसका विलॉम आपने पढ़ा था प्रा रूपत कहते हैं परत्यक कहते हैं प्रत्यक्ष जो हमारी आंखों के सामने होता उसे परोक्ष कहा जाता जाता है और प्रोक्ष न मिलेगा तो आपको ध्यान रखना वेरी गुड़ चलिए question number 86 भारतियों की बुरी दसा देखकर गांदी जी का मन द्रेवित हो गया रेखांग की सब्द में है ना रेखांग की सब्द के लिए एक सब्द कौन सा होगा वेटा तो option है रेखाली जी मैं खीज देता हूँ बुरी दसा तो दुर वहवार दीनता दुर दसा या दुर दिन पितोरा गड़ उत्तर प्रदेश उत्तरा खंड स्वारी जुन जुन से हूँ सर अच्छा वेरी गुट चलो भई तो बेटा जुन जुन से तो बहुत सैनिक है सैनिक बल में हर जगा तो दुर वहवार बुरा वहवार देखकर के बुरी दसा की बात करी जा रही है दीनता बेटा गरीबी की नहीं बात हो रही दुर दिन बुरे दिन की बात नहीं हो रही उनकी बुरी दसा की बात हो रही है तो आंसर नंबर सी वाला मेरे प्यारे दोस्तों बिलकुल राइट होता है दुर्दशा को देख कर, इसको बूलटे दुर्दशा को देख करके क्या हो गया, गांधी जी का मन द्रैवित हो गया, पसीज गया, उनकी आंखों में आसु आ गए, वैवब को उस विद्याले में इम्तृहान लेने वाला बन कर जाना है, रेखांकित वाक्यान्स के लिए एक सब्द का चैन कीजिए बताएं विशेशग्य विशेशग्य तो वह होता है किसी चीज का बहुत ज्यादा अंदर तक जानकार होता है यह परिक्षक अध्यापक यह सम्मन्व्यक तो इम्तिहां लेने वाला जो होता है जिसे आप एक्जामनर कहते हैं उसको इंगलिसे हिंदी में क्या बोलेंगे उसे हिंदी में कहते हैं बेटा परिक्षक उसे क्या बोला जाता है बेटा एक्जामनर को परिक्षक बोला जाता है विशेशग्य आध्यापक यह आप समन्व्यक नहीं कहेंगे आसाम से हूं सर जी बहुत बढ़िया नेक्स्ट क होती है सुंदर बोलने वाली कटू भासी को एक जैसे वाले बोलने वाले को बोला जाता है बेटा मित भासी क्या बोलेंगे जो याद रखियेगा option number C होगा मिर्दुभासी नहीं मिर्दभासी नहीं और सम्भासी समान बोलने वाली नहीं है बच्चो विवेक नहीं स्रेष्ट कुल में जनम लिया है रेखांकित वाक्यांस के लिए एक सब्द का चैन करिएगा क्या होगा स्रेष्ट कुल में जो जनम लिता है उसे क्या कहा जाता है कुलीन कहा जाता है बच्चे समकालीन कहा जाता है समकालीन तो वह होता है जिसे मेरा और आपका जनम साथ हुआ तो हम समकालीन हुए गुरुजी वेस्ट बंगाल से बिलकुल भाई कुल स्रेष्ट कहेंगे कुल भूशन कहेंगे गुरू जी 144 पीपी बेटा ये बहुत तीजी से निकल जाते है यार है मन्त सैनी मत्रा से रादे रादे भाई बाकी बिहारी की लाल कीजिए बेटा जल्दी से आंसर कीजिएगा जल्दी से आएंगे सब लोग बेरे बच्चे बताईए बेटा जो स्रेष्ट कुल में जनम लेता है प्यारे बच्चे उसे कुलीन कहा जाता है उसे कुलीन कहते है मेरे दोस्तों याद रखना आंसर नंबर ए वाला शमकालीन या कुल में अनूपम बहुत ध्यान से पुस्तक पढ़ रहा है रेखांकित वाक्यांस के लिए एक सब्द का चैन कीजिए तो बेटा क्या कहेंगे अज़ाивать का मतलब होता है बहुत धारी है कि बॉर्ड होता है असनी से तो आपको अंसर क्या लगाना है आजमगड से अजाग रह से यूपी आजाग रह से ठीक है बिल्कुल तो बेटा आपसन नंबर होता है सी वाला तन मैता से तन और मन दोनों लगा कर बहुत ध्यान से किताब पड़ रहा है पुस्तक पड़ रहा है ठीक है ना वेरी गुड तो प्यारे बच्चो आइजन नंब समना हो गई हितेशी वह जो कि सलटे हैं यहित की भासा बोलता है वह कहते हैं या प्यार ओट आप सब्सक्राइक को UX गयुसर्य नंबर भाई 1292 जानने की त्याह सटने 6 या थिट रखने वाल वाला के लिए रखनेवाला नहों करके जान की एक च्छा आपका जिग्याश ने की बत करी जाने की यह था यह क्छा आपका जिग्यासंद यह प्यास लग रही है पानी की इक्षा याद रखेगा तो पलको को गिराए बगेर के लिए एक सब्द क्या होता है कि B4 Boss सब लोग बताएंगे पलको को गिराए बगेर आपलक उनमिलित नीमिलित निर्निमेश क्या बोलेंगे अप लोग तो बेटा एपलक कहेंगे बिना पलकों को गिराए जो दो मुझ पलके उठाकर देखता रहता है उसे क्या बोलते है तो बेटा उसे उनमिलित कहते हैं नहीं उसे नीमिलित कहोगे नहीं बच्चो उसे कहेंगे बेटा निर निमेश क्या बोल जाता है प्यारे बच्चो निर न ऄद्रिमेश कहा जाता है याद रखना ठेक के सबस्क्राइब फिल्स क्वरसं सतर्ट मैं म्हiziert है जो भई अन्यमा की कोट से जन्म लेता है जब सब से जन्म जन्म लेने वाला जो होता है उसे क्या बोला जाता है बेटा सब लोग बताई चलो इसे क्या आपको बढला जाता है प्यारे बच्चो सहुदर याद रखना ऐसे भी बहुत सारे कोश्चन आपको मिल जाएंगे जो सदा दूसरों पर संधे करता है तो बेटा जो जगडा लगाने वाला होता है जगडा लू होता है जो जगडा करने वाला होता है उसे जगडा लू कहते हैं जो दया करता है दया करने वाला दयालू होता है करने वाला और जो इर्षा करता है इर्षा करने वाला इर्षा करने वाला इर्षा करने वाला इर्षालू होता है और जो संका करता है दूसरे पर सक करता है हमेशा संधे करता है उसे क्या बोला जाता है उसे मेरे प्यारे अगला question number बच्चों पिच्चान में, किसी विशे की पूरी चान भी इन करना, क्या कहलाता है मेरे बच्चों विवेशन करना, विशिलेशन करना, मिमान सा या सब इक्चान, किसी विशे की पूरी चान भी इन करना, क्या कहलाता है बेटा सब का आंसर एक बार मिलना चाहिए, राइट आंसर क्या होगा कि तारे सही कि विटा समिक्षा नहीं मिमांशा नहीं विशलेशन करना नहीं ठीक है उसे कहते हैं मेरे बच्चे विवेचन करना चान बीन पूरी विटा कि कैसे हुआ कब हुआ क्यूं हुआ इसके लिए ए आंसर आपका सबसे सही होता है वेरी गुड अंते वासी किसे कहा जाता है दोस्तों अन्यस्तान पर रहने वाला अंत तक रहने वाला या गुरू के समीप रहने वाला किसी विद्या को अंत तक वाला कि अंते वासी के लिएक सब्द क्या होता है अंते वासी अंते का मतलब लाश्ट तक वासी वास कर रहा है जो है ना और महां पर रहकर कि जो सिक्षा प्राप्त कर रहा है बेटा उसे क्या बोलें के आप लोग तो बच्चो उसे क्या कहते अन्य स्थान पर रहने वाला नहीं अंतक रहने वाला नहीं जो व्यक्ति जो विध्यारती गुरू के पास रहकर सिक्षा ग्रहन करता है ठीक है ना गुरू के समीप रहकर सिक्षा ग्रहन करता है प्यारे बच्चे वह शिश्य अंते वासी कहलाता ह तो प्यारे दोस्त अप्सन नंबर सी आपका राइट आता है ठीक है ना शेपक बताईए बेटा किसे को बोलते हैं शेपक दूसरों को छमा कर देने वाला सत्रू पर घातक वार करने वाला या बेटा किसी गिरंत में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग या किसी व्यक्ति द्वारा छोड़े गए सेश कारिये को पूरा करने वाला शेपक किसे बोलते हैं बताईए बच्चे तो बेटा बेटा कर देने वाला वाला वह तो बेटा बड़ा ही निर्देए व्यक्ति होगा ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चे याद रखेंगे option number c है जिस तर्क का कोई जवाब ना हो जिस तर्क का कोई जवाब ना हो उसे जोड़दार कहेंगे तीखा कहेंगे सटी कहेंगे कहेंगे जिस तरक का कोई जवाब ना हो कोई जवाब वेन सकता कोई जवाब भी नहीं है उसको कोई काटने वाला नहीं है तो प्यारे बच्चों वह है काट होता है याद रखना सटीख सही है माना कि तुमने सटीक जवाब दिया सही जवाब दिया तीखा होता है कड़वा दम नमक मिर्च वाला जवाब है ना मिलकुल कुशन नमर बेटा चलाया जाने वाला हतियार क्या कहलाता है गुलोल तो बेटा वह थी तुम देखा वे कजसे कभूतरिया किसी चिडिया को मारते है ना बच्ची अब भाला सस्त्र या अस्त्र होता है हाथ में पकड़ कर चलाया जाने वाला यह बहुत ज्यादा कोशन चलाया जाने वाला हतियार जाने वाला हतियार जो होता है बच्चो वह क्या होता है वह सस्त्र होता है जो हां से फैक कर चलाया जाता है वह प्यारे बच्चो अस्त्र होता है बिना हाथ में पकड़े फैक कर मारते ना ठीक है ना बेटा भाला भाला अस्त्र है भाला को अस्त और रस्त में से आंसर किलियर कीजिएगा ठीक ना वेरी गुड वेरी गुड बेटा सेंचुरी सौवा कोश्चन आपके सामने आ चुका है जिसका इंद्रियों से अनुमान ने हो सके उसे क्या कहेंगे तर्व जैई काल जैई अतेंद्रिय या जितेंद्रिय वो होता जो इंद इंद्रियों से अनुमान ने हो सके उसे प्यारे बच्चो अतेंद्रिय कहा जाता है आसन नंबर बी वाला और जिसने इंद्रियों पर विजय पाली हो इदेंगे ठीक है ना मिलकुल यूपी 60 से हूँ गुरू जी अच्छा भई चलो question number 101 किसी बात को करने का निश्चे क्या कहलाता है बच्ची विकल्प कहलाता है, संकल्प कहलाता है कल्प कहलाता है, अतियल्प कहलाता है अतियल्प तो बेटा अत्यदिक को बोलता है कम के लिए तो बच्चो ऑप्सन होता है संकल्प किसी बात को करने का निश्चे कि मैंने संकल्प लिया है इस बार मैं नौकरी लेकर रहूँगा चाहे मुझे कितनी ही मैंनत क्यों ना करनी पड़े तो उसके लिए मैंने ट्याक कर दिया है ठीक है न? वेरी गुड तो बेटा इस बात को ध्यान रखना बेटा देखो ये कोश्चन जो है न? ये रिवीजन जो चल रहा है आपका सब लोग बड़ा ध्यान से यार पढ़ लीजिए इनको रिवीजन कर लीजिए ठीक है? मिलकुल थोड़ा जल्दी करो गुरुजी इस बेटा जल्दी की जिंदी कि मत धीएगा वर्त नी करवा देना बेटा बेटा वर्त नी भी करूँगा क्यों टैंसल ले रहें वरत नी भी करेंगे यार है अभी तो कहते हैं गाड़ी सटक पर उत्री है अभी इंजन घरम तो हो जाने दो जल शमुंदुर में लगने वाली आज को क्या कहते बिटा सब लोग ÖB आदमी के जीवन में 3 आज 9 पर ऐसे ने मुरे दोस्त आदमी के जीवन में 3 आज होते हैं जो कौन-कौन सी होती है् मिलक। 21著 мои venete को पेपर है डिलाफ शान है ना मिल्कुल और यह जल प्रता जल प्रपात नहीं मिटा यह जोग्रफी वाला मामला उसमें नहीं जाना हमें वडवागनी होती है मेरे बच्चों जंगल की आग तो जल की आग जो आंसर होगा वह होता है ऑप्सन नमबर डी वाला एक कुशन आता है विरहागनी किसे कहते ह विरहागनी होती है मेरे बच्चों प्रेम की अगनी प्रेम की जो अगनी होती है इसमें प्रेमी का अपने प्रेमी के व्योग में बैठी होती है कि कब आएगा मेरा प्रिय है ठीक है उसे विरहागनी बोला जाता है दोस्तों याद रखना तो आंसर नमबर डी आपको लॉक तो यह तो दोनों एक ही बात है जो आपको पता है जंगल के लिए पढ़ चुके हैं और मेरे बच्चे बी आंसर बसता है जो आपका राइट आंसर होता है पेट की अगनी पेट एसे ठेका मेल रखे लेना आपको याद रहेगा कुश्चन तो बी आंसर लॉक कर दीजिए और अगे बढ़ जाईगा कोश्य नंबर 104 विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों की समक्ष दिया गया विविद्वता विद्वता पूर्ण भाषण कौन सा भाषण कहलाता है कि बताए दोस्तों कि मेटा सम भाषण कहलाता है अभी भाषण कहलाता है या मेरे प्यारे विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों के समक्ष दिया जाने वाला जो भाषण होता है यह ना उसे अभी भाषण की संग्या दी जाती है याद रखना ठीक है ना वेरी गुट कोश्य नंबर 105 किसी संस्था के 25 वर्स 25 वर्स पूरा होना कि होना या होने पर कौन से उत्सव का आयोजन किया जाता है वो प्यारे बच्ची बताइएगा आप मुझे है एक अपको पता है 25 पर एक होता है 50 पर शह declining जो 75 पर होता है लेकिन जो हमारे मैं jeszcze 2020 मना लेते हैं स्टार्वक्षेन से 55के बीच है खाए और एक इंप यहां Påटि रजत छधरजत जैंती आ जो मना जाती है बच्चों मना जाती है 25 फ़िए टेट पर किये और यह union के मनाते हैं सबकिक्राय बैसके और मेरे प्यारे बच्चों जो हमारी ही रग जैंती है यह मना जाती है संसे पिछेतर पर और बेटा सताब दी जो सो वर्सों पर भाईया शमू याद रखियेगा तो प्यारे बच्चों आपका बी वाला राइट होता है बी वाला बहिए बी वाला हो जाएगा बिल्कुल राइट चलिए नेस्ट कुश्चन आपके सामने एक सुछ है नीरसर आपके ज alliance समलमिन जिसकी घर्दन सुधर होती है उससे क्या बोलते है कि ईसकी जैसी कबूतर जैसी गर्दन बीस कापोट गिरीवा ना लेकिन जिसकी गर्दन सुन्दर होती है उसे शूग्रीव कहा जाता है याद रखना option number D आपको lock करना है ठीक है बही चले आगे आईएगा option number 107 lockick का अर्थ बताओ बेटा क्या होता है अनेक सब्दों के लिए एक सब्द बताएंगे lockick के लिए पकड़ लिया गया हो जिसे पकड़ लिया गया नहीं एक समान दिखने वाला वो तो बेटा समदर्शी है वो तो प्यारे बच्चे शमदर्शी हो जाएगा शमदर्शी हो जाएगा है ना मिलकुल शमदर्शी लोकी से बना हुआ बेटा लोकी से बना हुआ या जो इस लोक की बात हो answer हो जाएगा D जो इस लोग की बात होती है ठीक है चलो तो D answer lock करिए और आगे बढ़ जाए जिसे इस्वर में विश्वास है के लिए एक सब्द क्या होता है बच्चो जो इस्वर में विश्वास रखता है उसे क्या कहते है और कितने question होगा सर जी बेटा question तो अभी तो सुरुवाती अभी तो अंत के लिए बहुत समय बढ़ा है जिसे इस्वर में विश्वास है उसके लिए क्या बोलेंगे बेटा इश्वरी नहीं भक्त जो इसको मानने वाला पूझने वाला वह भक्त होता है न प्यारे बच्चों जो इस्वर में विश्वास रखता है उसे आस्तिक कहते हैं और जो इसवर में विश्वास नहीं रखता नहीं रखता उसे नास्तिक कहते हैं याद रखना रखने वाले को आस्तिक और ना रखने वाले को नास्तिक ठीक है दोस्तों दौनों कुशन आपको इस तरह से याद रखने हैं अगला कुशन नंबर 109 जिसके पास कुछ भी ने हो वाक्यान्स के लिए एक सब्द क्या होगा जिसके पास कुछ भी ने हो उसे क्या बोलेंगे बेटा जिसके पास कुछ भी ने हो बिल्कुल बेटा इस दुनिया में आया है खाली हाथ आया है खाली हाथ चला जाएगा बगर जूली के फकीर हैं जैसे आए हैं ऐसे चले जाएंगे ठीक है चलो बेटा उसे क्या कहेंगे किंचित नहीं बेटा उसे एकिंचन कहते हैं आंसर नंबर ये वाला राइट होता है एकिंचन वेरी गुड़ सभी का आंसर आना चीए भी कोई भी आंसर नहीं ऐसा नहीं अगरे आंसर ना दे कोई नंबर मेरे प्यारे बच्चो पीछे पीछे चलने वाला बताइए भई पीछे पीछे चलने वाला जो होता है वाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगा अनुचर अनुगामी अनुविरत्ति अनुगमनी है पीछे पीछे चलने वाला जो माली जी आपके पीछे पीछे चलने रहा है उसे क्या बोलेंगे बच्चो उसे बेटा देखो एक एक्जाम में अनू शर्वी माना गया है ठीक है लेकिन सबसे ज्यादा जो पेपर में बेटा मिलता है वो अनू गामी मिलता है इसलिए आप ए औ और भी दौनों ही याद रखना दौनों मेंसे जो भी मिल जाए उसे ही याद मेरा डाटा खतम होने वाला है सर जी अरे भाई क्या वात है तो बेटा दौनों को याद रख ले ना कोशन नंबर क्या 111 का और मद्वा के बीच की उंगली को कहते है क्या यह तो है कन वाली जैसे म कि का है कि यह मैंने अपना हाथ वना दिए तो प्लें इसे कहा जाता है अना मिका अनामिका बोला जाता है बेटा इसे अनामिका जिसके लिए d answer आपका right राइट हो जाएगा बेटा right very good नहीं भूलना मत याद रखना ओर उच्यन non-111 बेटा आपके सामने जिसकी आसा नहीं की ग़ी हो उसे क्या कहा जाता है जिसकी आसा ने की गई हो निराशा उपिक्षा असंभव या प्रत्यासित प्रत्यासित लिए जिसकी आसा ने की गई हो तो निराशा नहीं बटा उपिक्षा नहीं उपिक्षा तो किसी का अभिलना एक प्रकार से होती है न असंभव नहीं ए प्रत्यासित आंसर नंबर बी हो जाएगा आपका राइट आंसर नेपाल बॉर्डर से मेरे दोस्त बिलकुल राइट कोश्चन नंबर 113 जिसका निवार इवारौन नहीं हो सकता तो बेटा आपको यहाँ अंसर क्या मिलेगा देखकर बताईएं कि मतल nossa नहीं बच्चों जाकई निए भी निर्नीत यह को तो बिटा कभी आपको यह अवी मिल जाता यह निवार्ण एनिवार्ण ठीक है लेकिन हमें अंसर देना इन चारों में से तो हमारा अंसर होगा ऑप्सन नंबर डी अनिवार्य अनिवार्य बिटा याद रखना ऑप्सन नंबर डी ठीक है एनिवार्य ये नहीं मिलेगा एनिवार्य नहीं मिलेगा तो अनिवार्य आपको जरूर्य मिलेगा वे आपको ध्यान रखना है कोश्चन नंबर 114 बेटा जिसका कोई सत्रू ना हो उसे क्या कहते हैं बताइए अजानु बाहूं जिसकी बुझाए गुटने तक लंबी होती है उसे बोला जाता है बच्चो आजात सत्रू या एग्यात सत्रू या आजात पूर्व तो आजात पूर्व तो भोलेंगे नह एग्यात सत्रू का ज्यान ना हो वह होता है लेकिन बेटा ऑप्सन नंबर होगा हमारा बी वाला बिल्कुल राइट प्यारे बच्चे एजात सत्रू ठीक है हाँ ठीक है याद रहना पूश्य नंबर आपके सामने 115 आता है जिनका संबंद अध्यात्म से है के लिए एक सब्द क्या होगा मेरे प्यारे बच्चो अध्यात्मिक धार्मिक शास्त्रिय नैतिक बेटा जिनका संबंद नैतिक नियमों से होता है जिसका संबंद सास्त्रों से हो होता है जिसका संबन्द धर्म से होता है जिसका संबन्द आध्यात्म से होता है वो प्यारे बच्चे आपका आध्यात्मिक होता है याद रखना जिसका धर्म से होगा वो प्यारे बच्चे धार्मिक जिसका मेरे बच्चे सास्त्रों से होगा वो प्यारे बच्चे सास्त्रिय और जिसका बेटा नैतिक जीवन से संबंध होता है नैतिक नियमों से वो बेटा नैतिक होता है ठीक है ना याद रखना आंसर नंबर ए आपको याद रखना है वेरी गुड उश्यन नंबर मेरे प्यारे बच्चो 116 दोपहर के बाद का दिन आपको पता है दिन में चार पहर होते हैं है ना हाँ तो बेटा सबसे पहले जो बारा वज़े होता है बारा वज़े की समय होता है बेटा आपका अपराहन एससे पहले होता है बेटा पूर्वाहन और फिर होता है बेटा दुपहर का पूछा है इसने हमसे वो जाता है बेटा मध्याहन तो आंसन नंबर बेटा जो होता है हमारा वो होता है नहीं सौरी ये गलत पूर्वान होता है मध्याथन भीच में अपराहन दो पहर के बाद का दो पहर के बाद का यह नहीं यह होता है और बेटा बेचा बलेंखलो धिर गलत हो जा ग्यक्योंट तो बीच में होता है, जब बीच में सूर्य टीक टीक होता है, उसके बाद जब दिन डुलना होता है, वो अपराहान होता है, आख वें, यह अन तो इवाला अंसर राहित है, आपका option number B वाला, C नहीं पेटा, ठीक है बई, Bible BT, वें राहित आंसर होगा, this isамен का concern को कि क्या होता है ट्रिकस्ट एक इशान कौन कॉछ जाता है इसान कॉन सी दिसा यह थार प्षा होती है यह होति है यह फूक्य उत्तर होई पूरब पश्चिम यह होती है दक्ष्र तो इशान काण आपको पता है आगने पूछे तो बेटा आपको याद रखना यह होता है मेरे बच्चे वाइनका पूछे यह पूछे तो आपका यह वह थैंक यह पूछे तो आपको यह आपको ध्हां रखने है सभी समध्यों को छोड़ देने वाला नहीं वह तो क्या व्यक्ति तो किसी से बात नहीं करता लेकिन इसके होगा तथा कथित निम्न जाती में जनम लेने वाला व्यक्ति बेटा अंतियज कहलाता है याद रखना तो आंसर दी लॉग करना मेरे प्यारे बच्चों बाकी आंसर आपके गलत हो जाएंगे और उखाबाद से यूपी पुलिस के लिए किलास ठीक है बताओ मेटा यदि यूपी पूछा जाता है तो बिल्कु सही है लेकिन जो और तुम्हारा दिल की बात है कि लो अगले question का answer देंगे जल्दी ज़र चलो इशान कों उत्तर पूरव के बीच का पूरव और दक्षिन के बीच का होता आगने फिर दक्षिन और पश्चिन के बीच की होती है निरत्रे दिशा ठीके ना और वाइवे होता है उत्तर और पश्चिन के बीच में याद रखो या पर पंजाब से हूं सर बहुत बढ़िया वासी तो वेटा जिसे मापा नहीं जा सकता उसकी माप नहीं कि यह हुता है या प्यारे बच्चों उसे बेटा एपरी में कहा जाता है याद रखना एंस तर लगाना ध्यान रखना वेरी गुड जो कभी बूढ़ा ना हो जिसे बुढ़ापा नहीं आता है यार हमेशा एक जैसा ही दिखेगा ठीक है जैसे हमारे मास्टर जी वह हमेशा ऐसे रहेंगे उनका स्री रहें तो अमर बेटा जो कभी ना मरें कभी ने मरें मैं सधाबहर जो हमेशा एक रहें हमेशा एक जैसा रहने वाला हमेशा एक जैसा रहने उनके दूर च लू jobbar दहा है तो हमारा वास्था होती है दाराज चौ10 वर्सके श्की तो वि'reध्ड थ्यूर से चोड़ा वर्सका उती है वह सा होती जो ड़क रच पार cr charge और आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल ठीक है किलास को देखकर एक ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैं इस परियों की दुनिया से उतराया हूं आपको देखने के लिए जैसा कि 29,690 किलास में बच्चे हैं और 29,573 लाइक बने हुए है तो मेरे दोस्तों इसके लिए मैं तुम्हारा दिल से शुक्र गुजार हूं लव यू मेरे प्यारे बच्चों चलते हैं आगे चलेगा जहेंद वही सभी को आईएगा जिस दिन आप वर्दी पहन कर मिलेंग पहलता नियम के अनुकूल है एक नियम के विरुद्ध है मली को गलतकारी है तो कानुन के विरुद्ध तो हो गाई वह ठीके बटा गुरू जी 113 को देखेगा बटा 113 को देख लूँगा अभी रूख जले तुझे मेरे प्यारे बच्चे मैं तुझे निरास नहीं गाई मेरे बच्चे जिसका निवारं ना हो सके ना मेरे भाई उसे आ तो ziki Vis की जोड़ा नहीं है घलत मेरे राजा मेरे भाई नहीं यह गलत मेरे चोटी डावठ पेटा किलिएर होने अश्याविए अभी है न पेपर से पहले पहले कब जो कानून के विरुद्ध हो कानून के जाता है है वेदानिक तो उसे कहते हैं जो कानून के अनुसार है, जो कानून के अनुसार है, कानून माली जी, तुमें पता हैं, हम 18 वर्ष से पहले भरती नहीं देख सकते, और आपने वमर कम कराके यदी भरती देख ली, तो बेटा, आपने क्या कर दिया? अव्यद कारिये किया, और अपने अपने अपनी एज पर भरती देखी है आपने ना कम कराई ना ज्यादा कराई तो आपने वेदानिक नियमो के नुशार पिंड़ानिक जो संविधान कहता है उसके नुसार कारिय किया है ठीके मेरे प्यारे बच्चों तो आपका आंसर बेटा यह तो सम्विधान के अनुसार है, नियम के अनुसार है, कानून के अनुसार है यह, कानून के अनुसार है भचो, ठीके बेटा, निरुद नहीं, गलत नहीं, तो answer number D को लगाईएगा, question number 1 to 1, 121, आदी से अंत तक को क्या कहा जाता है, आदी से अंतक को, अंतिम कहा जाता है, दिगंत कहा जाता है, आदी कहा जाता है, आदो पांत कहा जाता है, आदी से अंतक, आदी का मतलब है सुरू, ठीक है, तो मेरे बच्चे उसे आदो पांत कहते हैं, मेरे प्यारे बच्चो, option number A वाला right होता है बेटा, उसको आदी नहीं क एक दम यार जोस के साथ रहना चाहिए आपके अंदर में वो तेज देखना चाहता हूं आपके चेहरे पे सत्या प्रकास बेटा कोश्चन क्यों गिनने यार जिंदगी मिली है एक बार जीना है कितने कोश्चन हो ब्यार बेगुशुराय से नमस्कार भाई जिस पर आकर्मन कि आतमिया जो वार किया गया प्रकार णोंड करोथा है मिलकुल आत्म घाती जैश्ञाम ञाल छहां प्रतित आपने या ये एक कि यह वेटा आपका लेड़ एक राइत आंसे जिस पर आकर्मन किया गया ज़िए师ali दी लगाना और कोई मत लगाना ठीक है वेरी गुड हाँ कोश्चन नमर बच्चे आपके सामने 123 सब लोग बताएंगे यह कहता है प्रत्वी गिरहो तारो आदी का इस्थान वाक्यान्स के लिए उचित सब्द क्या होगा प्रत्वी गिरहे तारे जहां पर मिलते हैं जिए रहते हैं उसे क्या बोलते हैं मेरे बच्चों से समुद्र कहते हैं समुद्र कहते हैं समुद्र होना चाहिए यह समद्र लिखा हुआ है रमुद्र कहते हैं नहीं अंत्रिक्ष कहते हैं धर्ती कहते हैं विश्व कहते हैं बोलो शाषाराम की धर्ती से नमस्ते भाई मेरे प्यारे बच्चों उसे अंत्रिक्ष कहा जाता है अंत्रिक्ष भी आंसर याद रखना और जहां पर धर्ति और अकास मिलते हैं शुर्ण कंद एक एक नम्हें तो है आकास यह भी याद रहें यह तो है आपका आकास और यहां पर ढर्ति ती यह व्थ्चों आपकी धर्ति और यह जहां पर मिलते हैं उसे बेटा 36 बोला जाता है 36 इस कोश्चिन में बच्चा बड़ा डाउट फील करता है बड़ा वैसा महसूस करता है ध्यान लगना ठीक है 124 124 नमबर जिसे पिर्मान द्वारा सिद्ध ने किया जा सके उसके लिए एक सब्द क्या होगा कुछ मेरे प्यारे बच्चे एक पिर्मानित लगाएंगे जो आंसर पहले ही गलत कर दिया मैंने जारखंड की धर्ती से प्रणाम भई दोस्त ठीक है ए पिर्मानिक या ए पिर्मानित नहीं दोनों आंसर मैंने गलत कर दिये प्यारे बच्चे एक आंसर होता है सिर्फ आपका गुजरात बॉर्डर से नमस्ते भाई आपसन नमबर सी उसे बटा ए पिर्मे कहा जाता ए पिर्मे ठीक है मेरे प्यारे दोस्त जिसे प्रमान तुवारा सिद्ध नहीं किया जा सकता उसे ए पिर्मे कहते हैं मेरे प्यारे बच्चो याग रखिए गा कोशन नमबर भहिया 125 एक सो पचीस नमबर आपके सामने दिये गए वाक्या के लिए प्रियुक्त होने वाले सही विकल्प को चुनिए वह कवी जो ततकाल कवीता करने में कुशल हो दक्ष हो प्रिवीर हो उसे बेटा सू कवी कहते हैं सू कवी तो अच्छा कवी होता है महा कवी उसे बड़ा कवी कहते हैं राज कवी जो राज्य का कवी होता है वो बोलते हैं लेकिन बेटा उसे बोला जाता है जो ततकाल कवीता कर दे मैंने कोई बात बोली उस बात पर उसे पूरी कवीता लिग दी इस व्यक्ति ने उसे बेटा आशु कवी कहते हैं मेरे प्यारे बच्चो answer number D वाला लोग करना अच्छा कवी या बड़ा कवी या राज का कवी मत कहना ठीक है चले आगे question number 1 to 6 126 number है अवसर के अनुरूप बदल ंवाले को कहा जाता है बेटा क्या या था इस्थिति वादि आधश्वादि भावदि या आवशरवादि जैसे विध्झारती होता है जहां उसे अवसर देखता इस मीं सीश अच्छी रहेंगी वो बदल जाता है तो इसको इसे क्या बोल सकते हैं तो प्यारे बच्चे यह थाuchen थे नहीं जो इस्टिती इससे नहीं उसे अवशरवादी कहते हैं जो जबन बच्चों उसे अवशरवादी कहा जाता है या देना का तो ऑश All नंबर नेक्स्ट जिसे जीता ने जा सके मेरे प्यारे बच्चों बताईए जो बड़ी कठनाई से मिलता है उसे दुर्लब कहते है दुर्लब वस्तु है बड़ी मुश्किल से मिलती है अमर जो कभी न मरे अजेज इसे कोई न जीट सके ठीक है और दुर्गम जो जहां पहुं मुश्किल से पहुचा पहुचना जहां मुश्किल से पहुचा जा सके मुश्किल रास्ता कह दीजिए ठीक है बेटा अमर जुन्ना मरे ठीक है ओप्सन नमबर मेरे प्यारे बच्चों C वाला होता है राइट अजे जिसे कोई हराने वाला पैदा नहीं होता पुश्यन नमबर मेरे प्यारे बच्चे परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रियुक्त होने वाला सब्द क्या है परंपरा जो नियम के नुसार चली आ रही है बात मेरे दोस्तों उसे क्या कहेंगे यूपी की बलिया धर्ती से प्रणाम मेरे प्यारे बच्चो सब लोग बताई पिर्ति सुरूती व्याज सुस्तुती अनुलाम अनुशुरूती बताईए बच्चे तो बच्चो जो परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रियुक्त होने वाला सब्द प्यारे दोस्तों अनुशुरूती कहलाता है अनुशुरूती अनुशुरूती ठीक है भई उन्हें बेटा क्या कहते हैं अनुशुरूती अगला कोश्चन बच्चो आपके सामने खोज करने वाला क्या कहलाता है खोज करने वाला खोज करने वाला इस वाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगो जो किसी चीच की खोज करता है किसी चीच का अनुशंधान करता है ठीक ना बिलकुल अनुपम अनुवित या बेटा निवेशक पोज करने वाला बेटा उसे अनुपम कहते हैं अनुपम कहते हैं अनुवित कहते हैं आ बेटा निवेशक कहते हैं उसके लिए राइट आंसर होता है बच्चो अनुवेशक ठीक ना तो ए आंसर होता है आपका रा अनुशन करता है खोज करता है कि ऐसे है या कि अनुपम होता है सबसे अलग अनुपम्हेयार के जैसा ही नहीं को अलग है बिलकुल धित्य आंवीति नहीग मिलिक करने अपको लॉक करना या अशन नमबर 130 बहुत कम बरसात होने के लिए कौन सा सब्द पिर्योग किया जाता है अल्प वरष्टी, अती वरष्टी, अना वरष्टी या बेटा वरष्टी अब एक बात ध्यान रखना प्यारे बच्चों एक कोश्चन आता है हमेशा आप पढ़ते हैं कि अतीवरष्टी का विलॉम आपने अच्छे से पढ़ा होगा बहुत बार पहले भी अतीवरष्टी का विलॉम हम जानते हैं अनावरष्टी होता है अनावरष्टी जिसके लिए आपको एक बात और ध्यान होगी बेटा अतीवरष्टी का होता है ज्यादा वर्सा बहुत ज् उसे बेटा आती वरश्टी बोला जाता है ठीक है अब यहां हो गया अनावरश्टी अनावरश्टी उसे कहते हैं जब बिलकुल सूखा पड़ती है बिलकुल सूखा पड़ रहा है बिलकुल बरसात नहीं हो रही है तब अनावरश्टी होता है ठीक है तो बच्चों बहुत कम बसाथ होने के लिए एक सब्ध होता है आपका अल्प विरश्टी याद रखना गलत मत कर देना वन्ना गलत कर दें हम लोग कि सर सुना है कि दो साधी होती है लेकिन आज दो मेराथन एक साथ हो रही है अरे वह ठीक है चलते हैं जो हर समय दूसरो की बुराइभ कोजते हो उससे क्या कहेंगगे पटा जो हर समय दूसरे में बुराइभ देखता है द workflows एक अपने से बुरा बताने की कुशिज करता है लोगों की नजर में उस वेक्ति को क्या बोला जाता है मेरे दोस्तों बताईए पर निंदक सर्वनिंदक दूसरे के विलॉम हो गए चिंदरान वेशी या आलो चक इदा मजे में किलास लीजिए मजे में पढ़ते रहे कोई जवर्दस्ती नहीं है बिटा प्यार से आंसर दीजिए बहुत अच्छे से जो हर समय दूसरे की बुराईया करता है बिहार जिले से नमस्ते भाई बेटा उसे चिंदरान वेशी कहा जाता है या बोलते है उसे चिंदरान वेशी और बेटा वर्तनी भी पूछली जाती है यह वर्तनी भी याद रखना कभी वर्तनी गलत हो जाती है बहुत जादा जो तुमने का एक पंक्ति तुम्हारे नाम की कितनी अच्छी पंक्ति आई हैं सब लोग हाला कि आपको दीख भी रही है कि पहले इने पढ़ेंगे इसमें क्या कहा गया है कि यह कहता है अपना घर छोड़कर अपना घर छोड़कर सरद को अपना ठिकाना बना लिया अपना घर छोड़कर सरद को अपना ठिकाना बना लिया जान हतेली पर रख रखकर जान हतेली पर रखकर देश की हिफाज़त को अपना धरम बना लिया तो बेटा जिस चीज की आप तैयारी कर रहे हैं ये देश की हिफाज़त के लिए कर रहे हैं घर छोड़ कर जाएंगे मा भी परिशान होगी पिता जी भी नर्वस होंगे लेकिन आपको जाना पड़ेगा क्योंकि आपने कसम खाली वर्दी पहनने की तो मेरे दोस्तों वह पल भी आएगा जो मा की आखें नम हो जाएंगी पिता जी नर्वस हो जाएंगे वह आप से कहतों कुछ नहीं पाएंगे लेकिन आप भी पसीच जाएंगे तो मेरे दोस्तों जब हमने कसम खाही लिया है कि हम वतन के लिए मरेंगे तो सूचना ही क्या चलते हैं अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मुहावर पढ़ेंगे एक बात आपको बेसिक सी बताता हूं यह किलास के लिए अंतिम किलास चल रही है यह तो रामबाण होना चाहिए यह चीज रामबाण की तरह ही बताऊंगा जो बच्चे देखो सुनो बहुत छोटी सी बात है लेकिन प्रिक्षा के लिए बहुत इंपोर्टेंट है जब आपको किसी मुहावरे के अंत में ना प्रत्य मिले तो बेटा जान जाना की वो लोकोक्ती नहीं है वो आपका मुहावरा है बहुत अच्छी बात बता रहा हूं ध्यान रखना बाबू राओ गनपत मैं आप से गुस्सा हूं सर जी आप मेरा कमेंट नहीं पढ़ रहे हैं दिखा न भाई या इस बच्चे कमेंट दिखा गुरू जी कुछ खालो हाँ बेटा चाय मंगाई है चाय प्योंगा बस खाना नहीं खा पाऊंगा समय नहीं मिल पाएगा है ना क कोक्ति बेटा वो होती है जैसी बोली जाएगी वैसा ही अपना अर्थ देती है लोग कोक्ति को प्यारे बच्चे कहावत कहा जाता है कहावत कहा जाता है यह बेटा हिंदी का सब्द होता है हिंदी का और यह जो होता ही अर्भी का सब्द होता है मुहावर यह याद रखना ह जैसी बोली जाती है वैसा ही अपना अर्थ देती है वैसा इसका अर्थ है जैसी बोली वैसा अर्थ इसमें कभी कोई परिवर्तन नहीं होता लेकिन मुहावरे में क्या होता है एक मुहावरे के एक से ज़्यादा अर्थ मिल जाते हैं बच्चा सोचता है सर जी किताम में तो य प्रश्में नहीं दिया हुआ तो बेटा मुहावरे के एक से अनेक अर्थ निकल सकते हैं लेकिन लोकुक्ति का कभी भी एक से अनेक अर्थ नहीं निकलता जो बेटा बोली जाएगी वैसा ही अपना अर्थ देगी ठीक है याद रहेंगे गुरू जी कुल कितने पिरसन है पढ़ते रहो पढ़ते रहो जब तक पेपर नहीं होता तब तक हम बहुत सारी किलासे पढ़ लेंगे अरे पर फाड़ना है यार पहले के समय को अपरहन कहते हैं याद रखेगा अकल पर पथर पढ़ना मुहावरेकार्थ क्या होता है मूर्ग बन जाना अपमान जनक बात क पहना या बेटा भ्रष्ट होना या बेफिक्र होना चैन की नीन्स होना तब लोग बताईए तोड़ा सब पूल दी दीजी बच्चों को जाय किस किस को पीनी है बेटा एक बार आ जाईए आप लोग जल्दी से कि कि अग्यों कि अकल पर पत्थर बढ़ना मूर्ख बन जाना नहीं बचे मूर्ख बनना तो अपने मतलब से बनता है कभी नहीं बनता अपमान जनक बात कहना वह तो बेटा ऐसा होता कड़वे वचन बोलना दूसरी को थिस पहुंचाना ठीक है बुद्धी ब्रष्ट होना य पत्थर पढ़ गए थे जब यह कोश्चन तुझे आता था तुन्हें गलत क्यों किया भाई बोलते है ना तो याद रखो बुद्धी ब्रष्ट होना बेफिक्र होना तो बेटा वह होता है अराम की जिन्दगी गुजारना टेंसन ना होना पोश्चन नंबर 133 अंगुठा दिखाना मोहावरेक आर्थ क्या है बेटा कि स्तेहमत होना नहीं कभी नहीं हो सकता धोका देना जीत जाना उत्तरीन होना ना तो बेटा उत्तरीन होना होता है अंगुठा दिखाना होता है किसी को धोका देना मान लीजिए आपने मुझसे क अब मैंने फॉन किया आपने फॉन नहीं उठाया अरे भाइया मैं तो यह रात हो गई खड़ा हूं आपके घर के बाहर आप गेटी नहीं खोल ले तो आपने अंगठा दिखा दिया मुझे धोका दिया मुझे खाना भी नहीं खिलाया है वह होता है दोकर देना आपका दोस्त आपको ले गया कहीं और बोला कि मैं अभी आ रहा हूं तो महीं खड़े रहे वह पता नहीं भग्या कहा हूं कोशिन नमर बेटा 134 अपने मुझ मिया मिठ्थू बनना जो वेक्ति ऐसे होते हैं अपनी बात अपने मुझ से बोलते हैं अपनी बात को बहुत उपर तक बोलते रहते हैं अपने मुझ मिया मिठ्थू बनते रहते हैं अपनी प्रसंसा स्वेम करते रहते हैं तो बेटा उस ठीक है लेकिन बेटा ऑप्सन नंबर जो ए वाला है यह आपका राइट आंसर होता है अपने प्रसंसा स्वयम करना अंडे का सहजादा इसका आर्थ देंगे इसका अंसर बताई तरे में एक घुट चाय पीता हूं बस जलती सब लोग बताईए पता है अंडे का सहजादा कमजोर व्यक्ति नहीं चालाग व्यक्ति नहीं अनुभवी व्यक्ति आनुभव हीन व्यक्ति तो भही अंडे पर जो सहजादा बनकर बैठ रहा है उसको यह नहीं पता अरे अंडा टूट गया तू सारा गंदा हो जाएगा यहां गिर जाएगा नी तो बेटा डी आंसर हो जाएगा अनुभव हीन व्यक्ति होता है हूँ ठीक है वेरी गुड को से नंबर 136 इद का चांद होना यह से आपका कोई दोस्त है वह आप से बहुत दिन बाद मिला तो आप कहेंगे यार तो तो इद का चांद हो गया भाई दो साल में मिला है कहां था बहुत दिनों के बाद देना यह जेखा है शहेइक गहना प्रद् unveil ऐसे बहुत दिनों बाद दिखना मैं कुछ बच्चे बी की तर जाएंगे जो गलत करा देगा आपका आपका अंसर है खीर वाले चौदरी साब प्रधान जी बिलकुल भई भी बिल्कुल ठीक है बेटा चलिए कोश्चन बताओ जल्दी से बहुत दिनों बात दिखाना यह तो बेटा सैमी आंसर इद का चांद होना यह तो कोश्चन बहिए रिपीट है कि बोले कोश्चन का वो बदल गया तरीका मुहावरेकार्थ लिखिये कौन सा है उल्टी गंगा बहना बेटा क्या है उल्टी गंगा बहना गंगा के साथ बहना गंगा के विपरीत दिशा में जाना विपरीत काम करना अनुकूल काम करना अनुकूल तो गंगा की दिशा हो गई यह क्या रहा है उल्टी गंगा तो कद़ेश्य पकाना मुहावर्यकर्थ बताओ यहाए बोजन बनाना नहीं ज़ेशन दाल मिलाकर बनाना किसी सढगी तयारी करना किसी के लिए खाना तो तुम जानते हो ऑगा जब हम दो लोग आपस में काना फुसी करते रहते किसी सडीयंतर की तैयारी करते रहते तो उसको बोला जाता है वह जो होता है नौर्मिलाइजेसन उसका फायदा मिलता है पूछ्ड की inom मिलता है उसके बाथ प्यारी पहुषक्यावतिया सेलेक्ट जाना और मेरे प्यारे बच्चे यहalu 21 में पूछा गया था और इसको पेपर में पिछली बार मीप्छा गया था है प्यारे बच्चे इस question का answer होता है दया ने रह जाना बिल्कुल खून सफेद हो जाना जराबी अंदर कोई अपने पन का भावी ना रहना बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चे दया ने रहना आश्चरीय चकित मत कर देना आश्रज में रहना नहीं होगा आंसर नंबर दी वाला होगा मेरे प्यारे दोस्त दयान ने रह जाना किलियर गागर में सागर भरना बेटा सब लोग बताईए इस कुश्चन का पिछली बार भी पूछा गया है पेपर 2023 स्सी जीडी ने भी पूछा था ठीक है ना 2023 में जीडी ने पूछा है बेटा स्सी ने स सब लोग बताईए इस सागर बंना मुहावरे कार्थ क्या होता है कि सभी प्यारे बाइब बताएंगे कम बोलना बहुत बोलना थोड़े में बहुत कहना या दोहे की रचना करना जी बोलो अ सबभांए तो बिटा तुम्हें गागर में सागर का मतलता होता है घड़ा गड़ा समझते मिट्टी का गड़ा जो होता है बेटा मिट्टी का जो गड़ा होता है प्यारे बच्चे मिट्टी का गड़ा मिट्टी का गड़ा देखा है कितना सा होता है और उसमें पूरा सागर समुद्र भरना तो कितनी बड़ी बात हो गई तो मेरे प्यारे बच्चे थोड़े में बहुत कहना ठीक है? किलियर कर दोगे? वेरी गुड गुरू जी मेरा बीस को एक्जाम है बहुत बढ़ी अबात है ये तो बीस को ये दे देगा बेटा फर्स्ट टेम शुट जाएगा फिर देखर के चलिए अगले कोश्चन का अंसर है चोर की डाड़ी में तिनका चोर की डाड़ी में तिनका पता है ये बिच्चे अपरादी की अपनी डाड़ी खुझलाना अपरादी का संका ग्रस्त रहना अपरादी की पहचान हो जाना अपरादी का अपनी पहचान छिपाना तो तुम्हें एक बात पता है जो चौर होता है ना वो संका ग्रस्त रहता है कोई मुझे सकना कर ले मैं कहीं पकड़ में ना आ जाओं मुझे कोई पहचान ना ले कि मैंने किया एक कारी है का मसते हैं आप लोगने बात तो प्यारे बच्चे उसे बोला जाता है चोर की डाड़ी में तिनका अपरादी का संका ग्रस्त रहना वो चुप रहेगा तेगी सोचता रहेगा कोई मुझे सकना कर ले वो खुद ही खुद परिशान होता रहेगा अंदर-अंदर तो याद रखना बेटा ऑप्शन नंबर 20 बात का अच्छे से राइट यह पत्ते आ रहे हैं पत्ते फिर टूट डाल डाल में पात-पात तू मुझे से तेज में ऊज्वारा घकत्रा अग्रंना नहीं डाई-पर चड़कर खिलना नहीं चाला की का जवाब चाला की से देना तू तो हुश्यार बनी रहा है तुससे जाड़ा ऑसस्यार हु़ हूं सोचना अनोका काम करना अनोका काम करना विपरीत काम करना काम निकलने के बाद सोचना आराम से विचार करना अरे यार पानी पी लिया तुम कहीं गए हो पानी पिया और यह पानी पीगर करें आप किस जाती से हैं काम निकलने के बाद काम निकलने के बाद सोचना आंसर नंबर सी वाला लोक करना मेरे बच्चो विप्रीत काम नहीं कानों का काम नहीं आराम से विचाह करना नहीं कि अ है कि कोशियन नमबर 145 फूक फूक कर कदम रखना बताए बच्चो धीरे धीरे चलना दर कर कदम रखना फूक मारते हुए पैर रखना सोच विचार कर काम करना फूक फूक कर कदम रखना कि भाई कहीं कोई गलती नहों जाए ठीक है प्रॉम उडिशा बेटे दोस्ट नमस्ते फूक फूक कर कदम रखने का मतलब होता है दीरे दीरे चलना नहीं होता दर कर कदम रखना नहीं कहेंगे सोच विचार करना तब किसी कार्य को करना है ना प्यारे बच्चे सोच विचार कर काम करना जिसके लिए आंसर होता है ठीक है ना पेटा पिर्थम दिन एक्जाम हार्ड होता है नहीं ऐसी कोई बात नहीं है आया एक्जाम हारडर आसान नहीं होता यह बांज किया जाने पिरसव की पीड़ा दूसरों का दुख दर्द नहीं समझना शाहनु भूती नहीं दिखाना संतान हीन होना या जिस पर बीटती है वही जानता है तो कहते हैं ना मेरे प्यारे बच्चे बांज किया जाने पिरसव को महीला को बच्चे डिलीवरी मेरे बच्चों आपका यहां यहा भी हो जाएंग यह व्रन्वाला गलत लग जाएगा एक बहुत बड़ा मैं बहुत बड़ा नंबर होता एक नंबर है ना पेपर में क्योंकि मेरे दोस्त एक नंबर से नौकरी उपर नीचे हो जाती है एक नंबर कम करते ही ददस बीस भी सजार बच्चे उपर चले आते हैं मुठी गरम करना ये तो सब बता दोगे लेकि तुम्हारे जीवन में मुठी गरम करने का अप्शन देना मुठी गरम करना कर चांदी का शूता मारना फिर रिष्वत देना होता है याद रखना रखना कभी वह मिल जाए आपको सब्पजितना प्छानव मतलब भो मेरे प्यारे बच्चे रिष्वत देना ही होता है है ना याद रखना तब जिबाग दिखाना ये आंसर बताओ चलो तब जिबाग दिखाना जो व्यक्ति तुमारा अपना बनेगा अरे भाई ते लिए तो जान दे देंगे आधी राध तू कहतो देना एक बार है न जब मौका पड़ता है तो कहते मैं क्यों मैं पागल हूं क्या तू मर रहा है मर यह से कहते हैं तो इसे कहते हैं अच्छी बाते कहकर भेक आ än अपना काम निकल वाने थे आमसे लिए तो बता दो आ eu मुहावरे का उप्युक दर्थ क्या है सैतान की आथ अतियंत धूर्त व्यक्ति बहुत लंबी वस्तू अतियंत नगर्ने वस्तू या लाब दायक वस्तू बोलो बेटा बताएंगे बच्चे तो बेटा बहुत लंबी जो वस्तू होती है उसे सेतान की आत कहा जाता है क्योंकि सेतान की आत होती है बहुत लंबी वस्तू होती है ना बिल्कुल तो प्यारे बच्चो आंसा नंबर B वाला आपका राइट होता है राइट B वाला ठीक है बई अंदी पीसे कुत्ता खाए लोकोक्ती का आर्थ क्या होगा बेटा बताओ अंदी पीसे कुत्ता खाए हानी ही हानी नहीं बई अंदी पीसारी पीसने में लग रही है और वो पीसने के भार निकाल रही आता और कुत्ते पीछे से लगे हुए और खा रहे है ठीक है तो अंडी पीसे कुटता खाय, लोकोख ती कार्थ क्या होता ऐयोग्य सासक के कारण कुपर्शासन। ठेल हैं लाभ कम हानी ज्यादा मालिक से दुश्मनी करना। तो तो गलत, गलत ऐस्षा करण भूलंबर B वाल वाला साी होता है, आपका कि एयोग्य सासक के कारण कूपरशाशन सासक जब मजबूत नहीं होगा एयोग्य होगा योग्यता उसके अंदर नहीं होगी तो सासन जो होगा बेटा वो गलत होगा गंदा होगा वो करी नहीं पाएगा धील बढ़तेगा हमेशा तो प्यारे बच्चों भी आंसर आगे आता है कोशन नमर 151 एक पंथ दो काज लोकुक्ति कार्थ बता दो बेटा क्या होता है एक पंथ दो काज लाब ही लाब होना एक काम से चार लाब होना एक ही काम से दो लाब होना एक पंथ दो काज का मतलब कारणी है ठीक है तो बेटा एक काज होना लाब ही लाब होन नहीं बिटा नमबर डी वाला लोग करिएगा डी वाला एक काम से दो लाब होना ठीक है जैसे कहते हैं आम क्या गुठली ओके नाम दो है रलाब आम भी खा लिए और गुठली भी बेच लिए उनका भी पैसा बन गया चमडी जाए पर दमडी ना जाए चमडी जाए पर दमडी ना जाए हमारा एक एक आंग लेकर पैसा जो हमारे पास है उसमें से wonder ना खर्च हो जाए तो उसको क्या कहते हैं सब लोग बता यह सो लोक कुए करीब हो ना नहीं बच्चो बहुत सहंस्तिल हो ना नहीं बहुत है तन पे कपड़ा ना हो लेकिन पैसा दा खर्च हो जाए एक चवन ने तो बेटा वो होता है बहुत कंजूस व्यक्ति आंसर नमबर सी वाला पुशन नमबर मेरे प्यारे बच्चे एक सुतरे पन चोटी का पसीना एडी तक आना चोटी का पसीना एडी तक आना इस कहावत का अर्थ क्या है बेटा बताओ पिर्ती दीन सोरी कुदना पिर्ती दीन कसरत करना कड़ी परिश्रम करना सब बच्चे बताईए राइट आंसर क्या होगा बताओ बेटा तो चोटी चोटी होती है सर पे हैंना एक कमेंट नीचे रोके में दर देखा दो इस टो वीटा कड़ाश्यम करना अधिक मेस बहुत अधिक महन दरहना होता है इसका राइट एसका हाँ ओर है मोगडि अपने हाथ पगड़ी का मतल़ होता हाँ इसका इसत इसकी में कहा गया है तो इस अपनी पगड़ी अपने हाथ लोकोक्ती का सही अर्थ क्या होगा अपना सम्मान बचाना अपने हाथ में होता है अपनी पगड़ी श्वैम शंभालना अपनी पगड़ी श्वैम पहनना या पगड़ी को हाथ में सुरक्षित रखना तो बच्चो कहते हैं अपनी इजट अपने हाथ वह वाली बात है यह जदी किसी से आप गल्ट बोलोगे तो वह सामने वाला तुम्हारी इज़त नहीं करेगा वह भी तुमको गलत बोलेगा तो इज़त से बुलवाईए ठीक है मेरे प्यारे बच्चों तो कहते है अच्छा बोलोगे तो इज़त फिरी मिलेगी बस में लिख प्रश्चन नमबर 155 आपके सामने आ बैल मुझे मार हां सवरी हां यह है आव बैल मुझे मार तो बताओ बैल को जान बूझ कर मारना बैल को मारने के लिए आमंतरित करना उसे दावत दोगे क्या गलत जान बूझ कर आफत मोल लेना ठीक है तो प्यारे बच्चे जान बूझ कर आफत मोल लेना होता है आब एल मुझे मार ठीक है ना चलिए प्यारे बच्ची आंसर आपका राइट हो जाएगा कोशन नमबर 156 पहार तूट पढ़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या है पहार तूट पढ़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा बच्चो बताईए बेटा व्यक्ति का बड़ी विपत्ती में पढ़ जाना पहार के नीचे दब जाना अपने को ऐसमर्थ मानना या पत्थर से परवत से पत्थर का गिराना तो तुम्हें पता है पहार तूट पढ़ना कब होता जमान लीजी आप किसी आफ़त में फसे हुए हैं और आप पर कोई विपत्ती और ज्यादा आ पड़ी तो आप कहेंगे यार बड़ी आफ़त में फस गया भाईया क्या करूं मुझ पर तो कहें तूट गया पहार जाना आंसा नंबर एवाला आपका राइट हो जाएगा ठीक है कि आप चले वेटा पानी पीते रहे ना भाई सब लोग जहर का घूंट पीना पानी पीते रहे ना सब लोग कहना मैं तो पी रहा हूं आप भी पी लेना ठीक है गलत कारिय करना भूल से विश पी लेना एश है इस्तिती को भी सह लेना या कठीन काम करना जहर का घूंट पीने का मतलब होता है मान लीजिए कोई ऐसी परिस्तिती आ जाती है व्यक्ति के जीवन में कि हम उसे सहन नहीं कर सकते लेकिन मजबूरी हमारे सामने ऐसी होती है कि फिर भी हमें सहन करना पड़ता है फिर भी उस परिस्तिती से हमें गुजरना पड़ता है चाहे क्यों हमारे मान सम्मान को ठेसना पहुच रही हो तो मेरे दोस्त आप्सन नंबर सी वाला है राइट होता है बाकी सभी गलत आंसर होते है ठीक है ना? ध्यान रखना Quesion No. 158 इस किर्मान्क में मुहावरे का सही अर्थ नहीं है गीतवाना, प्रसंसा करना, चीटी की चाल, बहुत दे में चलना चक्के छुडाना, हालत खराब होना बही छुडाना तो मतलब दूसरे का होता है या खुद के लिए कि कहा जा रहा है यह बात खराब होना यहां पर होना नहों करके हापर होना चाहिए हालत खराब करना भाई हम माल लीजिए भारत ने पाकिस्तान के चक्के छुड़ा दिये तो उनकी हालत खराब कर दी न बोलो मेरे प्यारे बच्चों घर में गंगा बहाना सुवीधा करना बिल्कु सही है आंसर नमबर बेटा बी सुरी सी वाला ही लॉक किया जाए स्थी वाले में ही सही तूरूटी सही गलती है अर्थ नहीं है ठीक है कोश्य नमबर 159 169 यह कहता है अपना हाथ जगन नात लोकोगती का सही अर्थ क्या होता है सर जी 140 गलत है अच्छा प्रकास मेटा पहले हम इसको देख चले 169 करनेगा 140 को चेक करूंगा क्या गलत है उसमें है ना उदर 19 हार गए हां बेटा अपना हाथ जगन नात इस्वर के साक्षात दर्सन करना अरे नहीं वहिया इस्वर के समक्षात फैलाना नहीं अपना काम स्व छोड़ दिया तो वो मेरे प्यारे बच्चे समय से करके नहीं देगा तो बेटा अपना काम श्वेम द्वारा ही संपन करना उचित होता है अपने हाथ से इस्वर की मूर्ती देखना नहीं को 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 श्यन नंबर 160 को को कि के अ कि अद्जल गगरी छलकत जाए लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है कि दूसरे के सामने ज्यादा बोलने वाला अलपग्य व्यक्ति कम घ्यान की दिंग ज्यादा हाकता है अत्यदी ज्यानी होना घड़े से जल को गिराना तो बेटा राइट अंसर होता है जिस व्यक्ति को कम घ्यान होता है वो बड़ी-बड़ी डिंग हाकेगा अपनी बात करती शोक्ति करेगा जमीन से उठाकर सर पर ले जाएगा तो उसे बोला जाता है बेटा अधजल गगरी छलकत जाए कम ग्यानी व्यक्ति जादा बोलते हैं जादा ड्रामा करते हैं जो ग्यानी होते हैं वो चुप रहते हैं अरस्तु की एक बात है मैं आपको सुनाता हूँ अरस्तु ने कहा था कि जितना व्यक्ति महान होगा उतना ही उदास दीखेगा याद रखना जो रखती ज्यादा दिखावा करेगा वह बेटा सही नहीं होता तो प्यारे बच्चे आपसन नंबर भी हमारा हैं राइट हो जाता है 140 नंबर वाले बच्चे का कोश्चन देख लेते हैं एक बार सभी लोग हैं न कि 140 नंबर को देख लीजिए भी क्या गलत है उसमें सभी का डाउट तो नहीं बन गया है क्या पता है ना इस बच्चे ने यदि कहा है तो कोई नहीं बिटा यह आंसर इसका राइट खून सफेद होना यह डाउट तेरा जिंदगी में के लिए नहीं होगा इसका अंसर यहीं है और पेपर में आया हुआ कोश्चन है और इसका अंसर पेपर ने यहीं माना है मेरे दोस्त तो इसमें मैं कुछ बढ़ी तरफ से बदल भी नहीं स फिर क्या होगा दोस्त फिर आपने आंसर यहीं मिल गए और गलत लगा दिया तो मैं बच्चों का सबका एक नंबर से दोसी नहीं बनना चाहता ठीक है चुलू भर पानी में डूबना मुहावरे का सही अर्थ क्या है नदी में डूब जाना क्या नदी बह रही है बही है और बोलो बिटा डाउट मत बनाईएगा देखो एक साथ के साथ किलियर करते चलिएगा न ने तो किलास लेट होती है फिर बच्चे नदी में डूब जाना नहीं होता लड़की यह लजज्जा उसको डूबोना नहीं बिटा नदी से चुली बपानी निकालना नहीं आंसर कुश्यन नमबर बेटा 162 तब पच्ची बताईए अपने पैरों कुलाडी मारना कथीन कार्य करना अपने नुक्सान स्वेम ही करना कुलाडी से पैरों को काट लेना गलत पैरों से एसंबब कार्य करना नहीं अपने नुक्सान स्वेम करना ही होता है अपने पेर कुलाडी मारना मन चंगा तो कटोती में गंगा लोकोक्ती का सही अर्थ बेटा बताईए क्या होगा मन चंगा तो कटोती में गंगा मन की पवित्रता ही सबसे बड़ी पवित्रता है कटोती में हात होना बहारी बातों पर ध्यान ने देना या बेटा भाई ये आडमरों में एविश्वास तो मेरे बच्चे कहते हैं यदि हम मन से जीते हुए है ना तो हमें दुनिया में कोई हराने वाला पैदा नहीं हो सकता यदि हमारा मन पवित्र है तो सबसे बड़ी पवित्रता हमारे पास है तो बेटा इसलिए इसको कहा गया है मन चंगा तो कटोती में गंगा ठीक है ना मेरे दोस्त याद रखना कोशन नंबर मेरे भाई 164 164 जिसका काम उसी को साजे दूसरा करे तो वेटा दिन्डा बाजे लोकोगति का सही अर्थ किस क्रम में है जिसका जो काम है वही उसे अच्छी तरह कर सकता है काम करने वाला ही शुशोभित होता है जिसको जो कारिय दिया जाए वही करें अच्छा काम सज़ता है तो मेरे बेटा answer number A वाला ही right होता है इसका very good जिसका काम वही करता है उसको सज़ता है वही जानता है उसके बारे में question number मेरे प्यारे बच्चो next खुसिया मनाना किस मुहावरे कार्थ है जब आपको नौकरी मिल जाएगी तो आप खुसिया मनाएंगे घर में दिये जलेंगे बेटा घी के दीपावली मनेगी तिया ना याद रखना तो मेरे बच्चे घूरे के दिन फिरना घी के दीपक जलाना घर में गंगा बहना उप्युक सभी खुसिया मनाना में बताई और यूए में एक आंसर कह legal दीपक जलाना भी आंसर होता है लेकिन किसी के दिन फिरना उसका खुसिया मनाना है है ना और घर में गंगा बहना उसका भी खुसिया मनाना है या net घर में खुशी आ भी तो इसके तरफ से उप्यूक सभी की तरफ भी आ सकते हैं लेकित सबसे उप्यूक तुजो विकल्प है ठीक है वह अंसर हमारा वी वाला राइट होता है गी के दीपक जलाना तर दिसा के बारे में अच्छे से बताएं बेटा देख ये होती है चार दिसा ये तो होता है पूरव ये होता है तुम्हारा पश्चिम ये होता है उत्तर और ये होता है बेटा दक्षिन तो पेरे प्यारे बच्चे इसके जो बीच में कौन बनता है कौन सी दिशा होती है वो इशान दिशा होती है इसे प्यारे दोस्त आगने कहते हैं ठीक है यह यह बेटा चारो अधिसा हो मैं याद रखने है ठीक है ध्यान दख लेना भई चलो तो बेटा B answer lock करिएगा कौन सा क्रम सही नहीं है बेटा बताईएगा गांट बांधना मुहावरा है बिल्कु सही बात है मैंने बताया था जिसके अंत में ना आता है वो मुहावरा होता है याद रखना ठीक है चुलू भर पानी में डूबना मुहावरा है बिल्कु सही है तूट की सकरवट बेपता है लोकोक्ति है दिस नहीं है लेकिन प्रेली को यह बात गलत यह बेंड़त को दिस уб día लिखा व्यक्तिय ज्यादा है ना तो इसको समझा रहा है नहीं बात बोल देते हैं ना उल्टी ये बास बरेली को मत्व कर मेरे दोस्त बांजा बोलते हैं ने बैरे बच्चों तो भाईया आंसर नंबर सी को याद रगी कोश्चन नंबर 167 डंका बजना मुहावरे का सही प्रियोकिस क्रम में हुआ है बताई करना जूट बोलना प्रतिष्ठित हो जाना सोर करना दंका बजाना कि बताओ बिटा दंका बजाना मुहावरे काड़ अब बताएं विटा सब बताएंगे कुछ बच्चे जा रहे होंगा सी की तरह प्रतिष्टित हो जाना वो खुद के लिए है लेकिन इसने बोला डंका बजाना बजाना खुद के लिए नहीं तो अपनी बात को बहुत ज्यादा किसी के बीच में दिया प्रेजा कर आप उस बात को रखते तो प्रचारित करना होता सब के कोई जानता नहीं है तो उस बात को सब के बीच में ले जाना फैलाना उसको प्रशारित करना ठीक है कि एक मेरा बच्चा कह रहा है कि और की में अंतर क्या होता यह सारी गिरामर तुझे अब समझ में नहीं आएंगी वैसे बताई देता हूं लेजिए की और की बटांगी जो की होता ना कहीं तरक कनने के लिए लगाया जाता है और यह बड़ी वाली की जब भी आती है उसके कोई स्थिलिंग सब दाता है याद रखना राम की मता कोशल्याति देख बटा ये वाली की कैसे आएगा राम की मता कोशल्याति तो बेटा जब ये बड़ी वाली की आती तो इसके बाद इस त्रिंग आता हमेशा के लिए बस ठीक है अब ये गिरामर इतनी बता पाऊंगा है एक मेरे दोस्त कौन सा क्रम सही नहीं है बताए होन हार बिरबान के होत चीक ने पात मुहावरा है क्या अकल के घोडे जौड़ाना ना प्रत्या गया ट्रीक बेटा सिंपल सी है याद रखना मुहावरा है सही बात है हतेली पर सर्सों नहीं उक्ती लोकों ती ये बेटा जहर दे विश्वास ना दे मेटा लोकोगती लेकिन लोकोगती है मुहावरा नहीं है इसका मतलब क्या होता है होन हार बिर्बान के होत चीकने पाथ तो यह कह रहा है यहां पर भीयारे कवी कि जब कोई बीज किसी भूमी में दबाया जाता है उगने के लिए तो जब वह अंक कितनी विरद्धी करेगा कितना विशाल होगा तो कहने का मतलब यह है जैसे कहते हैं पूत के पैर पालने में दिखना कितना जीवन में हमारा नाम करेगा तो यह बात यहां पर सही है बिरबान का मतलब है वो कच्छा बीज जो अंकुरित होकर उपर आता है ठीक है उसको बो हुश्यार बच्चा होगा जनम में नाम करेगा हमारा मेधावी द्रोपती का चीत्र बचीर बतादो बेटा क्या है बहुत पवित्र होना लज्जा हरन होना अत्य दिक्रूप होना यह ऐसी वस्तु जो समाप्थी नहों तो तुमने देखा था जब चीर हरन हो रहा था महा भार हो एसी वस्तु जो कभी समाप्थी नहों कि कहें ना कि कोश्या नंबर बेटा 170 कि ध्यान दो दिमाग लगाओ थोड़ा सा भावना उम्मद वहो कहां राजा भोज कहां गंगु तेली तो मेरे बच्चे राजा तो बहिया ऊपर बैठता है तेली तो बिचारा नीचे बैठे लोग हम से हमारा हमको जानेंगे हमें पहचानेंगे जवापकी जौर लग जाएगी आफ़ हिटता में जोब ताल का अंतर होना या वह built तूर की बात नहीं वेरी गुड़ कोश्यन नंबर आया मेरे भाई 171 171 चाती पर पत्थर रखना इसका अंसर बता दो बेटा कठोर हिर्दय विपत्ती में भी विछलित नहीं होना आफत कितनी आ जाए रण भूमी से नहीं जाओंगा विवस्त होने का मतलब भी नहीं बनता ह विपत्ती में भी विचलित नहीं होना कह दिया तो कह दिया अड़ गया इस बार नौकरी लेनी है तो लेनी है जिन लोगों मुझे तानिमारती उनको दिखाना है कि मैं भी कुछ हूँ ठीक है मेरे दोस्तों आइए हैं 172 नंबर पर आते हैं बता यह विटा गंगा गए गंगा दास जमना गए जमना दास का सटी करत है अच्छा तीर्थियात्री ये शश्वी व्यक्ति अवशर वादी व्यक्ति यह सभी तो बेटा अच्छा तीर थ्यात्री नहीं होता कहते हैं जिस व्यक्ति को जैसा अवसर मिले उसको वैसे ही मुड़ जाना चाहिए तो बेटा अवसर वादी व्यक्ति गंगा चलेगे गंगा दास और जमना चलेगे जमना दास ठीक है सबसे अलग इस्तिती किसी किस लोगों ठीका आर्थ है भाक के तीन पात तीन लोग से मत्रों न्यारी तू डाल डाल मैं पात पात या इन में से कोई नहीं सर्जी 171 का भी तो बेटा आउप्सन होता है आउप्सन नंबर भी तीन लोग से मत्रों न्यारी तीन लोग से मत्रों न्यारी सबसे अलग होना कुशन नंबर 174 एक नागिन अरूपंक लगाई लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है बताओ बेटा इक नागिन अरूपंक लगाई एक तो खुदी भाहिया वो नागिन है उसके अंदर जहर ई और उसे पंक और लग गए अब तो भाहिया नागिन महा नागिन बन गई भी या अब नहीं चोड़ेगी जिसको डस लिया वो गया तो नागीन के पंक लग जाना नहीं एक दोस्त के साथ दूसरा का जुड़ जाना बेटा अंसर नंबर भी ही लगाना बाकी मेरे प्यारे बच्चो गलत कर दोगे और लगाओगे तो कहते हैं एक तो कड़वा दूजा नीम चड़ा एक तो खुदी कड़वा था करेला कहते हैं एक तो करेला कड़वा दूजा नीम चड़ गया दूसरे मलब बुरे से बुरे का मिलकर और महा बुरे बनेगे भी या कोश्चन नंबर भच्चो एक सो पिछेतर अचूंदर के सिर में चमेली का तेल लोकुक्ती का सही अर्थ बताओ क्या होता है एयोग्य व्यक्ति द्वारा इस्तरिय वस्तू का उप्योग सौंदरिय प्रशादन को बढ़ावा देना किसी चीज का गलत इस्तेमाल करना इन मेंसे कोई नहीं तो बिटा कहते हैं एयोग्य व्यक्ति को व्यक्ति द्वारा इस्तरिय वस्तू का उप्योग अचूंदर के सिर में चमेली का तेल ए आंसर आपका राइट होता है मेरे प्यारे बहन भाईयो बिलकुल लॉक कर दीजी पोशन नमबर 176 सम्मान नष्ट करना अर्थ में कौन सा मुहावरा उचित है सम्मान नष्ट कर देना प्रतिष्ठा नष्ट कर देना है ना हमारे सम्मान को ठेस पहुचा देना नाक नीची करना, नाक उची करना, नाक टेड़ी करना, नाक में नकेल डालने का मलना समझते हैं, किसी को बस में कर लेना, वो मत कहने किसी को परिशान वाली बात, याद रखना, बेटा यहां सम्मान नश्ट करना होता है, नाक नीची करना, माली जी आप समाज में बहुत पर बेटा धूल उड़ाई गंदगी उड़ाई तो लोग कहेंगे रे भाई उसके सम्मान को नश्ट करना उनकी नाक नीची करना चाहते हो आप कोई नहीं कर सकता भाई वह ऐसे हैं ही नहीं व्यक्ति कि 117 नंबर आते अंगारे उगल्ला बेटा सब बता दो इसे तो चलो कि पताए बेटा कि पताए वचन कहना मुह में अंगारे निकलना जुआला मुगी फूट जाना आग का फैल जाना तो मेरे दोस्त आंसर होता है बेटा कठोर वचन कहना कि यह थे नहीं भाई यार क्यों अंगारे उबल रहा उसने थोड़ी गल्ती कर दी तुमने तो या उसे गुली मार दी यह ना भाई उसे थोड़ा थोड़ा सा करिया जो गया रहा है बच्चा सही ए लगाओ लगा दिय तुम क्या खा रहे हो सर जी बेटा मैं इस भाई ने वो नी होता है एक पकोडी मगा कर मेरे मुँमें वो चटनी में लगा के दिदी सजी एक तो खाली जी तुम्हें भी खिला हूं लो कि मुझ खोलो जल्दी से यह बेटा पकोडी खानी है कि कि आप खेनी खाते हो जीवन म तो और भूप पेट भरके रोटी नी घाई यार तुम खेनेगी बात कर रहे हो चलो ठंडा पढ़ना मुहावरे कार्थ क्या है तो विटा कहते है डिला पढ़ना ठीक है अरे ठंडे पढ़ रहे हैं अभी से कैसे जवान बनोगे यार तुम्हें देश की बौडर को समालना ह है मेरे प्यारे बच्चो थिक है कि अई सकता कभी नहीं हो प्याइव कोई साथी निया कि यह के बाइब मज़े का कोई साथी निये इस दुनिया में मज़ा तो मेरे भाई विशाल खुदी आता है मज़ा तो उस दिन आया जिस दिन वर्दी मिलेगी ते ना मज़ा जब तक नहीं आ अवशर का लाब उठाना विशाल मेटा अवशर का लाब उठाले मज़ा तो जीवन में आए गई आएगा हमेशा आएगा ठीक है नौकरी मिल गई तो बेटा जिंदगी में मज़ा सुरू और नौकरी नहीं मिली तो मज़ा खतम देख लेना ठीक है चलो हुत कर दोड़ाना से मिल दोड़ाना केवल कलपना करते रहना गदाल सी की आएग तरह बात करना त island छिंतन पर पड़ेना रहना गोड़े पर चड़ कर दोड़ना गलत गलत बनाट का का यह काय को कलपनिक बाते करते रहे ना कि नौकरी मिल जाएगी तो बेटा मम्मी पापा भी सोचते हैं रहे लड़के की साधी में गाड़ी लेंगे हैं ना व्यंग करना विद्वान का अपमान करना सौमम व्यक्ति प्रतारित करना यह मदूर बातों से लज्जित करना न उच्छ को लगजित करना किसी को किसी को बहुत ज्यादा सारी बाते कह देना और हस्ते हस्ते बोल देना ठीक है तो प्यारे बच्चे आंसर नमबर डी वाला होता है आपका राइट आंसर ठीक है ना बाकी बेटा एयोग्य विकल्ब है कोश्यन नमबर 182 मुझे बेवकूफ मस समझना मैं भी उल्टी गंगा बहाना जानता हूं मैं कच्ची गोलिया नहीं खेली है मैं दुखती रग पर हाथ रख सकता हूं या मैं भी दिन में तारे देख सकता हूं तो बेटा ऐसे थोड़ी कहता है कौन कहता है सी वे तैसी बात म मुझे बेवकूफ मस समझना मैंने कच्ची गोलिया नहीं खेली है मैंने भी बहुत सारी कितावे पड़ी है ठीक है ऐसे बोलते हैं यह ना बच्चो वही व्यक्ति बोलता है सब्दकों जिसके अंदर कॉन्फिडेंस होता है याद रखना नहीं बात तो को देखो जहां से म अल्टी गंगा बहाना जानता उल्टी गंगा कौन बहादेगा यार कोई दुनिया में पैदा हुआ है क्या भगी रख जिसके सर से निकली थी वो नहीं बहा पाया हमारी तो अखात क्या है ठीक है तो आंसर नंबर बी ही लॉक करिए गा वही राइट होगा कोशन नंबरerta किया जाने अद्रक्का स्वाग काहवत का बताद कि बहाद मालूम नहीं होता पागल व्यक्ति अच्छी वस्तु फ如果 क् Gemeändश्व रक में स्वानेंद्रिया और यह जिससे टेस्ट तो कहते हैं गुरुजी सही तो पढ़ा रहे तू पढ़ना नहीं चाहा रहा तो इंट्रेस्टी नहीं लगा रहा अपने में जब तक तो अपने अंदर यह भाव नहीं जगाएगा तक कैसे पढ़ पाएगा तो मेरे बच्चे उसका मतलब हो जाता है गुणहीन व्यक्ति अच तो बीमार के लिए अनार आवश्यक होता है अनार बहुत महंगे है काम में कैला होग यह थोड़ी चीज के चाहने वाले अधिक होता है आपका चीज़ एक है चाहने वाले उसके बहुत सारे गुरु जी नलब घहले याद रखना है ना सर जी, 120 आरहे हैं UP SC होगा या नहीं 120 आरहे हैं UP SC UP कैटा UP State से हो, SC कैटा गिरी से हो 120 नंबर आरहे हैं अच्छा, तो और मेहनत करो यार और मेहनत करो 好了 और मेहनत करो भाई गुरुजी मेरे दो फरवरी के हिंदी मिनिक मौक टेस्ट में बिटा देखो अब तुम बाते इतनी सारी बाते नहीं कर पाऊंगा मैं ठीक है ना कुमारी पूनन ताक क्या पर एक बार 101 कोश्चन को देखिएगा बिटा रुख जाओ पले 101 को देखते हैं वह बच्ची कह रही है तो एक बार उसका विपत्ती में वी विचलित ना होना पत्थर रखने का मामला समझते हैं चाती पर पत्थर रखना हमें सब कुछ पता होता है कठोर हिर्दय मतलगा देना बेटा कठोर हिर्दय की बात करीगी यहां तो सिवल यह चाती पर पत्थर रखने का मामला है तो यहां पर यह कह रहा मुहावरे में एक के अनेक अर्थ निकल जाते हैं तो हमें हमेशा ध्यान रखना है उसके लिए सटी कर्थ कौन सा है ठीक है वरी प्यारी बच्ची में इसका भी ही आंसर सही है वे पत्ती में भी विचलित ना होना चाती पर पत्थर रखना कठोर हिर्दय की वहां तो केवल ठोर बता दिया और तो कुछ नहीं कहा उसने है ना मिलकुल जाली तो आते हैं वेटा आगे चली वेटा वरतनी का मतलब क्या होता है बोलने का सही धंग बोलने का सही धंग बोलने का सही धंग जो होता है बेटा उसे वरतनी कहा जाता है ठीक है बोलने लिखने का जैसे एक बास समझो आप आप उत्तर प्रदेश में आओगे आपको अलग आवाज मिलेगी अलग भासा मिलेगी आप थोड़ा आगे चलोगे आपको अलग भासा मिलेगी जैसे जैसे आपका छित्र बदलता चला जाएगा वैसे वैसे ही मेरे प्यारे बच्चो आपका बोलने का धंग बदलता चला जा हुआ सही लिखा हुआ है ए लोकिक बिलकुश ही लिखा हुआ इंट इसमें फियारे बच्छें कंगाल में हमारा एक अनुष्रारdens yan कोशन नमबर 186 इस किर्मांक में शबी सुद्ध हैं बेटा बताओ बताईए प्यारे बच्ची तो देखो बेटा संतुष्ट सही है लेकिन अनिष्ट में क्या होता है अनिष्ट अनिष्ट में याद रखना आदाश होता है किर्टग्य देखो यह गलत लिखा हुआ है किर्ट प्रशाद यह गलत है विश्टो सही है प्रशाद में छोटा से होता है प्रशाद यह वेटा डी वाला बिल्कुल राइट आंसर है आपका वेरी गुड चलो आगे आंसर दीजिए आप लोग सर जी साथ को एक्जाम है आसिरवाद दीजिए बेटा मेरे फीचर टीचर जी ब पर में घबरा गए ना फिर बेटा के लिए नहीं हो ति फिर तो दिक्कत हो जाती है याद रखना ठीक है चलो अब शुब प्यारे बच्चे बताएंगे अभी शेक अभी शेक को सही वरतनी कौन सी है बोलिए प्यारे बच्चे ओ कोश्चन नंबर 187 अभी शेक वरतनी में कौन सी वरतनी सही है तो बेटा आपका अंसर कौन सा होता है यह आंसर होता है अभी शेक अभी शेक फिक्या ना बिलकुल इसी प्रकार आपको बहुत साइक त्योहार सब्द होता है बेटा त्योहार याद रखना एक बेटा इसी की तरह न्योच्छावर होता है न्योच्छावर जिक्याना बिलकुल चली तो ए आंसर आपका राइट हो जाएगा कोश्यर नमबर मेरे प्यारे बच्चों भोगोलिक अँप जिसमें बिटा आपको पता है आपका मूल सब्द है भुगोल जन एक प्रत्य लग जाता है यह वाला ऊंच्छा आउंच्छाएगा तो नोच्छाएगा तो यह की बदल जाएगी ऐसे सब लिख चाएगा ऐसे भौगोलिक अब बता दीजे कौन सा सही है तो इसी परिकार प्यारे बच्चे आपका अपसं हो जाएगा सी वाला जैसे सब्समरें बोला बच्चे सब्था ह 팀 का साप्ऩा हिक तो इसमें मूल सब्था होता है क्यों है हमारा सप्टहा मूझ सब्थ होता है सप्थ हार एक किस इसमें लग जाएगे प्रत्य तो से में यहां पर सबन बन जाता इक प्रत्य लगने पर यह लगने पर इसी प्रकार प्यारे बच्चे धर्म होगा फला इक तो बेटा सब्द हो जाएगा आपका धार्मिक धार्मिक ठीक ना धार्मिक ऐसे ऐसी एक बेटा सब्द होता है साहित्य साहित्य इसमें कोई परिवर्तन नहीं मिलता इसमें एक प्रत्य लगाओगे तो यू का यू ही जुड़ जाएगा क्योंक भी यहाँ पर पहले से आ है साहितिक ठीक न ऐसे तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है तो सी आंसर आपका राइट हो जाएगा कोशन नमबर मेरे प्यारे बच्चों 189 किस किर्मांग में सभी सुद्ध सब्ध हैं बताओ आशिरवाद बेटा आशिरवाद ऐसे नहीं लिखा जाता हमेशा आपको पता है आशीर रेकी यवाज आ रही है यहाँ पर लेकिन यह रेफ है तो आगे वाले वर्ण पर चड़ेग किर्पालू दयालू निरिक्षण निरिक्षण बच्चों ऐसे लिखा जाएगा निरिक्षण यहाँ पर बड़ी लगाते ठीक है तो गलती है ऑप्सन नमबर डी वाले भाग में सही है भाई सभी डी आंसर राइट है वेरी गुड चलो आगे बताईएगा बई डाउट नह अल्यां वेरी लाग में सब्सक्राइब में अल्याग कर बच्चों तो हैं गलती यह यह वाला नहीं आएगा यह नक्षण ठीकर बच्चों तुसे कहा है सभी अशुद्ध है तो शुद्ध तो भईया ए वाले में है यह ना बच्चों है हैं तर आलोकिक नेंगे उसमें आनी करेंग इक प्रत्ते से वहां पर हर सब्ध में सब्दों अगले सब्द मी कि रयंगे अन्य बताईए बच्ची इस लिखा जाता है और फूज्य लिखा जाता ऐस्टी थे तो बिटा ये दोनों गलत है पौरानिक पॉरानिक और एक कैसे लिखा जाएगा निरप्राद आपका आंसर डी वाला सही लिखा हुआ है ठीक है डी वाला आपका सही है चलिएगा अगले कोश्चन की तरफ आते हैं 192 किस किरमांग में सभी शुद्ध हैं सभी बच्चे बताईए बच्चो मेटा बोलो सन्मुक एक केता मेटा एक केता सब्द थोड़ी होता है एक क्या होता है सब्द तो हमारा ठीक है न उतकर्ष तदू परांथ मेटा ये वाला गलत है उतकर्ष होता है सब्द या उतकर्ष तदू परांथ ठीक है बच्चो पूजनिय ये गलत उतकर्ष और पूजन अंसर नमबर डी वाला राइट है डी वाला अंसर राइट है वच्चो तीकर ना उतकर शौर पूजनी नहीं चलिए अगला कुशन किर्तग्य अभी पीछे पढ़के आए हैं पर्तिग्या पर्तिग्या ऐसे लिखा जाता है बेटा ये गया या बना रहा है कि तक ये ये भी न कि ऐसी तो लिखते हैं कव्यत्री कव्यत्री रच्यता इसे वाला लोग करिए अगला कोशन आता है सब लोग बताएंगे शांसारी कैसे लिखा जाएगा सब लोग बताओ यहां पर डाउट्री बनना चाहिए किसी का भी सब लोग करते चलना है ना वर्तनी में सर्जी पोल लगवाओ लगा दो लगाओ लगाओ यह यह कहता है कौन सा सब्द शुद्ध है तो बेटा सांसारिक सांसारिक वेरिगुड तो बच्चों दो ईवाला गलत यह वाल गलत और ऑप्सम नंबरมी वाला प्यारे बच्चों आपका सही है यह ना एक बच्चे जैयोत सणा इस सब मत ci और अए पर 5 इन्नती सब लिखकर बताओ उन्नती कैसे लिखते हैं उन्नती तो बिटा उन्नती आओ आदने आदने ते पर छोटी की मात्रा उन्नती है ना तो बहुत नमबर डी वाला राइट है आपका ठीक है चलो चलो बई टैम नहीं मिल आच्छा टैम देंगे लीजे भई इसमें टैम देते हैं जब करिए वन नाइन सिक्स पर लगाईए मेटा जो कोशन मिलकुछ सठीक है मैंने वो कराया अब तुम लोग डाउट पेकार में करते हैं तुमका कोई फायदा नहीं है यार किस किरम में शुद्वरतिनी है सभी लोग बताईए हाई तरह राया है पैतालिस पिरतिसती डेक्राइए इस Зबत कॉम लंगनी को जोता अगे होता है यह फैसे कूर्म भूल देते से बड़ेहूं की मातरा आती हैं कुमढनी यह एंसर बिलकुस priced सही है सी आनसर आपका राइट होता है वेरी गुट 45 प्रितिसात आंसर है मात्र उश्यन नंबर प्यारे बच्चे आपके सामने आता है वर्तनी संबंदी अशुद्धी से युक्त कौन सा सब्द है अनुकूल वापिस मंडल या छुद्र कौन सा सब्द गलत लिखा हुआ है आप लोग बताईए पोलिए बच्चो 197 अब भ्यास हो रहा है बेटा जल्दी से बताओ सब लोग तो बच्चो अनुकूल बिल्कूँ सही है मेटा वापिस कोई सब्द नहीं होता सब्द होता है वापस वापस ठीक है मंडल सही है छुद्र सही है आपका मिल्कूल रायट 56 पिरतीसत बच्चों का आंसर है बड़ा ही कम आंसर है जो बटा गलत है अब तो यसे में 90% आंसर आना चाहिए प्रशंसा चलो यह बता दो प्रशंसा यह आंसर बता दो बटा प्रशंसा प्रशंसा बता दीजे कैसे लिखेंगे इस किर्मांक में सभी सही है तो बेटा प्रशंसा बड़ा वाला शे और प्यारे बच्चे छोटा वाला शे आएगा पीछे प्रशंशा शंशा ठीक है न? बिल्कुल जैसे आप लोग लिखते हैं न? शंका बेटा ऐसे लिख दो शंशा याद रगो तो कौन सा सही आंसर? उप्सन नमबर प्यारे बच्चो आपका स्ती वाला राहित है पूशन नमबर प्यारे दोस्तों आपके सामने लिखा हुआ है कौन सा अशुद सब्ध है अशुद यथेश्ट सही है बुजंगनी सही है लगूतर सही है ठीक है? लगू अशुद लगू बेटा देखो लगूतर में क्या होता है? इसको दो सब दो से तोड़ा जाता है लगू धन उत्तर सही ठीक है न? तो बेटा जब छोटा हूँ छोटा हूँ मिलते है तो बढ़ा हुआन अची है यहाँ भी उकी गलती है प्रदर्शनी बेटा ये भी गलत लिखा हुआ है प्रदर्शनी ठीक है न? ये वाला तो बेटा तुरूटी हमारे सी वाले भाग में है इसमें उकी मात्रा गलत है इस अई हमने कर दी ठीक है न? वेरी गुड चलिए बच्चो अगनी अभी शाप अवनिती अनिष्ट तो बेटा देखो अभी शाप में यहाँ पर बड़ा वाला शे आना चाहिए ठीक है? अभिष्ट सही है अंतर नहित सही है इन्शाफ ठीक है? ओशद यहाँ पर बेटा ओशद आना चाहिए दो मात्राई यहां बेटा देखो आशिरवाद में भी तुरूटी है आपकी आशिरवाद में यह तो बहें दौनों में गलती है अंधेरा में बेटा अनुश्वार होता है उन्हीं उंगना अहल्या गलत लिखा हुआ है बच्चो अहल्या में छोटी की मात्रा आती नहीं है ठीक ना लेकिन बी वाला अंसर सबसे सही है बी वाले में तुरूटी नहीं है दोस्तो बी वाला अंसर आप लोग लौक कर दीजी ठीक है बई प्यारे बच्चो इस किर्मान्क में सभी शुद्ध हैं बताइए बेरे प्यारे बच्चो माधुर्य नीरस माधुर्यता या बच्चो साम्मेता ग्यान या विग्यान या किर्तग्य या सनहार तो किर्तग्य तो बेटा आप अभी लिखे आए हैं किर्तग्य ठीक है सनहार ठीक है बच्चो विग्यान ठीक है ना ग्यान ठीक है मादुर्य नहीं बेटा अंसन नंबर जो होगा प्यारे बच्चे ए वाला सही होता है माधुर्यता नहीं होता साम में था ठीक है ना यदि इसमें भी बोलू तो शोम में सब्दुता है शोम में ठीक है ना कुश्यन नंबर दो सो दो आ बच्चे किस किर्मांग का शुद्व सब्द है वेटा बताओ पौरानिक कौन सा सही लिखा हुआ है सब बच्चे बताएंगे तो प्यारे बच्चे मूल सब्द क्या है हमारा पुरान और इसमें पीछे हमने क्या लगा दिया एक प्रत्य लगा दिया ठीक है ना तो सब्द बनाना है पौरानिक तो कौन सा सब्द सही होगा एक बार सभी प्यारे बच्चे बताएंगे राइट आंसर चलिए बताईए बच्चे पुरान धन एक तो बेटा एक बात आपको बताई है यहाँ पर उ है तो यह क्या हो जाएगा आउ में बदल जाएगा राण और बेटा इक की मात्रा इस पे आ जाएगी पौरानिक जो आपको इसलिक प्रिकाल लिखना है जिसमें बेटा ए भी सही है बी गलत है और लो भी सी भी सही हो रहाँ यह तो तो भाईया गलत है ए और सी दौनों अंसर सही है भाईया फिक ऐसलिक है टाइप फी चीस में से आकी अवाज हटाने कुल आएगा तो ज्वल में आपको पता है दौनों जै प्यारे बच्चे आधे लिखने हैं ध्यान रखना ऐसी एक सब्द बच्चे याद रखते प्रत ज्वैलित तो बेटा उसमें आपको दो जै नहीं बनाने होते एक बनाना होता है ठीक है इस परकार तो ज्वल कौन सा सब सही है यह तो बुरा है यह भी गलत है यह भी गलत है आंसा नंबर बेटा सी आपका राइट हो जाता है वेरी गुड चले आगे आएगा कोश्यन नंबर मेरे प्यारे बच्चों सब लोग बताए जिजी वीशा चतु शिश्लो की वरवधू प्रोड पुष्टी करन सही है प अती शय धन ऊकती वृयश्क गलत लेका शैसंके राइन चलो मालेंगे से शंक अंग के दामपत्य नहीं होता सब्थ होता है मानवी करन मानवी करन भी गलत है सोजन्यता नहीं सब्थ हो जन्य तहीं बच्चोन रहे प्यारे बच्चोन आता है ये वाला हमारा होता है राइट आंसर बाकी सभी में तूरूटियां है जी जी वीशा चतु शलोकी वर्वदू प्रोड ये आंसर हमारा सही है जहांशी प्यारे बच्चों आपको चंद्रबिंदू लगाना है जहांशी एक सब्सक्राइब या तो अनुश्वा लगा देना तयाक्षरी या वेड़े बच्चों आपको अन्तयाक्षरी ऐसे लिखेंगे तब भी आपका सही होगा तो दौनों आंसर आपको इस तरह सही लिखने है ठीक है वेरी कुट तो बच्चों ऑप्सेंडी हो गया राइट आंस तरही कि नीरव कि इसमें शुद्वर्तनी नहीं पूछिया दोस्तों गरिश्ट सही है तस्तरी सही है नेरव में कोई तहीं सही हो इस सब्भा जाइब यूढ़ें पूर्ता है चारूता है ऑसे बहुत बच्चे गलत करते उत्तर दाई उत्तर दाई को बहुत बच्चे गलत करते हैं बहुत जादा क्या कर देते हैं वह उत्तर दाई में बड़ी की मात्रा बना देते हैं जो गलत होती है यह याद रखना ठीक है अगला कोश्यन आता है मेरे प्यारे दोस्त आफ्या विद्धारी से सब्दनी संबंदी बताना है वर्तनी अशुद्धी अशुद्धी बतानी के दिल लगाना यहाँ पर गलत है निश्चित निश्चे नहीं लगाना चाहिए हमको यहाँ पर निश्चित बोलना चाहिए निश्चित रूप से निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता निश्चे नहीं बोलना भूजन बनाने की ववस्ता करें यह अंसर बिलकुत सही है आ जैम करना तलवार की नौक नहीं बेटा धार बोलेंगे धार यहां पर बेटा पदकिरम की सुद्धियां है पदकिरम की एना चलो तो अप्शन नमबर सी वाला आपका सबसे रही टांसर है पुशन नमबर 208 सब बत्ते बताएंगे किस किरमांग में सभी अशुद्ध सब्द हैं बताओ अंतर साक्षे बेटा यह गलत है यहां पर रेकी जिगे विशर गाना चाहिए था अंतर यहां पर साक्षे ऐसे लिखा जाता है कि यह ना द्रश्टव्य सही है यह सश्टम में क् यह यहां पर यह क्यों आ यह यह भी गलत में इसमें हमें करना चीए था अंतरधान ऐसे लिखा जाता है ऐसे कुछ बच्चे लिख देते अनाधिकार बेटा आकी एवाज लिया यह गलत होती है अनाधिकार होता है अनाधिकार तो आधीन एक सब्सक्राइब अधिन यह आप प्रतिष्ठित सही है सन्यासी सही है लगुत्तर सही है दुरवस्था सही है क्रंगार अधुपतन पुन्रव लोकन आशिरवाद बिल्कुल सही है यहाँ पर कुछ बच्चे आकी अवाली आते हैं पुन्राव लोकन जो गलत हो जाती है पुन्राव लोकन मत कर देना कभी भी ग भी लगाया हुआ द्रश्टव्वेत चीज आपको द्यान रखनी है प्लिए द्रश्टव्वे में रेरिशी वाला मतलग देन रेरिशी वाला इस यह अचिए पदेनवाला सही वर्तनी वाला सब्सक्राइब पताएंगे बिटा अध्यात्मिक कौन सा सही है अधियात्मिक अधियात्मिक यह घुलत और यह भी गलत अब इनमें बताना इसमें आ की वाज नहीं है जबकि हमाना सब्द लिखा जाना चाहिए अध्यात्मिक प्यारे बच्चों सही सब्धोता अध्यात्मिक इसके लिए सी वाला विकल्प बिल्कुल राइट है वैच्चो यही द्यान रखना ठीक है ना वेरी गुड चलिए कोश्यन नंबर आता है बही 210 सही वर्तिनी वाला सब्द कौन सा है बताओ इसका अंसर दीजिए आप मुझे एक बार एक मैं इतने एक गिल आदा गुट पानी पीता हूं तुम लोग बताओगे तो बेटा क्या होता एंसर माहा तम्मे माहा तम्मे स्वरी माहा आदा ते आदा में यह माहा तम्मे इसका मतलब होता है बेटा महात्मा होने का बोध महात्मा होने का बोध होने का बोध जो होता है उसे माहा तम्मे कहा जाता है ठीक है तो बिटा अंसर हो जाएगा आपका option number C वाला कुछ बुकों में प्यारे बच्चे क्या मिलेगा आपको A वाला मिलता है लेकिन ये बिटा गलत होता है याद रखना ठीक है बहुत सारी बुकों में गलती मिलती है वह अलग है ठीक है चलो अब आता है प्रिया दर्शनी एक तो प्र दर्शनी ठीक है यह वाला इसमें कहा है प्रिया दर्शनी तो इसमें बताईये कौन सा है राइट कि तो प्यारे बच्चे देखो यहां पर छोटी चड़ा दी यह गलत कर दिया यहां पर ही ही नहीं यहां पर है तो बेटा दोनों बड़ी कर दी लेकिन ओप्सन नंबर ए वाला जो है यह लिखा जाएगा बेटा पिरिया दर्शनी ती रह आ गया पीछे और नी पिरिया लिखना पूशन नंबर मेरे प्यारे बच्चे श्रंगार यह तो सब बता सकते हुआ यह तो सब बता सकते हैं यह से मैंने कहा रच्ची यता रच्ची यता एक बिटा आपको यह कैलास वाली वरतिनी याद रखने हैं बड़ा से बनाते हैं बच्चे गलत होता है ना याद रखना के कई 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 शूर पर्णखां ठीक है बिटा ऐसे अहल्या कोशल्या कोशल्या बड़ा शे मिल जाए जब भी सही होती है और छोटा शे मिल जाए जब भी सही होती है तो दोनों प्रकार से सही होती है मेरे दोस्तों ठीक है तो बेटा स्रिंगार ऐसे लिखा जाता है स्रिंगार कैसे लिखते हैं श्रिंगार ऐसे जिसके लिए डी वाल बच्चों एसे लखते हैं पॅशन नामर मेरे प्यारे बच्चे सही वरतनी बताओ ओर डिया क्यारी कैसे लिखा जाता है जो खेतों में यह बनाते हैं क्यारी तो बच्चों कैसे लिखते हैं क्यारी क्यारी ऐसे लिखते हैं ऐसे ही बेटा कलेश है कलश है क्या दोस्तों तो मेरे प्यारे बच्चे आंसर नंबर ए वाले को लॉक करना ठीक है बही बेटा गूगल पूगल सब दोता है उद्ध्योग और बेटा इसमें पीछे करन और आ रहा है पीछे अब तुम्हें एक बात मैंने समझाई है जब भी करण प्रत्य किसी के पीछे मिल जाए तो बेटा इससे पहले बड़ी वाली E ले ना बस जैसे मेरे बच्चे इस बार कोई मेरा प्यारा दोस्त नहीं पूछ रहा एक पिछली वाली किलास का सब्द मुझे याद आ गया सुद्धी करण इस कोश्चन ने मेरा इस कोश्चन ने मेरा जीवन कफल बना दिया था पिछली बार ठीक है तो बेटा ओध्धोगी करण कौन सा सही है बेटा डी वाला ठीक है आरा जिले से बेटा प्रणाम नमस्ते जैहिंत ठीक है वही वेरी गुड अगला कोश्चन आता है दोस्तो राशायनिक राशायन देखो मूल सब्द होता है मेरे प्यारे बच्चे रसायन और इसमें लगा दीजिए एक प्रत्य तो बेटा रहां पर रहे है तो क्या हो जाएगा रा रासायनिक ठीक है वही या ऐसी तो आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्सन नमबर बी वाला बा मैं एक बेटा किर्तग्न वर्तनी पूछली ती पीछली वार कि तग्रिस किर्तग्या का विलौम है ना याद रखना मेरे बच्चों अध्व पतन वाद्धैन ना तो अध्वक्टन कैसे लिखा जाएगा मेरे बच्चों नमबर सी वाला अध्वक्टन ठीक है, very good, question number प्यारे बच्चे स्थाई, सबों लोग बताईए बई, सब प्यारे बच्चे बताईए एक बार राइट आंसर कौन सा होगा, ठीक है, ऐसी बेटा एक सब दाता है, मंत्री मंडल, मंत्री मंडल, मंत्री मंडल, तिला अंजली, तिला अंजली, ठीक है बेटा, हाँ, बेटा कुछ बच्चे अंजली नाम लिखते हैं, बड़ी की मात्रा चढ़ाते हैं, जो गलत हो जाती है, अंजली, छोटी की मात्रा पुछी जाती है, छोटी की अंजली, या अंजली, ठीक है, तो इस्थाई कैसे लिखा अगला कुस्चन आपके सामने यह आता है और वेदिक बटाओ तो बेटा कैसे लिखते रहे हैं लेकिन वेदिक ऐसे लिख दीजिए तो वेटा ऐसे कौन सा है इस नहीं पर देखो क्या कर दिया गलत कर दिया इसने हमसे पूछा है वर्तनी संभंदी अशुद्धी है तो स्रिंगार ऐसे लिखा जाता है के कई सही लिखा हुआ है बस इसमें तो एवाला है रीति अपने देखा हुगा रीती मैंने लिखा रीति इसको मैं दो भागों में तोड़ता हूं अनुशार रीतीधन अनुशार ठीक है, तो प्यारे बच्चे रीतो सीधी सीधी आ जाएगी जब यहां से तय में से छोटी लिका लूँगा तो आधा तय बज जाएगा और जब ई कमेल ऐसे होगा तो यह बन जाएगा ठीक है, तो बेटा रीतीय अनुसार हो जाएगा सब रीतिया अनुसार तो आंसन नंबर जो हो जाएगा वो प्यारे बच्चे हमारा कौन सा होगा ऑप्सान नंबर रीतिया अनुसार ठीक है क्लियर भई तर जी नियम की अनुसार देखूंगा तो बच्चो इससी वाले के पास जाना पड़ेगा लेकिन जो सब्दको रृतिया अनुसार की तो दो चार प्रकार से देख़ा जाता गुरुजी सुधी स्टressobons गत् investig पूचर जी एक वर्तिनी वाले सब्ध का चैन कीजें सुध्वाले का टो लिट रीतिया को रिति धान अनुशार करेंगे रीतिया अनुशार लेकिन ए वाले को रस्तिस्टी दूंते एक्षे नंटे कि या वाला इस ही होता है भाई इसमें क्या देखना चाहरा है इसमें हमसे पूछा है कि किरमांग में वरतनी अशुद्धी है तो बचो हमें सही लिखना है आदाश चेम या इसे लिखना है तो बचो यहां पर यह वाश्या कर रखा यह वश्या बड़ा आ गया option नंबर c वाला right वो गया इतिक है कि वाला हम्में सारे सब्द सही लिखने मतलब नहीं उसने क्या पूछा है वह सकता है यहां पर गलती टैपिंग्म हो गयी किन वहां तो पेपर में सही वाला देगा वह राजिस्थान से प्रणाम निमीलित में से शुद्ध सब्ध चुने प्रतिक्छा उज्वल 2-2 . भीशमे . भीश्य सही लिखा हुआ है ठीक है बच्चो उजवल में बच्चो आपको पताक हैं जयादे होते हैं और बेटा निशाच्र में बड़ा वाला शेयाता निशा रात्री में गोमने वाला कि तो निविशमे जो सब्द हैं आपर विश में यह इसने सही लिखा हुआ है विश में ठीके ना परिस्थिती तो बताएंगे परिस्थिती कैसे लिखते हैं परिस्थिती बोलो बच्चों परिस्थिती बताईए बिटा तो बिटा कैसे लिखना है बई परी में छोटी इस्थिती में भी बटा छोटी आती है तैपर भी छोटी आती है तीनो छोटी जैसे कुमुद्री होता है न सब कुमुद्री तीन छोटी एक बड़ी इसमें तीनो छोटी होती है परिस्थिती नेक्स्ट कोशन बेटा उन्ताली अच्छा उन्नती सील इसमें पूछा है हमसे उन्नती सील कैसे लिखा जाएगा उन्नती शील तो बच्चो आप जानते हैं उन्नती उन्नती पीछे आया था सब उन्नती और बेटा शील इसमें पीछे जोड़ देंगे उन्नती शील ठीक है बई तो बच्चो ये वाला नहीं ये वाला नहीं ये वाला नहीं ओप्सन नंबर सी वाला ही राइट होगा ठीक है बच्चे उन्नती शील सी मार्ग दर्शक बता ये बिटा मार्ग दर्शक तो किशी ने ऐसे दर्शक ऐसे लगा देखा है नहीं बिटा छोटे शे भी नहीं मिलता जब आपको पता है दर्शक ये होता है और मार्ग ये होता है तो answer number D वाला ही लगाएंगे बिटा फिक है आगे युद्ष्ठिर युद्ध में इस्थिर रहने वाला युद्ध में इस्थिर रहने वाला युद्ष्ठिर कैसे रखोगे बच्चो युद्ध में इस्थिर रहने वाला युधी ठीक है मेरे प्यारे बच्चे आदा शेय और ठिर युदिश्ठिर ठीक है भही तो आंसर हो जाएगा भहिया युदिश्ठिर कौनसा यहां भी गलत यहां भी गलत और बिटा यहां भी गलत ऑप्सन नंबर ए वाला बिलकुँ सही है बच्ची ठीक है मेरे दोस्त प्रिशंसा अफे दुबारा आगया कि पता यह बटा तो सभी गलत है यहां पर तो एक ही आंसर सहीं चमाग रहा तुमें ठीक है वह आपका अंसर कौन सा होता है बच्चो वो होगा मेरे प्यारे बच्चे प्रिशंसा कौन सा हो गा भैया प्रिशंसा यह वाला से ठीक है बई वेरी गुट चले आगे सार कभी हमारा भी हमारा भी कमेंट हम सरदार है अच्छा नवजोच सिंह कह रहे हैं सर जी कदी हमारा कमेंटी पड़ लिया करो हम सरदार जी है सरदार जी आपका बहुत-बहुत अभी नंदन है दिखाना 122 नंबर कोशचन दिखाओ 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 भगना नहीं है दिखाओ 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 असुद्ध पूछा है अभी शेक परसाद तो बेटा हमें तो सही ते मतलब हम सारे सब्दों को सही करना गानते हैं असुद्ध पूछा चलो उसने पूछा सही ठीक है कोई बात न पूछा है दो सो बीस पीलिसर एक बार और देख लो तो दो बच्चों की बात है बहुता मैं देख लेता हूं यह किरा किस क्रमान्त में वर्तनी संबंदी अशुद्धी है तो पूचा है तो के कई तो सही लिखा हुआ असुद्धी इसमें भी है अब दो में सुद्धी है और कभी पर अनुश्वार नहीं लगा तो हमें तो सारे सही समझ नहीं है इसमें भी तो सुद्धी यहाँ भी तो इस फिर्ट Two ठीम ऑभि स्कूर्षकन आगे आता है बिटा उर्मिला उर्मिला सब्द कैसे लिखा जाता है सब लोग बताईए है ना जैसे बच्चे एक सब्द होता है अधीन बिटा इसको याद रखना अधीन ठीक है ना अधीन पिलिए रहे रहे ना उर्मिला उर्मिला कैसे लिखते है उर रहा बोला जा रहा है उ के बाद में तो में पर जब छुटी की मात्र चड़ती है तो प्यारे दोस्त ला ठीक है उर्मिला ऐसे हम यहाँ पर उर्मिला लिखतेंगे ठीक है बिल्कुल तो बिटा ओप्सन नंबर हमारा डी वाला हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर उर्मिला किलियर है ना जैसे आशीर वाद में शे के शेए के बाद में आती ना आशीर वाद तो ई की वाद आती रे की वर्रे होता रेफ वाला जो अपने से आगे वाले वर्ण के उपर चड़ता है चलिए कोशन नंबर है भाई वर्तिनी गलन सही हो गई हमारी बिटा और सब बता द अब दाता है सन्यासी सन्यासी ऐसी लिखना इसी प्रकार बेटास से बन जाता है सन्यास यह भी आपको ऐसी ध्यान रखना है वेरी गुड सर जी 121 को देख लो क्यों गलत हुआ है 121 को देखो 121 में बालक बड़ी परिशान है कि अनुसार यह वर्तनी में बोला ही ऐसे जाता है दूसरा सही है तोड़ता हूं तो बेटा यह हमारा नियम के अकॉर्डिंग आता है भी वाला ठीक है लेकिन वर्तनी में रीती अनुसार का ही वह हुता है ठीक है ठीक है मेरे दोस्त हाँ और मिला एक बटा काली दास यहीं बताता हूं रुख जाओ एक बार ही रुख जाए काली दास काली दास सही है बिल्कुल ठीक है न एक होता है बटा मैथली सरन मैथली मैथली सरन ऐसे ही रिखते हैं ठीक है लेकिन बेटा चलो अब तुम वर्तनीक द्रिश्टी से मेधी में कहूं तो मेरी में बात आप से कहना चाहता हूं लास्ट यह बास समझेगा यदी सब्दों में बेटा संदीक अनुसार तोड़ता हूं ना वीती धन अनुश्टी क्योकि सब्सर्रचना की चाहार की होती है तो बिटा आफ ऐही लगाना भी लगाना क्योंकि हम नियम से मानाखें के हने लग्र énजी करेंबदा प्यारे बने नियम है हमारी संदी का यन संदी के नुसार किये तो कि बोलने दोस अवाज को कोई बात नहीं है हैं ऐसे बेटा बहुत सारी अवाजें हैं जैसे की एक अवाज होती बरतन लेकिन बेटा प्रहुर्球 यह माना जाता है ऐसी पीटा एक सब्सवत Chief है बरत तो बरत को सही मानते हैं है ना तो इसलिए आप लोग इसंको सही मानो बी वाले को क्योंकि हम नियम के नुसार चलेंगे इसके लिए हम यदी कल को कोश्चन आ गया और इसमें रिट डायर करनी पड़ गई तो हम करतो देंगे कि यड़ संदी के नुसार तो सही है जो नियम होते है चार संदी के नुसार सब्द लिखा जाता है समास के नुसार लिखा जाता है तो इसको हम लिखतों देंगे हम कोट तो चले जाएंगे कम से कम तो आप बेटा भी ही याद रखो ठीक है यानी बेटा यानी में बड़ी की मात्र लगानी यानी यूपी पुलिस सबस्प्यक्टर में आया था यानी ऐसे लगना है एक है यह रहे बई आप यह दाउट नहीं रहना चाहिए 121 में भी ही लगाना क्योंकि नियम से चलेंगे हम चलना ही नहीं है बस चालो को कोश्चन बन इनको पढ़ लेते हैं पिछली बार पूछा गया था बड़ा बेसिक सा कोश्चन आता है कोई जादा परेशान करने वाला नहीं आता याद रखना एतिहासिक सही है हो ठीक है चलो कि आयो बच्ची परतन यहीं से एससी बरतन यहीं सही माना जाएगा यह बर्तन गर्मी बटा गर्मी में जी वाला सही होती है तो बेटा कुछ सब्द ऐसे हैं जो बड़े अपवादी की स्रीड़ी में गिरे हुए है ना याद रहा तो द्विज के अनेकार्थी सब्दों में से निमलित में से कौन सा सब्द नहीं आता ब्रह्मन पक्षी दात विदे विदे होता है बेटा बिना सरीर वाला कि बिना जिसे बेटा हम लोग मिरत कह सकते हैं ठीक है चलो बेटा तो आपसा नंबर डी को लॉक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे ठीक मेरे प्यारे दोस्तों आईए अगला कोशन नंबर 231 अनेकार्थी सब्द नाग का निमन लिखित में से एक अर्थ है बेटा बताओ नाग का अर्थ क्या है ये कोशन मैंने किलास में भी पढ़ाया था आपको और आज फिर आप याद रखी बेटा मन है कामना लिख इसको बेटा मनो कामना मत लिखना इस सब्द को वर्तनी में प्यारे बच्चों मन हैं कामना लिखना ठीक है याद रखना ओकी जी के विशर्ग लगाना तो बेटा देखो एक अर्थ कौन सा है रत भी नहीं होता पारा भी नहीं होता मोक्ष भी नहीं होता हाती होता है इसका सही जवाब ये आपको लॉक करना है ठीक है वेरी गुड अ अंडमान से हो जाएगा सर जी बिल्कुल हो जाएगा अनेकार्थी सब्द अब्ज के गलत विकल्प का चैन करें कि बोलो बेटा कि अगर लिपी पेटा लिपी तो आपको दौनों इकी मात्रा छोटी लगाने लिपी देव नागरी तो बेटा संक मेग चंद्रमा कपूर अब जगे गलत विकल्प का चैन करें तो प्यारे बच्ची कौन सा विकल्प है वो आप लोग बताएंगे सब लोग तो बेटा एक बात ध्यान रखना मेरे बच्ची मेग जो सब्द है मेग जो प्यारे बच्ची आप लोग बादल के लिए पिरियोग करते हैं ना बादल का तो ये बेटा अबज का कलत विकल्प है ये आपको ध्यान रखना है मेरे बच्चो याद रखना अच्छे से ठीक है अनेकार्थी पढ़ रहे हैं आप लोग कि सब्द एक अर्थ अनेक एक बेटा आपको वर्तिनी बतानी है मुझे दवाई ये जैसे आप लिखते न दवाई और इसका बेटा आपसे बहु वचन बनाने लगे तो दवाईयां में कभी भी बड़ी की मात्रा मत बनाना ये वाली दो बनाना बस वह थारी चीजे अध्यान रखना पढ़ दें आपने भी गल्टी नहीं लुक्त करना भस और किस्तब्द के अनेकार थी हैं आरंग के नारंग के शारंग प्रभा ये हैं यह शड ठीक है यह मूर्धा है यह भी नहीं यह भी नहीं यह भी नहीं आंसर नंबर प्रितिष्ठा जल छमक किस सब्द के अनेकार थी हैं अगनी के आकास के मोती के, पानी के बोलो, और एक सब दोर मिल जाता है बेटा, इज़ट इज़ट प्रतिष्ठा, मान सम्मान, जल, चमक, इज़ट तो बेटा, ये सभी जो मिलते हैं, प्यारे बच्चे आंसा नमबर D होता है आपका पानी के अने कारती किसके होते हैं बेटा पानी के अनेकार्थी होते हैं याद रखना वेरी गुड चलिएगा कोश्य नमबर प्यारे दोस्त आपके सामने दोसो दोसो पैतिस दोसो पैतिस जल प्राण पुत्र किस सब्द के अनेकार्थी हैं बेटा सब लोग बताईए जल प्राण पुत्र किस सब्द के इनेकार्थी हैं बन बोलो बच्चा हिंमेत रखना इटा तबीक के इसमेत मन ने कैली दास पर छोटी की मात्रा चढ़ा है अब बस ऐसे ठीके याद रखना बड़ी की मात्रा गलत होती है जल प्राण पुत्र किस सब्द के इनेकार्थी और निकले तो जीवन खतम यदि पुत्र नहीं है तो हम किसके लिए जीवन जी रहे हैं तो मेरे बच्चों आंसर नंबर डी वाला ही लौक करना इस कोश्चन के लिए और यह मेरा उम्मीद है मुझे कि यदि नेक आर्थी से कोश्चन आएगा तो यह आएगा ठीक है बस अंक बेटा पूछा गया है SSC GD SSC GD में पूछे गए कोश्चन है 2023 में सभी कोश्चन किसी ना किसी पेपर प्री सिफ्ट में आये आये हैं बस अंक सब्द का अनेकार्थी सब्द नहीं है कौन सा नहीं है बेटा संख्या वैं संख्या तो में खोती है एग दो टीन चार पांच अंक बेटा गोध को बी बोला जाता है गोध को इतना साथ देने के लिए ठीक है अभी तक आप लोग क्लास में बने हुए बिटा चलो कोश्चन नंबर 237 इस सर्प नहीं है इस कोश्चन को सर्प लिखिए कोश्चन यूंका यूंहीं छोड़ रखा है सर्प मेंड़क सिहिंग घोड़ा वानर हाती आदी को समझाने वाला सब्द कौन सा है अच्छा चलो बफ को खतम करो अच्छा पानी पीता हूं आप चल्दी से करिएगा सब्सक्राइग कीजिए कि अच्छे बताईए अच्छे बोलो बेटा पशू सिव नहीं बच्चो शिव नहीं कपीश यह बटा कपीश लिखा हुआ है कपीश होता है सब्द हनुमान जी के लिए बोला जाता है ऑप्सन नंबर होगा प्यारे बच्चे हरी अच्छी अच्छी आंसर याद रखना पे अच्छा पाकिस्तान वाले भी आ गए बहुत बढ़िया क्या उनके देश में बेटा पढ़ाई नहीं होती अब भोरा कोयल सखी किस सब्द के अनेकार थी है बोरा कोयल सखी तो बटाओ बेटा आकार के हैं, अनन्ता के हैं, अन्त के हैं, अली के हैं तो एक बात याद रखना, बेटा यह जो अली सब्द है ना अली, यह A answer, यह बेटा इनके लिए right answer होता है option number A वाला, ठीक है? हाँ, super set में बेटा यह question मैंने कराए थे, बिल्कुल कराए थे रिवीजन सभी बच्चों का हो जाए, है ना, पेपर तक, बली का अनेकार्थी नहीं होता बेटा, बताईए, बली का, बही किसी को बलीदान देना, क्योंकि बेटा इंपोर्टेंट सब नहीं होता, ठीक है? आपके रहे हैं, चलो, question number 240, next question बेटा आपके सामने, अली और अली, यह पेटा संसुरत बिन्नार्थ सब्द हैं, शंशुरत बिन्नार्थक… बिन्नार्थक सब्द. इन्हें, आप समजते हैं, क्या होते हैं एसिह, आप समजते हैं? अवाज समान होती है इनकी दुएनी समान होगी लेकिन जो इनका अर्थ होगा वो भिन्न निकलेगा तो उन्ने में समान एक जैसे लेकिन अर्थ अलग अलग होते हैं ठीक है मेरे प्यारे बच्चों मा के लड़ला चल तो बेटा अली माने होता है आपको पता है मेरे बच्चे भ्रहमर जिसे आप लोग भोरा कहते हैं ठीक है और इस अली माने होता है बेटा सखी सहेली सखी सहेली दोस्त ठीक है मेरे दोस्तों तो बेटा आंसर क्या हो जाएगा भोरा और सखी बी आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चे बिल्कुल राइट वाला सब लोग बड़े द्धान से पढ़ाना इनको के दीन एक बात बताओ मने क्या होता आई नbra मने बीड़े दिवस और दीन मांने ये जिस पर बड़ी की मात्रा चलेगी दीन लीकाने आधगरीब निर्धन इसके पास कुछ ना हो विचारे के दीन है बड़े दीन नहीं डसा खराब है तो सब लोग बताइ यह तो प्यारे बच्चे देखो अब तुम्हे देखना है की अब आइंसर नमबर ए लगाना और ही यार्णी याद रखना कभी कभी इंसर उप्र नीचे कर देता है क्रम बिगार देता है और उनको भी धान रखना अच्छे से चली कोश्यन मेरे बच्चे 242 242 चिर और चीर कार्थ बताईए गुरू जी आप है कि एगा सर नहीं भई खैनी नहीं काया अरे गोलू हम नसा हो जाए है यां पर हमने पढ़ाया नहीं पर खिलास में यह ना कुछ नहीं मिलेगा फिर हम सो जाए नीदमें आए तुम खराम मामला हो जाए भई या देख लव अब तमंखवाय दो हमें खैनी हम नसे में ओए प तो मेंने आजिये नियम के शा 간 कर जाए अब नहीं इस अंपकी लगए तो चीर माने जानते इस प्यारी बच्छक पुराना क्ट्णा पूराना हो गया ये फटने वाला और चीर माने होता है बेरे बच्चों वस्त्र यैसे तुमने कहा तो बताईएगा चीर माने होता है कपड़ा वस्त्र तो प्यारे दोस्त ऑप्शन नंबर सी वाला ही इसका राइट आंसर होता है बाकि सबी गलत है ठीक है मजे से पढ़ो यार कोई भी वच्चा ऐसे ना जाए रुक्सत नहीं होना मन खुस रहे के पढ़ो बस यूप एससी जीडी में जंडे गाड़ने है तुम्हें गुरू जी 121 बोल रहे हैं 121 नहीं 121 को किलास किलाश्ट में देख लेंगे परिसान क्यों होना है अभी तो हम है तो क्या गम है दोस्त टेंसर नहीं ले न भाई ठीक है चलो नेक्स्ट कुश्चन की तरफ आईए मंदिर और मंदीरा मंदिर और मंदीरा युगम का उप्यूक तर्त वाला युगम कौन सा है मंदीर होता है जहां पर भगवान रहते हैं तुराल ले यहां बेटा देवाल ले यहां भगवान रहते हैं और मंदीरा जो होता है यह यह होता है जहां पर घोड़े बांदे जाते हैं घोड़े रहते हैं उसे बोलते हैं अश्विशाला जहां पर गाय रहती है उसे तो बोलते हैं गोशाला जहां पर गोड़े रहते हैं उसे बोलते हैं अश्विशाला तो मेरे दोस्त आंसर नंबर आपका कौन सा हो जाएगा आंसर नंबर डी वाला राइट हो जाएगा ठीक है बेटा पूजा घर घर सवारी या गुफा नहीं याद रखना भई निमन में कौन सा आधी व्याधी सब दियों में आधी का अर्थ है तो बेटा यह जो आधी होता है सॉरी यह जो होता है लो उस व्याधी व्याधी यह तो बेटा एक प्रिकार की जो सारी रिक कष्ट दिखता है हमें स्टारी रिक बेटा वर्तिनी भी आती है यह सारी रिक कष्ट ठीक है और यह होता है मेरे बच्चे व्याधी होता है मानसिक कष्ट तो answer A वाला lock करदीजी यह न एनि क्या होता है गुरू जी एनि होता है बेटा एक ऐसा होता है एक नस्य का तंबाकू होता है उसमें निकोटीन होता है वो होता है बस अनिल और अनल सब्धियूगम सही अर्थ बताई बेटा अनिल का अर्थ क्या होता है अनिल का अर्थ होता है बेटा हवा जिसे प्यारे बच्चे आप लोग पवन कहते है जिसे बेटा वात कहते है जिसे प्यारे बच्चो बयार कहते है जिसे मेरे प्यारे बच्चो परियाय वाची में आप समीर भी बोलते है और ये होता है मेरे बच्चे क्या आपका ये होता है भीया आपका अगनी जिसे आप लोग प्यारे दोस्तों आग कहते हैं जिसे आप हुताशन कहते हैं ठीके बेटा जो ज्वाला होती है आपकी ज्वाला बेटा वर्तनी ये आप सौरी वो परियाएवाची भी याद रखना आकर उसके हवा के ना तो बेटा कॉंशन अव अनिल को बोला हवा तो हवा देगे हवा इसमें रूश में तो इसको तो काड़ दीजी इसको भी काड़ दीजी है तो भाया आशान नंबर हमारा बी वाला राइट हो गया है ना चलिए खोशन नमबर मेरे प्यारे बच्चे नियत और नियत में कौन सा सब द्यूगम सही है सब लोग बताओ बताईए भाई बोलो बच्चे नियत और नियत तो बटा ये नियत तो होता है कि मैं नियत समय से पहुंच जवाँ चार बजी मिला निश्चित बात है और नियत ये होता है कि एक व्यक्ति का एक प्रिणी तरफ से जो एक मनो विकार होते हैं तो सब लोग बताईए आंसर क्या होगा तो बोलो बटा नियत समय निश्चित समय ठीक है तो बटा निश्चित यहारा यहारा तो ये तो उल्टा हो गया देखो ये तो लगाना नहीं है ये भी नहीं लगाना आंसर नमे हमको लगाना है आंसर नमबर सी वाला ठीक है ना नियत का मलब होता है बटा निश्चित निश्चित और इसी नियत का मतलब है भहिया इरादा तुमारा इरादा क्या है तुमारी नियत क्या है आखिर वांसा नमबर बेटा C लगाएंगे कोशन नमबर 247 तब दू युग्म परियंत और परियंक के लिए सही अर्थभियत का चैन करिए तो परियंत का मतलब होता है कि मैं एक हद के लिए तक के लिए तक मैं स्वाद परियंत खाता हूँ तक खाता हूँ फालता पिन नहीं ठीक है और यह तो परियंत का पंक होती ये पंक जो तो पंक का जाता है कमल को पंक में जर्णाव लेता है की चण में तो ओप्सन नमबर यहाँ पर आता है आपका भी वाला परियाप्ती नहीं समग्र नहीं पिड़क नहीं संकर और बेटा शंकर सब्द यूंका सही अर्थ बता दीजिए सिव मिस्रित जाती का शिव या मिस्रित जाती का मिस्रित या सिव सारा या सिव सिव या सारा तो ये बी तो बेटा गलत है नो क्योंकि संकर का मतलब होता है बेटा अपको पता है भगवान संकर के लिए बोला जाता यह तो भगवान संकर बोले नाथ के लिए और यहीज उसंकर होता है छोटे शेवले मिस्री जातियों का सम्मूँ एक तो एनसर हमको लौक करना है है कि तरफ जाए तो प्राणी की जात नहीं है वह जाद है वह राक्षा से तो मेरे प्यारे बच्चे आंसर नंबर आपका वहाला यां लोग होता है बिलकुर और वाकी विखल आपके गलत है अ की जिस्टा उस्टे के कौस्चन भी नहीं है है उन्हां समय देना चाहिए ठीक है न चलो सब् tesर जी राजिस्तान admit card कब आयेगा यह हमारे जो भी बनलो की admit card आ रहे है न यह च्छितर के अनुसार किसकिस경 में इस तरह से ऑनन से आ रहे हैं टेंसर मतली जी मिस्रा जी केवल मनू मत समझना अच्या very good तो बेटा वाक्य शुद्धी और वाक्य प्रतिस्थापन प्रतिस्थापन क्या होता है उस वाक्य में एक वाक्य का अंस को प्रतिस्थापित करना होता है कि उसके लिए सही विकल्ब चुनना होता है जैसे उसने कह दिया राम अच्छा राम अच्छी लड़का है तो बताईएगा अच्छी के नीचे रेखा करके देदेगा कि अच्छा लड़का है बुरा लड़का है स्रेश्ट लड़का है महान लड़का है तो हमको बताना होगा राम अच्छा लड़का है तो ऐसे हमें प्रतिस्थापन करना हो रचना के आधार पर वाक्य के भीद कितने हैं इस लिए आपको बताना है सब लोग आंसर दीजी गुरुजी आप खाना खालीजी बेटा मुन्ना खाना तो आप किलास के बाद इखांगे अरब नियों मनी नियों तुम्हारे से तुमको छोड़के नहीं जा सकता आप लोग यहाँ पर हैं सब और मैं आप भाना खाने लगूं ये बात बढ़िया नहीं लगेगी तो बेटा नंबर एक होता है सरल वाक्या नंबर दो होता है बेटा आपका संयुक्त वाक्या और नंबर तीन होता है प्यारे बच्चे मिश्र वाक्या तो बच्चो जो एक सांस में बोल दिये जाएं वो सरल वाक्या होते हैं जो दो उप वाक्या आपस में जुड़ जाते हैं वो बेटा संयुक्त वाक्या होते हैं और जिसमें पहला वाक्या मुख्या होता है और उस पर अन्य उप वाक्या आस पोश्यव नममेर में जिसके विशे में कहा जाता है वह क्या होता है वह क्या होता है बेटा बताईएगा सर कल आप बागपत आये थे क्या ताहिल बेटा आया तो था कि तुमने मुझे कहां देख लिया कि अब बागपत आया था बिल्कुल आया था कटीरी मंडी फाटक से खड़ा होता हुआ गया था गाड़ी में था जी रो एक सो पैंतिस नंबर गाड़ी थी मेरी डिजायर जिससे मैं आया था इसका मतलब आपने मुझे देख लिया त्यागी जी आप बोले नहीं लेकिन तो बेटा बताईए आपसे कोश्चन क्या पूछ रहा है वाक्य में जिसके विशे में कहा जाता है वह होता है उद्ध होता है और जो कहा जाता है जो कहा जाता है वह विधी वह विधी होता है बेटा ठीक है ना जैसे मैंने कहा राम अच्छा अच्छा लड़का है राम अच्छा लड़का है ठीक है तो प्यारे बच्ची बात ध्यान रखना है जो वाक्य में करता होता है वो बेटा क्या होता है उद्ध शे और जो उसके बारे में कहा जाता है वो होता है विधी तो मेरे प्यारे बच्ची राम यहाँ पर क तो बात समझ में आई जिसके बारे में कहा जाता है तो राम यहां पर क्या है बेटा करता है यहां पर करता का विस्तारक भी होता है यह करता का विस्तारक विस्तारक, ठीक है न, तो बास समझी में आई, यह कर दोगे, तो इसके उपर विस्तारक के उपर एक अग्जामपिल और दे देता हूँ आपको, आप तहेंगे जी विस्तारक क्या होता है, मैंने कहा, राम का भाई, का भाई, क्याम, अच्छा खेलता है, अच्छा खेलता है, तो बेटा बास सुनू तो ये राम का भाई जो है इससे ही पता चल रहा है हमें साम का तो बेटा ये करता विश्तारक हुआ करता का विश्तारक हुआ करता के बारे में इस राम से ही पता चल रहा है कि शाम कौन है राम का भाई है करता का विश्तारक है बेटा ये ठीगे न और विध्ये क्या है अच्छा खेलना तो बेटा किलियर ये बात यहां से आपकी ये पॉइंट किलियर कर दोगे वेरी गुड चलो तो मेरे प्यारे बच्चे ए आंसर आपका लॉक हो गया परदों के दोनो तरह से आंसर राइट बहुत बढ़िया अब आगे चलते हैं मोहन बाजार जा रहा है क्या इस वाक्य में आपको रुकना पड़ रहा है मोहित तिवारी जी बोलो वहरा इसकी दरती से राम राम हाँ मोहन बाजार जा रहा है जब कभी भी वाक्य में रुकना नहीं पड़ता एक किरम में बोल दिया जाता है वाक्य में बिच में ठहरना ना पड़े किसी भी प्रकार का ठहरा भी ना आए तो मेरे दोस्त तुम्हा पर आपका अंसर सरल वाक्य होता है लेकिन आप से पूछा गया ओधिश्य बता दो तो अप उधिश्य बता दीजीए विटल विट्दिश्य क्या है मॉहन मॉहन तो हो गया क्या हो घृज़ च ख ख क्या हो गया प्धार जाना विधें हग्या बाजार जा रहा है बर दो की सभीका अंसर बहुत सुन्दर आया तो बेटा मोहन यहापर करता ही होता है यह वाक्य में लेगिन यहापर उद्देश्य का कारिय करता है वाक्य में Next question नीली कमीज वाले छात्र को यह कलम दे दो यह question रचना के आधार पर वाक्य का सही भेद पहचानिए बताओ मेरे प्यारे बच्चे कौन सा भेद है नीली कमीज वाले छात्र को यह है पैन दे दो नीली कमीज छात्र वाले को यह है टौफी दे दो तो रुकना तो नहीं पड़ रहा एकदम बोलते चले जा रहे हैं न पूरे वाक्य कोई एक सांस्त में ही तो मेरे दोस्त ऐसे वाक्य शरल वाक्य होते हैं ऐसे वाक्य शरल वाक्य होते हैं क्लियर कर दोगे न मैंने कहा मोहन को कलम दे दो मोहन को रोटी खिला दो मोहन को खाना खिला दो मोहन को गाड़ी दे दो गोलू गुमने चले जाओ चलो सूरज पढ़ा लिखा और अधीकारी बना का सरल वाक्य है बताओ बेटा इन में से कौन सा वाक्य शरल होगा इसका तुम्हें पता है जब दो वाक्य आपस में जुड़ते हैं और से किन तुसे परन तुसे लेकिन से इसलिए से तो बेटा वो आपके संयुक्त वाक्य होते हैं वे आपके कौन से वाक्य होते हैं संयुक्त वाक्य तो आपको इसका क्या बनाना है आपको इसका बनाना है सरल वाक्य सूरज पढ़ा सूरज ने पढ़ा इसलिए अधिकारी बना नहीं बेटा यह सरल ही नहीं एक बार बोलो इसलिए कारण आ गया है तो सूरज ने पढ़ा ही तब वह अधिकारी बना ये भी बेटा रुक गए हैं भी सूरज पढ़ लिखकर अधिकारी बना तो C आंसर में रुकना तो नहीं पढ़ रहा है एक बार में बोल दिया ना पूरा वाक के सूरज पढ़ लिखा अधिकारी बना नहीं बेटा सूरज पढ़ लिखकर अधिकारी आंसर नंबर सी वाला सबसे सटी कर सबसे जल्दी बोला जा रहा है कि प्यारे दोस्तों पच्पन इस मेले का मुख्य उद्दिश्य है कि वैपार की व्रद्धी हो तो एक बात मैंने आपको समझाए थी जब पहले वाले वाक्ये पर दूसरा वाला वाक्ये निर्भर हो जाए दूसरे वाले वाक्ये का पहले वाक्ये से कोई अर्थ जुड़ जाए तो बेटा वहाँ पर मिश्र वाक्ये होता है तो बेटा ये की जो मिलेगा ना आपको ये प्यारे बच्चे आपको हमेशा मिश्र वाक्यों में मिलता है मिश्र वाक्ये में इस मेले का उद्दिश्य क् की वुरद्धी करना बिल्कुल सीधी सी बात है तो आंसर नंबर बी आपको मेरे प्यारे बच्चों लगाना है और किसी विकल्पी तरफ नहीं जाना है यह बात पेपर में भी ध्यान देना यदि वो कहे गुरु जी ने इसलिए कहा ताकि तुम क्लक अक्षा में प्रथम आओ तो यह मिस्र वाक्य हो गया गुरु जी का कहना इसलिए था आपसे ताकि आपक अक्षा में प्रथम इस्थान पाओ गुरु जी इसलिए कह रहे थे है ना ऐसे याद रखना मेरे बच्चों कोश्चन नमर मेरे ब्यारे बच्चे 20-256 बादल घिर आए और बारिस होने लगी या मैंने कहा राम खेलता है राम खेलता है और शाम पढता है तो और से दोनों वाक्य जुड़ गई ना राम खेलता है शाम पढता है तो संयुक्त हो गई संयुक्त का मतलब होता है जुड़ना ठीक है मेरे दोस्त तो आंसर हो गया प्यारे बच्चो D वाला राइत आपका कर दोगे ना पेपर में किलियर ऐसे ही मेरे सेरो च्यलो ओशन नमबर 257 पिता ने समझाया की सदा सत्य बोलना चाहिए पिता ने समझाया की सदा सत्य बोलना चाहिए तो पिता जी ने क्यों समझाया था पिता जी ने इसलिए समझाया था की सदा सत्य बोलना चाहिए गुरु जी ने डाटा की आप कक्छा में पर्थम आई मैंने लिखा गुरु जी गुरु जी ने डाटा की तो बेटा गुरू जी का डाटना किसलिए था आपको ताकि आप कक्छा में पिर थम आओ तो मेरे दोस्त यह की जुआया यह पीछे बाद वाला वाक्य पहले वाले वाक्य पर निर्भर है तो पहला वाला वाक्य तो होता है वो तो होता है मुख्य और यह होता है वेटा उप वाक्य इस पर निर्भर होता है मतलब आशरित होता है प्यारे दोस्त आशरित और यह न यह चीज आप ध्यान रखना तो मेरे दोस्त याद रखना यहां परांसा आपका अंसर सी हो जाएगा बिलकुल राइट चलिए निमलिक्त में से शुद्ध वाक्य है बेटा बताओ कौन सा सुद्ध वाक्य है वाक्य शुद्धी भी आएगी बड़ा छोटा सा वाक्याता है कि सीता पढ़ती है सीता सीता हिल है अब खेल है खेलती है तो सही होता इस तरह से कोश्चन आप से पूछे जाते हैं वेरी गायका दूधय क्या बेटा गाया नकली भी होती है। यहाँ раб हटा छोड़ी लग रहा है अश्वमेग कना अथीस्ते अपनि एथ्यास पढ़ रहे लाएं गोड़े पर बेटा और लगाकर घोड़ा छोड़ दिया जाता था और वह घोड़ा जितना छेत्र में घूम आता था वो छेत्र राजा का हो जाता था जो से छोड़ता था ठीक है तो अश्वमेग यग न कहकर के बेटा अश्वमेग में यग आ गया अश्वमेग का घोड़ा पकड़ा गया तो व बोल सकते हैं यहाँ अनेक प्रकार के आविश्कार हुए है ना तो भी आंसर आपका सबसे सटीक है अगला कोश्चन सब्सक्राइब करो तो कैसे बोलते हैं जब कोई सिरदर्द कर रहा होता है तुम अपना काम करो यार सिरदर्द मत करो पोलते हैं तो दोस्तों आंसर नंबर आपका डी वाला ही राइट होगा ना बाकी तो सभी आंसर रॉंग है ऐसे कोश्चन आपसे पूछे जाएंगे परिशान तो नहीं होंगे आप लोग कर देंगे एकदम राइट अरे जब पेपर सामने आएगा ना जब देखोंगे पांच मिनिट में पूरी हिंदी कर दोगे बीस की बीस कोश्चन जो मिठाईया पसंद हो आप खालो शुद्ध वाक्य है बताओ बेटा इस वाक्य का सुद्ध वाक्य कौन सा होगा तब का आंसर देखना चाहता हूँ सब बताओ मेरे दोस्त क्या आंसर होगा बोलिए भई जो मिठाई पसंद हो आप खालो नहीं जो मिठाई पसंद हो तुम खालो नहीं जासे बोलिए जो मिठाईया पसंद हो तुम खालो यार मिठाईया पसंद हो तुम खालो ऐसे नहीं जो मिठाईया पसंद हो उन्हें आप खाईए तो बेटा D आंसर सबसे राइट है जिसमें इंजत्मान सम्मान का बोध हो रहा है ठीक है अंसारी जी निमलिक्त वाक्यों को ध्यान से पढ़ें और तै करें कि कौन से हिस्से में तुरूटी है आधुनिक परिवार का एक हिस्सा बनकर यहां तक तो कोई गलती नहीं आई है जिन्दगी मानसिक तनाव से गुजर गई है गुजर गई है तो यह बात अब क्यों कहरे हो जो गुजर गई पीछे चला गया समय गई नहीं है बेटा गुजर रही है गुजर रही है यार जिंदगी में बड़े तनाव है है ना है ना मेरे दोस्तों तो बेटा आंसर नंबर हमारे ए वाले में ही क्या मिल गई आपको तुरू टी मिल गई ऐसे कोश्चन मिलेंगे बिससे जीडे में कुछ भी नहीं मिलेगा नहीं देख लेना मेरा वादा है आपसे और भाइया एक्जामनर के सर में फोड़ा ही निकल आए तो ना तुम मालिक न मैं मालिक मुझे कल दो किलो लीची खरीदने है बेटा बात बताओ यह लीची जो सब दोता है लीची जो फल है इस्त्रिलिंग फल है यह लीची जो फल कि यह बरे भाई तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर नंबर सी वाले भाग में क्या मिल गई हमको तुरूटी मिल गई वेरी गुड यदि यह कहता मुझे दो किलो अंगूर खरीदने है तो सही था अंगूर पुल नहीं है खरीदने है बहुत सारे अजयाओ वाक्य शुद्ध कीजिए करिया रोगी को काठकर सेब खिलाओ अरे भया सेब काटने से पहले काट का ना पहले आगया से बाद में आ रहा है क्या करें हमाचल प्रदेश वालो सेब तो हीमाचल प्रदेश जम्मू कजर्ण पैदा होता है ठीक है हमको बोलना चाहि नहीं ना करम भी तो आना चाहिए किसी भी वाक्य में पहले प्यारे बच्चों करता आता है ना देखो पहले क्या आता है बेटा करता फिर आता है मेरे प्यारे बच्चे करम फिर आती है बेटा किरिया तो याद रखो किसी भी वाक्य में पहले करता आना चाहिए फिर करम आना चाहिए फिर किरिया आनी चाहिए रोगी को सेव काट कर खिलाओ, रोगी को खिलाओ भी है, खिलाओ गे बाद में लेकाटू, रोगी को सेव खिलाओ, काट कर, रेकाट ना बाद में चला गया, रोगी को खिलाओ, काट कर सेव गलत, आंसर नमबर ए वाला ही लॉक कर दो बेटा, ए वाला ही लॉक कर दो, कोशन नमबर मेरे बच्चे 264 शुद वाक्य बताईए बेटा कौन सा है वह प्रमाण सहीत अपनी बात बताईगा वह सह प्रमाण के साथ जो सह प्रमाण के सहीत अपनी बात बताईगा यह के लगाने क्या जरूरत है प्रमाण सहीत बोल दीजिए वह सह प्रमाण और सहीत भी गलत answer number A वाला लोग केजिये यार वह सैं परिमान बात बताएगा वह प्रमान सहित अपनी बात बताएगा तो वाक्य का शुद रूप क्या होगा एक कोश्चन और याद आ गया बेटा विंद्यान चल पर्वत हरा भरा है इस बाले कोश्चन में बेटा बालक बड़े परिशान रहते हैं जबकि हमें कहना चाहिए इस परवत का कोई मतलब नहीं थो में आरे भी या विंद्या contrad과 भरा है हमें बोलना चीचे विंद्यान चल हरा भरहर है तो उसमें इत्वमेटिक सामिल है पर्वत गलत है सिंपल सा बोले श्याम सीच रहा है जल तो आपको आना गलत प्रियोग कर रहे हो ठीक है श्याम पौदे को जलसे सीच रहा है गलत क्या सीचने के लिए और दवाई भी आती है कोई जलसे सिस्टे जलसे हमको बोलना चाहिए आंसर नंबर सी वाला शाम पौधे सीच रहा है तो वाक्य बिल्कु सटीख है बिल्कु सही है हमें कम सब्दों में अच्छी बाते बोलनी चाहिए ठीक है ना बिल्कुल बेरे बच्चों यह दिएगे वाक्य में रेखांकी तंसको पृति स्थापित का मतलब है बदलो बदलना बदलना पृति स्थापित करने के लिए सबसे उप्यूक्त विकल्प का चैन करें आयोग की रिपोर्ट सरकार के समक्ष समर्पित की गई समर्पित तो वह है कि हम चोर है जाकर कि हमने अपना समर्पड कर दिया सरकार मार लो पीट लो हम तो तुम्हारे पास आगए अरे नहीं हमने काम दिया गवर्मेंट ने हमें हमें वह काम करके देना उसको प्रस्तुत करना है क्या उसमें कोई सही गलत और सही है तो कुछ बत बीटा एक बात बताऊं आपको विद्या के मंदिर में खड़ा हूं कि इक मैंने अंद का अंड तो घर से चाय पी गया तहीं है याँ चाय पी लिए दो चाहा नमकीन के दाने खाली हमना मैंने खाना नहीं खाया सच बता हुँ आपको दिल से महनत करो यार महनत करो तु जरूर काम्याव होगे याद ठीक है मेटा उस मा के लिए उस पिता के लिए उस घर के लिए उस बहन भाई के लिए जिनको जर्रत है तुमारी यार उनके लिए थोड़ा सा कष्ट करो तुमारा थोड़ा सा कष्ट करने से तुमारा थोड़ा सा कष्ट करने से मेटा हर घर में वो दीपक जल सकता है खुसाल में बेटा नोकरी की महक अलग होती है याद रखना जब दोस्त साथ का नौकर हो जाता है न तुम नौकर नहीं ओ पाते जिन्दगी में काम्याब नहीं ओ पाते तो वह आपको जो ट्रेंणिग जाता है तो अपना बक्सा जो रहता है उसका और काला पेंट करके तुम्हारे सा रह जाता है किसी कारण वस तो फिर यह माल लीजिए दिल पर चुरिया चल जाती है क्याते हैं तुने दिल पर चलाई चुरिया तो बेटा चुरिया हो जब चलेंगी याद रखना नौकरी नहीं मिली तो चलो महनत करो मजा आलो सब कुछ बढ़िया होगा ठीक है चले मेरे प् जाता है फिरे एक नंबर अजाता याद रखना उस बात को महनत करो अइंस्टीन के पास एक विचित्र बुद्धी थी एँस्टीन के पास एक एक बुद्धी थी या एँस्टीन के पास बताई मैरे साथ यो कैसा आंसर होगा है अजा नता है टेटा देविये भुद्धी क्या वो भगवान थे अंस्टीन महीं बेटा वो एलोकिक नहीं थे वो लोगसि सलोक सेही ठेक है वो विचित्र कि नहीं बोलोगे उनकि वो एक अलग चित्र नहीं था वो ताधन बाला की था मेरे दोस्तों बेटा उसके पास एक विलक्षन बुद्धी थी आंसर नंबर ए लगाओ मेरे प्यारे बच्चो ए वाला राइट एना याद रखोगे वेरी गुड़ चलो कोश्यन नंबर मेरे भाई 268 लिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चेन कीजिए देखता हूं कितरे प्यारे बच्चे याद करेंगे बोलिए मेरे भाई बोलिए वी इच्चो सब बोलोग बताईए कि इंटो एकशें जो महीना होती है यो पड़ी निए विदुशी बोला जाता है मेरे प्यारे पुरुश होते हैं जो पुरुश होते न पुरुश वह और तो अब तुम समभंद अंसर है कि विदूशी महिला ती या विदूशी महिला थी तो सब्सक्राइब अनसर नमबर बी वाले को लोग कर दो बस वेरी गड़ चलिए लिकित वाक्यों में से सुद्ध वाक्य का चैन कीजिए जीवन और साहित्य का एगाद संबंध है एगाद तो उसे बोला जाता है जिसकी गहराई का पता ना हो मेरे बच्चों ठीक है जीवन और साहित्य का संबंध है यह बात सही है जीवन और साहित्य का निकट निकट को पास थोड़ी जीवन और यह साहित्य को वस्तू है यह कोई बेटा ऐसी प्राणी यह जो निकट रहते हैं नहीं ना गोर होता है बेटा किसी गंद को घोर अपरात क्यों ने बहुत गलत काम कर दिया उसके ल बताई इसके लिए सबसे उच्छी त्विकल्प कौन सा होगा मोना जात जुन जुनु वाले नमस्कार भाईया नमस्कार आप आप आगई जलिए धर्म के कामों में सहयोग करना चाहिए तो बेटा बताओ कौन सा अंसर आपका राइट होगा मैं थोड़ा सा कलर अच्छा सा लेलू चमक साथ चमनकने वाला चलो बताइए बीटा तो बेटा क्या कहेंगे यह धर्म है धर्म धन एक तो बेटा हमारी वर्त्री क्या बन जाएगी धार्मिक है न तो बेरे प्यारे बच्छो आंसर नंबर हो जाएगा सी धार्मिक जिसके लिए सी वाला लौक करती जीए भार्मिक कामों में सहयोग करना चाहिए कोशन नंबर 211 विद्यापती के पद गाये जा सकते हैं तो बताइए इसके राइट आंसर क्या है पीने योगे है पे है किसी को प्रदान किया जासता है प्रदे है छुपाया जा सकता है गोपनी है ठीके मेरे बच्चे हां सर गलत हो ग तो बेटा पिंक है किसी की बेटा याद आती है किसी की का बेटा दकार जिंदके बन जाए याद कर और यादी की सब्कॉत सब्सक्राइब ठीके लग्डर्य ये गे है, ठीक है बई, ठीक है मेरे बच्चे, तो ऑफसन नमबर D वाल लगई, पूश्यन नमबर सवीता पढ़ना लिखना जानती है, तो बेटा पढ़ना लिखने के लिए, आपको कौन सा इन में से चारो विकल्पों में से उचित विकल्प लग रहा है, जो मेरे प्यारे बच्चे इसमें सटीक बैठेगा जदी मैं कह दू सभीता साक्षर है सभीता श्वार्थी है सभीता अपड़ है सभीता निरक्षर है के लिए व Конे का मतलब पढ़ी लिखी है ए वाला कि वाल किैंद है छी निमन वाक्यों में अनुप्योग समभंधी दूर करकी करने के लिए रेखांकित भाग को उचित विकल्प चुनकर प्रतिस्था पित करें हिंदी साहित्ते में आचारिय राम चंदर शुक्ल एक बड़े व्याक्याता माने जाते हैं तो बेटा इस वाले विकल्प के लिए रेखांकित जो भाग है इसके लिए इनमें से कौन सा उचित विकल्प ह ऐए आचारिय राम चंदर्सुल एक बड़े वरच्चा के चर्टे हैं गलत एक क shops विश्लिशक माने जाते हैं ऊच्छे जानकार माने जाते है एक बड़े साहित्तिक माने जाते हैं एक बड़े अच्छे वक्ता तो बेटा वक्ता भी गलत और यह भी और सी में से आंसर बता दो को यह हैं तो सर बीस में से बीस आ रहा है नवादा बिहार से बहुत बढ़िया मेरे दोस्त तो बेटा एक विशले शक जी हैं जो उसके बारे में पूरा जानते है जो देते साहित्यक्ट के लिए तो बेटा लगाएंगे यह जो आया यह घलत हैना यह सब लोग यहीं चीज तो पभड़ने है लिख रखिये तो बही कुछन प्रकर attendees कि यह संबसे उच्छित सबसे बहुत टाई इस वाले और कि लिए सबसे उच्छित क्याइए यह फिरत्थिक वारत horm ज्यान जिए सामजी न और चाहिए व्यावाहरिक उन warfare वकauftर जम्हाइर्ट करिक जना चाहिए कि इस सिक्ष्षन में देखता हूं कितने तो सही आंसर करते हैं उत आधा तर सभी का आंसर सी आ रहा है बहुत बढ़ीया सी आंसर ही शही होता है ठीक है असाली स्थिक ज्यान सबको नहीं होता वेवारिक ग्ना जरूरी है क्योंकि भारत की वासी इस थो तो हमें अपने आप में व्यवार अच्छे से करना चाहिए सामाजी नहीं बेटा व्यवारिक आंसर नंबर सी वाला लोग करना 275 बेटा नेक्स्ट कुश्चन आपके सामने निमने वाक्तियों में रेखांकितंस के स्थान पर सबसे उप्युक्त सब्द का चैन विकल्पों में से कीजिए इंद्रा गांधी भारत की राजनेता थी बताइए वच्चों इसकी जगह क्या आएगा आपको पताए राजनेता तो भाई आप पुरुष होते हैं ठीक है तो बेटा राजनेता थोड़ी बोलेंगे इनको बोलेंगे हम राज नेत्री थी क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों नेता का इस्त्रिलिंग क्या होता है नेत्री होता है अभी नेत्री होता है तो भाई यह चीज आप याद रखो भा या ओप्सन नंबर बी लगा दो राजकुमार का राजकुमारी होता है यार याद रखिएगा कोशन नंबर नेक्ष्ट निम्न लिख्त में रेखांग कि खंड के स्थान पर प्रियुक्त होने वाले सबसे उप्युक्त विकल्प का चैन करें ह ног अभकानी में थूस भरा था क्या है मैंने मानल यह इत कब बना दिया इत कर दोब मैं पाणी यए तो पानी रुरू है यार मानी लिक्वीड जरब है तो भी है वो फैसा ठस थोड़ी बढ़ेगा ना चकाचक भरेगा ना फलम फल भलेगा वो तो लबालब उपर तक भरेगा लबालब ठीक है क्या भरेगा बेटा लबालब भरेगा उपर तक आंसर नंबर सीवाला याद रखिए क्योंकि बेटा लबालब उपर तक भरा हुआ है थोड़ा सा हिलाती जल चलक जा प्रियुक्त वाक्य में रेखांकित सब्द के इस्थान पर उचित सब्द क्या होगा कि इसका अंसर सब्यारे बच्चे देंगे एक बार कि इसका चस्मा भूल गया वह कुछ चस्मा भूल गया नहीं वह अपना यह बेटा एससी जीडी में आए हुए कोश्चन सभी पर एक च्छा में ठीक है ऐसे कोश्चन पूछे गए थे एक बच्चा सुबह कह रहा था दो फैर जब किलास उरू हुई थी सर जी हलका कोश्चन है बेटा हलका नहीं ऐसा ही पूछा जाता है अम मैं तुम्हें दुनिया वर की महावारत पढ़ा दूँ उससे कोई फायदा न अब कर दो लूँ तो भगवान राम राजाजनक के यह काफूर हो गया गए राम की वानि से जब तुम्हें पता है जब भगवान राजाजनक के दर्बार में पहँचे थी गोगी तुम्हें पता है नहीं अपनी यह है धनु से कर दूँगा तो जब राम लक्षवन वहां पॉस्ते हैं गुरू जी थे उनकी द्रोणाचारिये ते रायत कौन थे मुझे नाम धन्य आरण गुरू का तो उन्हें जब धनुस उठाया राम ने थोड़ा सा ते जवाजें बोले तो परशुराम का गुस्सा चरम पर था बेटा बहुत गु गया अभियान काफूर हो गया तो मेरे बच्चे सबसे सटीक आंसर वोगा जो अभियान अभिमान का ही एक पर्याय होता है जिसके लिए उप्सन में बी आपका राइट होता है कि याद रखना विश्वा मित्र अच्छा बहुत बढ़िया जेलिए 15 अब्सें निमिक्त् वा तब्द से बदला जा सकता है, जिस से वाक्य के अर्फ में कोई परिवर्तन ने हो। पिरती दिन रियाज करने के कारण वह पिरवीड हो गया। पिरवीड का मतलब किसी कारे में हुश्यार हो गया, दक्ष हो गया, बहुत जादा माहिर हो गया। तो बेटा बताईएगा रियाज के लिए सब्द होता है किस चीज का अभ्यास प्रैक्टिस अभ्यास बेटा अभ्यास के करने के कारण प्रिवीड हो गया तो प्यारे दोस्तों आंसान नंबर भी कसरत मतलगा दे ना कभी यह डंड मारने लग जाओ जिम करने लग जाओ है ना मिलकुल चलिएगा कोशन नमर 210 निमलित में से दिये गए वाक्य के रेखांकित भाग को उचित वाक्य खंड से पिर्ति स्थापित करें मतलब बदलें बोली बेटा हमारे गले में पराधिंता की बेडियां पड़ी थी तो बेटा एक बात बठाओ जो गले में थुड़ी डाली जाती है बेडि बेटा हतकडियां नहीं बेडियां तो आंसर नंबर सी वाला लॉक करिए ती वाला सही है और किसी की तरफ मत जाना सी वाला लगाना बेटा कुछ बच्चे डी लगा रहे हैं गलत डी पराधिंता का मतलब है दूसरे के अधीन रहना दूसरे के घुलाम बन कर जीना निम्न अक्यों में रिखांगिस स्थान पर सर्वोचित विकल्प चुनिएं मिलनसार फार का मतलब समस्ते सबसे मित्रता दोस्ती का भाव रखता था इस लिए उसंने कई अपने डे अपने बना लिये वाल भीना लिए और बना लिए बहा हो मिलन सार था तो बिटा अपने नहीं अपर क्या लिखेंगे आप लोग बना लिए तो बैटा डि¥ आंसर आप लोगों को इसी पिरकान लिखना है देखो जीडी के पूछी वी कोस्टन है कैसे कोस्टन थे जीडी में मैं बता रहा हूँ आपसे 5-6 मिनट में आप लोग 20-20 कोश्चन करेंगे और आप लोग आ करीब बताएंगे कि सर जी 20-20 होगे आप मज़ा आ गया ठीक है दोस्त चलिए बेटा अब आता है हमारा next topic रिक्तिस्थान रिक्तिस्थान क्या है यह वाक के शुद्धी के अंदर ही आता है वैसे तो और यह भी पता नहीं होता रिक्तिस्थान किसके उपर देदे किसी राजनेता के उपर देदे किसी अच्छे लेखक के उपर देदे किसी भी किसी के उपर दे सकता है वह उसके मन की इक्छा है जो भ भारत भारत डैस देस है। ओप्सन नंबर ए मैंने बोला भारतियों का भारतियों का बी आंसर दिया मैंने वेटा अंग्रेजों का दिया मैंने मुगलों का दिया मैंने जैनियों का तो आप किस विकल्ब से वाक्यों को पूर कर देंगे आप भारत भारतियों का देस है पेरी सिंपल बीटा आंसर नंबर ए लगा का आगे बढ़ जाएंगे ऐसे कुशन आपको परिच्छा में मिलेंगे मेरे डैस निकल गई ब मैं थोड़ा ध्यान से देना अंसर मेरे दाथ निकल गए मेरे दर्सन नीकल गए मेरे अस्ताक्षर निकल गए मेरे प्राण निकल गए सभी सब्द बहु वचन है यह भी याद रखना लेकिन बेटा निकलने की जो किरिया है वह एक के साथ ही होती है कि एक यह ना अरे भीया मेरे तो भूत को देखकर प्राण निकल गए मैं तो डर गया याद मैं तो मिदम डर गया पता निक्या हो जाएगा भई तो बेटा मेरे प्राण निकल गए अंसर नंबर डी वाला लोग करी है कि वेरी गुड्ड सभी का अच्छा अंसर बहुत सुंद से देस पिरभावित हूँ मैं उसकी बुद्धी मानता से कम पिरभावित हूँ जयदा पिरभावी हूँ बहुत पिरभावी थू थोड़ा पिरभावी तुक्या भरेंगे आप लोग इस वह कालब को चित करने के लिए लिए बाग्य को पुरा सार्थ ठक्ता देने के लिए तो जब कोई चीज आपको अच्छी लगती है तो आप क्या कहते है यार उसकी बुद्धी मानता से तो मैं बहुत पिरभावित हूं भई मुझे बहुत ही अच्छा लगा तो बेटा आपका अंसर एकदम सटीक आएगा बहुत पिरभावि सबसे सही विकल्ब चुनना है इसी तरह के आंसर देगा कम प्रभावित हूं तो मैं तो नहीं हूं बहुत ऐसे भी बोल सकते हैं लोग लेकिन बेटा हमें यह नहीं देना हमें वहाँ पर बैहस नहीं करनी भारती कौन सी संग्या बेटा जाती है जहां पर कोई चीज बहुत सवितान स्कल्द्व द्वारा पूर्ति करें इस ग्रांट की सामाजिकत अतियंत संदिख देए इस ग्रत की अटिहासिकत युवत और ऐसा आंथा संदिख ए बोले दोस्तों है कि आतिहासिकता को सुचत्य का वा nhất परता की एक्दम सिंहीं सेच्वत रया होता है वो बोलेंगे हम लोग इस गिरंत की इस गिरंत की अतिहा सिक्ता अतियंत संधिक्द है तो प्यारे बच्चे आंसर नमर सी आपका राइट हो जाएगा यहीं सब जुन्ना है सर जी संख्या कम हो गई संख्या दिल से कम हो जाएगी बेटा संख्या हो जाए कम मैं पूरे मुझे क्या मिलेगा कभी आप जिंदगी में मुझे मिल गए तो सिर्फ मुझे एक बार यह कहां नीदत सर ही तो पहचान तो लोग है नहीं बॉर्डर में मिल गए कहीं किसी सहर में मिल गए इतना तो आप लोग कर लें ना चाय भी मत पिला ना बस प्यार से दुआ सलाम कर सब कुछ मिल गया इस थानों की तविकल्ब द्वारा पूर्ति करेंगे रहेंगे और तम्मान का घूट पीते रहेंगे यहां कब तक सहते रहेंगे और अवगुण का घूट पीते रहेंगे तो बेटा आनसर तो इनमें एक ही राइट होता है बीवाला हम कब तक सहते रहेंगे और अपमान का घूट पीते रहेंगे तो मेरे प्यारे बच्चो आनसर नमबर बीवाला होगा पोशन नमबर 286 रिक्ति स्थान की उचित विकल्प द्वारा पूर्ती करें भारत ने चंद्रियान टू लॉंच किया है भारत ने सूरिय टू लॉंच किया है भारत ने नक्षत्र टू लॉंच किया है या भारत ने चंद्रमा लॉंच किया है तो सभी प्यारे बच्चे ब तो बेटा आपको पता है भारत ने चंद्रियान टू लॉंच किया है चंद्रियान टू लॉंच किया है तो भहिया आंसर आपका कौन सा हो जाएगा बेटा आपका एवाला हो जाएगा वाक्य पूर के लिए क्योंकि ये तो लॉंची नहीं किये गया इतना तो घ्यान करना पड़ेगा भई ठीक है आईएगा कोश्चन नमबर मेरे प्यारे बच्चो आपके सामने 287 बाड के कारण जान माल की बिटा SSC में आई हुए कोश्चन है ठीक उप्यूक्त वाक्य में रिक्तिस्थान की पूर्ती उप्यूक्त विकल्ब द्वारा सब्द द्वारा कीजिए तभाई हो चुकी थी विनाश लीला हो चुकी थी रंजीस हो चुकी थी आउगाई हो चुकी थी ठीक है तो प्यारे बच्चे हमको कहना है बाड के कारण कारण जानमाल की तबाही हो चुकी थी सब कुछ तबाह कर दिया था सब कुछ नश्ट हो गया था मेरे प्यारे बच्चो ठीक है very good question number by two double eight विकल्पों में दिये गए सब्दों में से उचित सब्द को चुन कर निम्न वाक्य पूर्ण करें हमें प्रकर्ती का बुरा, रूप होता है प्रकर्ती कुपी थोकर अपना रूप दिखाती जब प्रकर्ती नश्ट होती है प्रकर्ती का बुरा रूप होता है तो प्रकर्ती क्या दिखाती है अपनी कल्यानकारी रूप दिखाती है एहितकारी निर्मानकारी विनासकारी जब प्रकर्ती को छेड़ छाड़ कर दी जाती है तो बेटा वो विनासकारी रूप दिखाती है अपना विक्राल रूप जो भी उसका विक्राल रूप होता है क्योंकि बेटा आप जानते हैं पिरकरती में पेड़ पोधे को काटना किसी भी चीज़ के Sieg के जादा अस्तर छेप करना वो हमाले क्या होता है बच्चों, हितकारी होता है, हमें परिशानी का सामना करना पड़ता है, कैंसर रोक बड़ा डॉट डॉट है, कैसा है बेटा, कैंसर बुड़ी बीमारी है यार, ठीक है, मेरे पिता जी इस बीमारी में ही चले गए, ठीक है, इससे बुड़ी बीमारी नह प्रियाज नहीं होता बड़ा दिकार चीज है चलिए वे भाई कोश्चन नमर 291 पीत आंबर देखो बेटा एससी में आया हुआ कोश्चन है यह जीडी में सब लोग बताना दो हजार तेईस पीत आंबर का अर्थ क्या होता है पीत का मतलब पीला आंबर का मतलब वस्त्र तो बेटा पीला जो वस्त्र है पीली रंग का जो वस्त्र है वो पीत आंबर क्यालाता है ठीके मेरे बच्चों तो बाकी तो पील रंग का व्यक्ति रथ आकास नहीं बेटा आंसर हमारा ए वाला लॉक होगा तो प्यारे दोस्त नमबर एको ही लॉक कर दीजिए वेरी गुट पोशन नमबर बेटा 291 रिक्तिस्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्तु सब्द का चैन कीजिए तो बेटा बताएंगे आज अंतियोदय प्रतियोगता नहीं होगी आज अंतियाक्षरी प्रतियोगता नहीं होगी आज अंत्याक्ष्री पृत्योगता नहीं होगी तो बेटा इसमें हमें आंसर नंबर जो भनना है वो अंत्याक्ष्री भनना होगा बेटा और मेरे प्यारे बच्ची अधी अनुश्वार की जगे आधा ने भी मिल जाए आपको तो परिशान मत होना क्योंकि मेरे बच्चों अंत्याक्ष्री ऐसे ही लिखा जाता है दौनों परिकार से ठीक है ना वेरी गुड तो भी आंसर आप लॉक कर दीजी निम्न वाक्यों में रिक्तिस्थान की पूर्ती कीजिए तो बेटा कहते है राष्ट की दान के लिए सहीदों ने अपना बलिदान दिया राष्ट की सान के लिए सहीदों ने अपना बलिदान दिया राष्ट की आन के लिए सहीदों ने अपना बलिदान दिया ये राष्ट की बान के लिए तो बेटा गलत है ये भी ये भी आंसर नमबर B वाला ही सबसे सठीक होता है राष्टर की सान के लिए राष्टर की सान के लिए के लिए सहीतों ने अपना बलिदान दिया ठीक है बेटा तो आंसर नमबर B वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा question number 24 बताएए बच्चे बोलिये प्यारे बच्चो चलो बेटा रिक्तिस्थान को भरने के लिए सबसे उप्यूक सबचुने महंती व्यक्तियों के लिए जीवन में कुछ भी नहीं कुछ भी डैस नहीं तो क्या नहीं है बेटा खाली नहीं है दुरलब नहीं है भरा नहीं है बेटा नामुम्किन नहीं है कुछ भी असंभव नहीं है यदि वो जो चाहें वो मेरे प्यारे बच्चे प्राप्त कर सकते हैं जो मेहंती परिशर में होते हैं व्यक्ति वो कुछ भी हासिल कर जाते हैं सरजी 293 गलत है यहार बड़ा खराब कर दिया इसमें सान नहीं आएगा तो क्या प्रस्तान का मतलब क्या होता है जिसके लिए हम उसके जंडे को दाग नहीं लगने दे सकते अपने राष्ट को कुछ को कुछ को उड़ा देंगे तो तुम उसकी सान के लिए जीवन से जीवन स किरिसन ने गोपियों की मट्की डएस दी तो बेटा तोड़ दी मरोर दी फोड़ दी जोड़ दी अब कुछ बच्चे कहेंगे तोड़ दी बेटा सर जी कुछ तोड़ा, बेटा कोई वैसी चीज जाती यहिए। यदि किस्टी में कुछ भरा हुआ है तो फोड़ी जाती है तो मेरे प्यारे बच्चे ये क्या कर दी फोड़ी तोड़ी नहीं बेटा फोड़ी ऑप्शन नंबर सी आएगा ठीक है ना फोड़ी तोड़ी मत कर देना कोई वस्तु वहती तूड़ जाती लेकिन किसी भरी हुई है उसके अंदर और उसे फोड़ते हैं मटकी फोड़ी जाएगी मेरे दोस्त गुबारा फोड़ा जाता है याद रखना ठीक है यह जो बच्चे होते ना सर्जी वह वाला गलत अरे बे सिकायत की जाती है सिकायत क्यों की जाएगी बेटा तारीफ कौन कर रहा है उनकी सब बुराई कर सकते हैं तो बेटा प्रसंसा नहीं प्यारे बच्चों निंदा की जाती है उनकी निंदा लोग उन्हें कहते हैं अरे बेकार बालक है निंदा की जाती है तो प्यारे बच्च विपत्ति में भी डैस नहीं होता क्या नहीं होता बताइए धीर नहीं होता धीर का मतलब समझते हैं अपना होसला विपत्ति में भी दुखी नहीं होता विचलित नहीं होता आवर्ती नहीं होता तो इस दोनों विकल्ब तो आपके एयोग्य है तो बेटा आंसर होता है जो व्यक्ति धहर येवान होता है धहर धीरज रखता है तो बेटा भावना से प्रसेंस से रहता है वो व्यक्ति कभी विचलित नहीं होता वो हमेशा confidence के साथ रहता है तो बेटा option number C आपका right हो जाएगा अब आते हैं बेटा संग्या और तुमको पता है संग्या किसे कहते हैं संग्या का मतलब होता है बेटा जो भी उमारे इस प्रत्वी पर कोई चीज है कोई वस्तू है उसकी पहचान है तो संग्या का मतलब होता है बेटा पहचान नाम मानते हैं न तो संग्या का मतलब नाम है यह पैंसिल है तो संग्या है कोई वस्तू कोई स्थान है कोई भाव कि जो नाम से करन लगा कि मैंते अच्छी मिठाईे है तो मिठाईा पैठाई है तो मिठाई बैफारे भाई हर anderen horses संग्या जिसकान पहचान लें जान दें वो संग्या है ये बोतल रखी है पानी की संग्या है ये बोड है संग्या है ये कैमरा है मेरे सामने संग्या है लाइट है संग्या है हर चीज संग्या है दोस्तों ठीक है चलेगा तो प्यारे बच्ची बात आप समझते हैं ही पर समझा देता हूं संग्या मूल रूप से दो प्रकार की होती ह आप से पूछा जाए कभी भी कि मूल रूम जो होता है संग्या जो जडसी जब संग्या का जन्म हुआ कितने प्रिकार की थी दो प्रिकार की एक जन्हाना एक तो है मेरे प्यारे बच्चे वास्त्विक वास्त्विक और एक है बेटा एवास्त्विक एक है मेरे प्यारे बच्चे एवास्त्विक ठीक है ना तो वास्त्विक संग्या जो होती है अब इन में से संग्या निकलती है दो संग्या हमारी मूल संग्या होगी इन में से वास्तिविक और एवास्तिविक से संग्या होगी बहित बटे तो बेटा जो व्यक्ति वाचक होती है नमबर एक तो होती है मेरे प्यारे बच्चे व्यक्ति वाचक नमबर दो होती है बेटा जाती वाचक इसी भी चीज की जाती है जो जाती तो होती है लड़का एक जाती है लड़की एक जाती है कुत्ता एक जाती है पसू एक जाती है पैन एक जाती है कपड़ा एक जाती है ठीक है बच्चो मानते हैं आप लोग मिलकुल अब बेटा एवास्तिक में जो होता है वो होती है भाव वाजग कर लिचे है इसे तो हम देख सकते हैं इस बेटा हम देख भी नहीं सकते हैं भाव तो बच्चों ध्रेश्चे होता है माली जिए मैंने गरम गरम चाय का कप उठाया और मेरी उंगली जल गई तो मिल्कम भावी तो अरे यार जल गया मैं तो अब यार कितना गरम था है न यहारे प्यारी में और जिस चीज का नाम लेकर हम पुकार ले अरे राहूल इधर आओ अरे मोहित कहा जा रहा है भाई तो बेटा ये क्या है ये व्यक्ति है मैंने कहा मुझे कल दिल्ली जाना है तो व्यक्ति है दिल्ली एक मात्रस है जो चीज दुनिया में एक है वो व्यक्ति है जो चीज दुनिया में बहुत सारी है वो जाती है मैंने कहा लड़का अरे लड़का कहां कौन खड़ा है तो लड़का एक थोड़ी यार अनेक लड़के है नाम से पकारूंगा तभी वो व्यक्ति है यदि मैं लड़का कहा रहा हूं तो वो जाती है मैंने कहा रहे लड़की कौन खड़ी है तो लड़की एक नहीं है लड़की यादब दोस्तों कोई अनेक व्यक्तिकार्य करते हैं मैंने अध्यापक गिस्द्र करते हैं मैंने कहां नीरज रवी रवी एक विस्यस लड़का है रव द्ट्र सब्र दोस्टों तो यही चीज है आपको ध्यार नहीं होता है और जैसे-जैसे के वैसे डिसकस करते रहेंगे अच्छे से चलते रहेंगे आपने एसे विव्यकतिव होता है जाति वाचक भी पह वाचक हुटा सब्सक्राइब नाम का मतलब थोता है के वल नाम का मतलब थोता है सबका नाम बस ये बात दोनों याद रखना चलिए तो answer number C इसका right हो गया सभी का बढ़ी answer आया है और बेटा जाती वाचक संग्या के ही दो भेद और निकलते हैं उनका नाम आप अच्छे से जानते हैं नमबर एक तो होता है उनमें होता है बेटा पधार्त वाचक पधार्त वाचक और नमबर दो होता है मेरे बच्चे स्की का दूसरा भेद होता है बेटा सम्हू वाचक यह जाती वाचक के भेद होते हैं याद रखना जाती वाचक के भेद होते हैं अब मैंने कहा सोना सोना कौन सी संग्या है पधार्त मैंने कहा चांदी कौन सी संग्या है पदार्त है ना इसे दिरवेवाचक भी कहते हैं और याद रखना है दिरवेवाचक ठीक है मैंने कहा पानी कैसी संग्या है दिरवेवाचक मैंने कहा दूद कैसी संग्या है दिरवेवाचक है यह वाली धान रखेंगे मैंने कहा कि राज् समुवाचक मैंने का भीड कौन सी संग्या है समुवाचक मैंने कुछी पद का नाम लिया राज्यपाल राष्ट्रपती प्रधान मंत्री बेटा सब क्या है समुवाचक सब क्या है जाती वाचक है यह ना यदि मैं किसी पद का नाम लेता हूं तो जाती होगी राज्यपाल किसी भी पद का नाम लूँ तो उसे जाती लगा न आप लोग ठीक है याद रखेंगे आप लोग चलिए कुश्चन आता है वैसे ही कुश्चन आगे डिसकस करते रहेंगे सैना समू पुलिस वकील है ना और तुमारे जितने भी यह सैना समू तो आपके सैना तो समू इसमें आ जाएगी समू आचक में पुलिस भी समू में आ जाएगी अब तुम कहने लगो कि Watts का नाम जैसी कि पद न ले पहले भी समझी हुई है अब चलते हैं जैसे जैसे कोश्चन आएंगे वैसे वैसे आप पढ़ते रहेंगे व्यक्ति वाचक संग्यान नहीं है कौन सी नहीं है तो बेटा त्री पटक एक जैनियों का ग्रंथ है भारत एक देश है विशेश देश है कुछ दस भारत तो है नही ठीक है बेटा गंगा एक राष्टे नदी है और मैंने कहा नदी देखो मैंने कहा गंगा तो बेटा ये व्यक्ति वाचक में आएगी ये व्यक्ति वाचक में रहेगी और मैंने कहा नदी तो नदी बेटा एक जाती में रहेगी और बच्चो जिस सब्द का बहुवचन भी बन जाए मैंने कहा जातियां नदियां पर लेक बन गया न, इसका बहुत वचन तो यह जाती होगई को याद रखना इस बात को भी तो भीटा लेकक लेकक कैसी संग्या है लेकक व्यक्ति नहीं है लेकक जाती है, बहुत सारे लेखक है यार, एक लेखक थोड़ी इस दुनिया में, ठीक है बच्चा, तो बेटा ये कौन सी संग्या है, आपको लगाना है सर जी, ये जाती वाचक संग्या, ऐसे कोश्चन आप से पेपर में पूछे जाएंगे, जो याद रखने है न, वेरी कुट, अब कुश्चन आया, नेक्स्ट तीन सो नंबर आचुका है, व्यक्ति वाचक संग्या सब्द चुन कर बताओ, मोहन एक परिश्रमी और इमानदार बालक है, तो बेटा बालक तो एक जाती है, इमानदार उसका गुण है, परिश्रमी उसका गुण है, तो आपको व्यक्ति चुनना है, व्यक्ति तो भहिस में मोहन है, मोहन ही तो है, व्यक्ति जिसका नाम लेकर हम प्रॉपर विसेयस नाम से बोल रहे है, जो चीज विसेयस होती है, जिसे हम विसेयस नाम से जालने, वेटा व्यक्ति होती है, याद रगने, ठीक है, पूश्यन नंबर 301, निमलिक् ब्हाव वाचक है कमाईनी एक विसेस ग्रंथ है विसेस उपन्यास है किसका है कि मिठास आया ये तो व्यक्ति नहीं है, तुमने कहा लखनव, एक विसेज है, आम एक जाती है, बुढ़ापा बेटा एक भाव है, है न, किसर जी उसे बुढ़ापा आ गया, उसके पिता जी को अब, तो बेटा ये बुढ़ापा क्या हो जाएगा आपका, ये आपका भाव वाचक हो जाए ठोलेगा आम कैसी संघ्या है, आम एक नहीं होता रहुत सारे आम होते हैं, बहुत साहीं नसừa होती हैं, प्यारे बच्चे लखनव, ये व्यक्ति है मंगता एक जाती होती है बिटा जो मांगने का कारे करती है वकील एक प्यारे बच्चे जाती है पुस्तक बिटा एक नहीं होती बहुत सारी है क्या है मेरे बच्चों जाती है और इसका पुस्तकें बना लेंगे आप लो लेकिन ऑप्सन नंबर ए देखो राम एक विशेस लड निम्न में संग्या सब्द बताओ कौन सा होगा निम्न में संग्या सब्द बताओ कौन सा होगा देखो पुराना मैंने लिखा पुराना कपड़ा पुराना कपड़ा पुराना घर पुराना घर ठीक है मैंने बोला नीला नीला जंडा नीला जंडा नीला जंडा नीला कपड़ नीला घर ठीक है बेटा नीला घर अलर पुतवा लेते हैं ना नीला नीला घर ठीक है जैसे आपसे कोई पूछ ले के भाई तुम्हारा उस गली में घर कौन सा है भाई जो नीला पुतरा हो ना जिसमें पुता ही नीली हो रही हो मेरा है ठीक है कि मोटा मोटा उता है मोटा अनाज मोटा लड़का लेकिन दिली जो है यह तो मेरे प्यारे बच्चे व्यक्ति वाचक संग्या हैं हमारे देश की राजदानी भारत की व्यक्ति वाचक यह तो यह आप गलत कैसे कर सकती है तो आंसर आपका राइट होगा नहीं होगा और यह विशेशन पुराना नीला मोटा यह क्या है बच्छों विशेश्ता बता रहें किसी घर की लड़के किसी आदमी की ना बच्छों तो एंसर लॉक कर दीजिए पूशन नमबर नेक्स्ट विरे प्यारे बच्छों बताइएगा घर पह बाड नदी कि संग्या का भिक कि संग्या भेद के अंतरगरता आती हैं पताइए यह अंसर तुम लोग दो भूकमप देखो बेटा जैसे मैंने कहां भूकमप भूकमप लहर लहर आंधी अंधी तूफान यह जितनी भी प्राकरति घटना होती है बेटा यह जाती होती है या तो मेरे प्याइर बच्चे घयर बहुत सारे पखाड बहुत सारे नदी पहुत सारी है तो बेटा यह जकाता इक है विक्शेशन पीछे आपने पिरति वर सहर में भूकमप आज आता है वाक्य में किस प्रकार की संग्या है अब बता दो बेटा पीछे विबता कर आया हूं आपको भूकंप लहर आधी बार तूफान यह जो जितनी भी प्राकर्ति घटनाएं होती है यह सभी जाती वाचक के अंतरगर्त आती है तो बेटा भूकंप आ गया तो मेरे ब जब नाम होता है गुणा होता विशेशन मैंने जैसे लिखा कि अंसा नें निम्लिक्त में से कौद्ध जाथी वाचक संग्या की करें मिठास करसा अब तो पेटा अभ इसमें मीठा होता तो मीठा तो विशेशन होते जैसे मैंने कहा पल्मीठा है लेकिन इसमें मिठास तो मिठास क्या है अपकी ब्हाववाचक संग्या Ofaster व्यक्ति वाचक संग्या आप तुम फॅउगे थोड़ा सा किनी क्या है यह आपका दिरव्य वाचक क्या कि पधार्त कह सकते हैं अ कि एक डोस्तों करमचारी आपर करमचारी सब यहां पर यह जाती वाचक ना दे करके यह कह देता सम्हूँ वाचक कि तब भी आप करमचारी पताते क्योंकि जाती वाचक का भेदी तो ठोड़ी आया भगवाण जी के पास से जाती वाचक से दो भूण निकले द्रव्य और समू तो इसलिए लेकिन उसने इस पर्ष्ट कोश्चन ना पूछ करके समू ना पूछ करके उसने किवल जाती वाचा की पूछ किया तो यह इसलिए आपको करमचारी लगाना याद रखना एक हमारे देश में जैचंदों की कमी नहीं है तो बेटा जैचं पानी पी के दकारी आती और क्या ता एक दो बस यह जो तुम्हें दिखाओ ना इंप मुम्हें डालने से क्या होता है मुझ चल जाता है बाकी कुछ नहीं है ठीक है चलो आप भी खाना मेरे पास आ जाओ जैचंदों बेटा इनको हम जैचंद जो बनाया हमने बहुत सारे ब व्यक्ति का कभी नहीं होता है ना याद रखना तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आंसर आपका जैचंदों जो होगा यह जाती वाचक कबेद कराएगा आंसर नमबर सीवन ठीक है याद रखना गलत मत कर देना स्कूश्चन को मंत्री में कौन सी संग्या है बेटा बताओ मं मंत्री तो बहुत सारे होते हैं मंत्री बहुत सारे होते हैं उनको बोलते हैं यार सारे मंत्री आ गए अरे मंत्री लोगों को बुलाओ यार कहां है आज कलिए ठीक है तो मंत्री जाती होती है ना कि विक्ति ना कि विसेस होता है कोई जाती होती है मंत्री ठीक है तो आंसर आ कोई भी पद आये दौक्टर ऑब तुम कहने लोगो डॉक्टर में कौन सी संग्या वकी तो नहीं प्रकरती समुद्ब आए दो जाती के अंदर आएंगी तो गलत नहीं करोगे संग्या से ब कॉश्छन कभी नहीं करोगे नहीं रखो कुश्यन नमबर मेरे प्यारे दोस्ट शूश्री हिमादास दौड में प्रत्थम इस्थान पर आई वाक्य में भाववाचक संग्या कौन सी है तो बताओ बेटा शूश्री जो लड़की की साधेनी होती से शूश्री बोल दिया जाता है ना वे साधेनी की तो इसलिए शूश्री हिमादास दौड में प्रत्थम इस्थान पर आई चाहिं तो बेटा हिमादास तो एब व्यक्ति है विशेश है प्रत्थम उसका इस्थान है लेकिन यहां पर पूछा है भावववाचक कौन सा होगा बच्चो भाववाचक अनसर होगा दौड है ना मेरे प्यार मैंने कहा करमचारी जैसे पीछे पढ़ा का राया हूं जाती में मैंने कहा जुन्ड मैंने कहा दल मैंने कहा धेर धेर मैंने कहा गुच्छा मैंने कहा गठर के यह बेटा सब क्या है यह समु है यह सभी समु होते जबहुत सारे लोग होते मैंने कहा भीड खीकि याद ू संग्या सब्ध से किसी गुण्धोस भाव का भोद होता है उसे क्या कहते है ume प्यारे बच्चों नंबर सी आपका राही दोस्तों याद रहेगा आपको आईएगा चली कि पूश्यन नंबर 311 निमलित में से कौन सा सब्द शमु वाचक संग्या का नहीं है पता हे बड़ा हें भी संग्या धाएं बद बिट अपयारिक लिए टैम मिल रहा है और आपको ये पता हुआ चल जाएगा कैसे कैसे कुश्यन पूछने वाला है लोहाकोयला टेजाव में कौन सी संग्या है बताओ इसको तो सब लोग बताईए भी लोह को एला वाचक है व्यक्ति वाचक संग्या इन जर प्दार्वतस होती है फैल है नामसे जाना जाता है थे जरन Kira, अधारत की तीन अवस्ता होती है वह आपको पता होगा याद रखी संसर को लोक करना है अच्या सर्वनाम किसे बोला जाता है सबलोग बताईए धरोब किसे कहते हैं प्यारे बच्चों आप जानते हैं संग्या के संग्या के इस्थान पर संग्या के इस्थान पर पिर्युक्त होने वाले सब्द सर्वनाम कहलाते हैं ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों कहलाते हैं ठीक है पिटा याद रेगी बात और बच्चों इसका साब्दी कर्थ होता है प्यारे बच्चों सब का नाम क्या होता है इसका साब्दी गर्थ सब का नाम होता है मेरे दोस्त ठीक है ना बई वेरी गुड और बेटा आपको पता है हिंदी में सर्वनाम के कितने भेद हैं तो हिंदी में सर्वनाम के भेद है मेरे बच्चो चे और हिंदी के सर्वनाम हिंदी के मूल सर्वनाम कितने हैं हिंदी के मूल सर्वनाम सब्द हिंदी के मूल शर्वनाम सब्द कितने हैं बच्चों वो हुंगे बेटा ग्यारा तो आपको दोनों बात याद रखनी है ठीक है बही वेरी गुड कर दोगे ना बहुत बढ़िया चलिए आगे आते हैं सब कुश्चन की तरह सब लोग बताईए बेटा सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं और पांच चे साथा आपका अंसर्क्रक्रक्र किया होगा मेरे प्यारे दोस्तों आपका अंसर्क्रक्र pandemia guit गुरुजी छे होते हैं उस्यारत है और चेजंब होते कौँन कौँन से हैं नंबर एक होता है प्यारे बच्चे पुरुषवाचक सर्वनाम उन्हुन ता pouco पुरु दोस्तों याद रहेगे बात अब तुमसे पूछा जाएगा चेह भेट टो यह होगे सर अब हमें ये और बता दो हिंदी के 11 कौन कौन से कभी पूछ ले हमसे कोश्चन तो ये भी आपको पता होना चाहिए बेटा मैं और प्यारे बच्चे तू मैं और तू कातिल तेरा दिल कातिल और गाल पे तिरे तिल कातिल ठीक है मेरे दोस्त आईएगा प्रिशन के वी ष्रश्चन लाया था तिनिष्च कॉन यह और मेरी बुस्त के यह यह पास्वाले बोलता है वह दूर वाले बोलता है ठीक है कोई कुछ कोई कोईं आया है कुछ भी कूछ hok ऐसा जिसकी उसकी तो आप तो आप गिल लेजिए दो चार छे आट दस क्या रहा कर दोगे वेरी गुड वेटा जब तुम्हारे साथ नाचूंगा ना जब तुम सलेक्ट हो कर आओगे जीडी वाले बाल को जम बजाएगा है ना मेरे बच्चों याद रहेगा आएगा पूश हिंदी में भेद पूशे तो 6 हिंदी में कुल सर्वनाम पूशे तो 11 हिंदी के मूल सर्वनाम पूशे तो 11 दोनों तीनों प्रकार से ऐसे कोश्चन पूशे वैसे ही आपको आंसर देना है ठीक है मेरे प्यारे बच्चों ऑप्सन नंबर सी हो गया आपका लॉक जो भी इसे सग हो गया उसका नंबर के इता प्टाइगे सरणाम के स Red कि पयारे बच्चो एक कि नमबर मेरे दोज उत्तम पुरुश नमब एक होता है मेरे दोस उत्तम पुरुश के तंप यंतर्ज अच्छा नहीं है अ session अत्तम पुरुश नंभर दो होता है मध्यां पुरुश है उत्तम पुरुस होता है वक्ता बोलने वाला इस पीज़ने वाला रुछ को यसके बारे में बात कर रहे हो इसारा करके न tradis त्युसे बोलते हैं बेटा अन्य पुरुश लुढ押ा अन्य पूरुस होता है वह वे यह अपने से कोई बड़ा भी आ जाए तो उसे आप कहकर बात कर लेते हैं आप अच्छी इंसान आप इसमें नहीं बोलेंगे आप तो बेटा मध्यम पूरुस में कह सकते हैं अपने से बड़ा मिल जाए कोई बिल्कुल तो बच्चों इसमें मैं और हम और बेटा कारक की विभक्ति लगकर मना सकते हम लोग हमारे हमारी तो तुम अपने से बड़ा है तो उसको आप कह सकते हैं तुम्हारे कारक की विभक्ति लगाकर उन्हें हम भौवचन रूप में परियोग कर लेते हैं यह वह यह आता है तो तीन आंसर आपका रा इसला कोश्यन आता है बच्चो नंबर नेक्ट निमली तुमें से जोडों में से उत्तम पुरुष वाले जोड़े को पहचानिए फॉनसा होगा उत्तम पुरुष ठीक है पानी तो बेटा पी लेता हूं इसला कि निमली जोड़े को उत्तम पुरुष वाले को पहचानिए इन्हों इन्हों नहीं तुम नहीं तूतर्म तो बेटा आन्य मध्यम में जाएगा ना बेटा हम में और यह आंसर आपका राइट हो जाएगा तू तुम कौन होता है यह तो जाएगा मध्यम एंगे बच्च तो आंसा नंबर A आपको लॉक करना है सर जी मेरी 1000 वी रेंक आई है बहुत बढ़ी आवात है तिर पुरा से कोश्य नंबर मेरे प्यारे बच्चों 317 शिरोता के लिए किस सर्वनाम का प्रियोग किया जाता है बेटा बताओ शिरोता होता है सुनने वाला वक्ता होता है बोलने वाला तो उत्तम पुरुस तो बेटा कौन होता है आपका वक्ता तो ये तो आंसन नहीं होगा मध्यम पुरुस होता है बेटा आपका शिरोता जो आपकी कही हुई बात को सुनता है अन्यपूरूस होता है, जिसके बारे में हम, दो लोग बात कर रहे हों, कि यार, तुम, उसके पास, मत बेठा करो, वहें इंसान, बढ़ीा आदमी नहीं है, जिसके., जिसके बारे में, बात की जाए, प्यूस, भी गलत नहीं बेटा, अन्सान नमबर, बी वाला लगाईए, question number प्यारी दोस 318 next आता है वहे बहुत अच्छा लड़का है में वहे कौन सा सर्वनाम है वहे बहुत अच्छा लड़का है तो आप उस लड़के को तभी आप कह सकते हैं अच्छा जब उसके बारे में आप निश्चित्ता से जानते हैं निश्चय रूप में आपको पता है तो बेटा निश्चय में तो आप नहीं कहेंगे संभन्द में नहीं कहेंगे आप ऑप किस में बोलेंगे हैं निश्चय वाचक में यहे बहुत अच्छा लड़का है यार तुम गलत बोल रहे हैं उसके बारे में इसा है ना मेरे प्यारे बच्चो नेक्स्ट कुश्चन वह एक अच्छा चात्र है वाक्य में निश्चे वाचक सर्वनाम का बोध बताई कहां हो रहा है और बिटा एक बात और याद रखना मैंने कहा वह मेरी गाड़ी है देखो ऐसे दोम आपको अंतर बताता हूं वह मेरी गाड़ी है इस तो वाक्य मैं नहीं लिखा दोनों में देखो अंतर देखना छोटा संतर नजर आएगा बस और कोश्चन का अर्थ बदल जाएगा वह गाड़ी मेरी है देखो बिस तरिफ मेरी यहां तो वह के साथ था यहां वह से गाड़ी पहले आ गया इतना संतर है तो बेटा यह ऐसा वाक्या आपको मिले जवाप किसी कर पहला अपना अधिकार जताते हैं तो बेटा वहाँ पन निश्चे वाचक सर्वनाम होता है निश्चे वाचक सर्वनाम प्रीगे ना दोनों में अंतर याद रखना अजब कभी भी संग्या से पहले सर्वनाम आ जाए औ संकेत वाचक संकेत वाचक विशेशन और प्यारे बच्चों यह निश्चे वाचक विश्वनाम जो है ना इसे संकेत वाचक विश्वनाम कह देते हैं संकेत वाचक शर्वनाम तो दौनों में अंतरियाद रखोगे आप लोग नहीं छोटा सा अंतरियाद रख लोगे नहीं मेरी गाड़ी है मेरी जिस पर अधिकार पहले जताए तो वह निश्चे वाचक सर्वनाम संकेत वाचक सर्वनाम लगाना और बदीव यदी वो कहे वह गाड़ी मेरी है संग्या होगी गाड़ी गाड़ी से पहले यह वह लगा कर बात करें तो वो सार्वनामिक विशेशन होते चलो तो मेरे बच्चों नमबर हो जाएगा आपका ए बिल्कुल राइट कोशन नमबर मेरे दोस्त कोई आ रहा है वाक्य में कोई किस प्रकार का सर्वनाम है कोई दूद में कुछ गिर गया दूद में कुछ पढ़ गया चैसा करोगे वैसा बहरोगे जैसा करोगे वैसा भरोगी जो आया है सो जाएगा जो आया है जो आया है सो जाएगा जो आया है सो जाएगा तो बेटा जो सो जैसा वैसा ये जो बेटा हमारे सर्वनाम सब्ध हैं ये संबंद में आते हैं आपको अच्छे से ये बात याद है तो जिसकी लाठी उसकी भैस ऐसे याद रहा question number next निमिन में सर्वनाम सब्द बताओ बेटा कौन सा है नीद, रोग, सफाई, कौन तो मैंने आप से पूछा कौन आया है कौन आया है कौन आया है पिरसन लगा करके पूछा तो पिरसन वाचक सर्वनाम है तो आपका answer रिग्दम राइट आएगा डिये भीया सफाई, सफाई कोई भीया सफाई कोई संग्या थोड़ी है सफाई तो बेटा एक प्रकासे भावं बहत कर सकते है कि बड़ी सफाई है यार रोग, रोग तो बेटा एक बीमारी है कौन सा बीमारी है, रोग है नीद, नीद बेटा क्या है कि वह दूसरों को नहीं बलकि अपने आपको सुधार रहा है इस वाक्य में और्ध वरेखित सब्दों में से सर्वनाम का प्रकालिके कौन सा है तो बेटा आपको याद रखना है जहां पर अपने आप आए अपने आप आता है ब्यारे बच्चे श्वैम आता है भीया खुद निज आता है या निजी आता है वहाँ पर बेटा आपका एक ही आंसर आता है निजवाचक सर्वनाम वहाँ पर और कोई विकल्प आपको मिलेगा इनी दुनिया में देखने के लिए वहाँ पर एक आंसर मिलेगा भीया निजवाचक सर्वना जैसे अगला कोश्यन आया है ब इश्य वाचक का सर्मंद वाचक का वह आप ही चला गया खुद चला गया श्वैम चला गया तो एकदम आंसर आना चीए सर जी निजवाचक लगा दो लगा दीजिए निजवाचक ठोक दीजिए कोश्चन को चलिए मेरे प्यारे दोस्तों पोश्यन नमबर 325 आप भला तो जग भला वाक्यमे रेखां कित सब्द कौन सा सर्वनाम है आप भला तो जग भला सर इस्टूडियो में डाटा खतम नहीं होता क्या बेटा इस्टूडियो में चार-चार वाई-फाई लगे हुए है ना कंटिन लाइट आ रही है तुम्हारे लिए सब कुछ किया हुआ है तो बेटा कैसे फिर खतम हो जाएगा डाटा मेरे दोस्त आपके लिए लौक किया गया है मेरे प्यारे बच्चे आप भला तो जग भला आप भला तो जग भला वेरी गुड यदि हम खुद अच्छे हैं तो हमाल के सब बुरे हैं जब व्यक्ति अपने लिए के वल बात करता है खुद के लिए करता है तो निजवा चक सर्वनाम होता है निम्न लिख्त में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रियोग है मतलब गलत प्रियोग हुआ है बेटा बताओ सब लोग बताईए बई सब प्यारे बच्चे बताईए एक बार मोलो बेटा आप कल किसके साथ चले गए आप आपका काम करो राम को उसने राम को उसने यह ले गलत आया उसने यह गलत प्रियोग कर रखा है यह बेटा टाइपिंग एरर राम को उसने समान दिया राजिस ने सब को घर बुलाया गलती है तो बेटा बी वाले भाग में ठीक है बी और सी में गलती बेटा लेगी यह क्या है टाइपिंग एरर था तो बच्चों यहां पर होगा आप अपना आप अपना काम करो आप अपना काम करो ऐसे बोलेंगे तवानसर सही होगा वहे दुआर पर खड़ा है ए निश्चे वाचे सरवनाम का प्रियोग इस वाक्य को करके लिखेगा प्रियोग कर इस वाक्य को लिखो ए निश्चे वाक्य के साथ वहे दुआर पर खड़ा है तो वहे तो बिटा कौन है भाईया इसारा कर रहे हैं किसी की तरफ वहे दुआर पर खड़ा है तो आपको पता तो है कौन है कि मैं दुवार पर खड़ा हूं नहीं कोई वाला विकल्प लेंगे बी क्योंकि इसने हमसे निश्चे वाचक के उपर सर्थ रखी है कोई दुवार पर खड़ा है तो प्यारे बच्चों भी आंसर आपको राइट करना है वे वह नहीं विशेशन चलो भई विशेशन किसे कहते बताएगा कोई कोई परिभासा लिखके बताएगा मुझे विशेशन किसे कहते हैं तो बेटा याद रखेंगे संग्या वे सर्वनाम की विशेश्टा विशेश्टा बताने वाले सब्द वाले सब्द विशेशन कहलाते हैं ठीक है तो बेटा देखें जैसी मैंने कहा काला घोडा और मैंने कहा घोडा काला तो विशेशन पहले भी आ जाता है विशेशन बाद में भी आ जाता है कि उपर जीटा यह वाला जो होगा हमारा नीचे वाला इसको प्यारे बच्चे विधे विशेशन कहा जाता है कि या याज रखना इसको बीटा विजिशेशन कहते हैं के घोडा विशेश सोनर बेटा अ misashasted कहते जिसको हम वीशेश्य कहते हैं कि विशेशन विशेश है कि विशेशन के मुख्यते कितने भेद होते हैं वेटा बताओ बताईए सर समझदारी दिखाना उपर क्या कराए बालत सर जी समझाओ मत बस कोश्चन कराओ अच्छा बहुत चलो बई चले बेटा तो विशेशन के कितने भेद होते हैं बेटा चार बेद होते हैं नमबर एक होता है बेटा गुण वाचक विशेशन गुण वाचक विशेशन नमबर दो होता है बेटा परीमाण वाचक विशेशन परीमाण जहां पर किसी चोद के तीज की माफ तोल होती है परिमान वाचक, नमबर तीन होता है बेटा संख्या वाचक, और नमबर चार होता है बेटा आपका सार्व नामिक विशेशन, ठीक है, तो अप्सन आपका हो जाएगा बेटा बी वाला यहां राइट, ठीक है, अगला कुश्यन आता है मेरे प्यारे बच्चे नेक्ष्ट, जो सब्द संग्या की विशेश्टा बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं, बताई, जो सब्द संग्या की विशेश्टा बताते हैं, उन्हें क्या कहते हैं बेटा, उन्हें प्यारे बच्चो विशेशन बोला जाता है, याद रखना आप्सन नमबर बी, है ना, और जिसकी विश पिराप सिंह घोडा काला है तो बता गोडा क्यों सा विशेशनगों काला है क्या टाभ इन्ग ह YEAH अभी में अपर बताके आया था आपको कुण सा विशेशन न होगा तो प्यारे भच्चे आपको पता है घोडा पहले आला है तो बेटे विधह विशेशन होता है यहांपर विधे विशेशन खीकल ना और प्यारे बच्चों यदि हाँपर काला पहले आता काला पहले आ जाएगा काला घोडा तो बेटा आपका आंसर हो जाएगा डी वाला और यह आंसर है सी वाला पूछा है आपसे राइट कौन सा होगा सी वाला आंसर ठीक है ना वेरी कुट है ठीक है दोस्तों तो प्यारे बच्चों साइद मैंने पीछे कुछ गलत बोल दिया था यह वाला ह descrição अवीजशन विशेशे बोल दिया था हाँ यह ताइग गलत है इसको भीटा गोड़ा काला आया तो भीटा है तो इसे को यह पर गलत तुम कि यह चीज वहां कोश्चन पर याद करने हैं इसमें काला सब्द विशिशन की द्रश्टी से है विध्ये विशिशन क्योंकि घोड़े के बाद इसकी विशिश्टा बताई बताते हैं तो बेटा आपको याद रखना है वहां पर मेरे प्यारे बच्चो आपको यह चीज देखनी है कि विशिश्य क्या है विशिश्य में इस्तरी है या पूरूस है उसके अनुसर उसका लिंग डिसाइट करना है ठीख है बिल्क उप्ष्यों आप SMITH ब इसकी वकला बहानी का विशिश्चन क्या है अगनी का विशिश्यह विशिश्य RUS daí परिक्षा में मिल जाता है फिर परिशान होते हैं हम लोग बोलिए प्यारे बच्चो तो बिटा आगनी का विशेशन जो होता है वो प्यारे बच्ची वो होता है हमारा आगने क्या हो जाएगा दोस्तो आगने गांसन नंबर हमारा बच्चो क्या होता है बी वाला आपको लॉक करना है रिशी की गाये बहुत दूद देती है वाक्य में सब्द किस की सब्द किस विशीशन का उधारण है तो बताईए बच्चो रिशी की गाये बहुत दूद देती है दूद देती है लेकिन दूद कितना देती है बहुत दूद देती है तो उसकी बेटा मात्रा का बूद हुरा है है ना मात्रा का तो यहाँ पर गुण नहीं बताना संख्या नहीं बतानी सार्वनामिक नहीं बताना यहाँ पर विश्परिमान बताईए क्योंकि उसकी मात्रा दी जा रही है यह कहता यह कहता तो बिटा यहाँ पर निश्चित परीमान तो यहाँ रख यहाँ पर ए निश्चित है मात्रा तो पता लगी लेकिन ए निश्चित है बहुत दूद देती है बस इतना पता लगा ठीक है ना तो मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्सन नंबर डी वाला राइट हो जाएगा ओश्यन नंबर प्यारे बच्चे निमलिक्थ में से कौन सा सब्द विशेशन है बताईए सुन्दरता कवी विध्वान या भलाई सुन्दर से सुन्दरता बना ये भाव वाचक संग्या है लेकिन ये मेरे दोस्तों विध्वान जो सब्द है यह किसी की विशेशता बतारा जैसे मैंने कहा राम विद्वान लड़का है तो प्यारे बच्चे यहां पर यह विशेशता बतारा है तो विद्वान हमारा विशेशन हो जाएगा ठीक है अगला कोशन कर दो कि मज़ा आ रहा है ना करते हैं फिर आगे यह करा आज मौसम मौसम आज कुछ सुहावना सा लग रहा है वाक्य में शुहावना सब्द किसका परीचायक है बताए बच्चे किरिया विशेशन किरिया विशेशन तो बेटा वो होते हैं जो किरिया की विशेशन बताते हैं तो बेटा किरिया विशेशन तो नहीं है यदि मैं कहता राम तेज चलता है तब तो चलने की चलना किरिया होता और मैं उसकी विशेशन बताता कैसे चलता है तेज चलता है यह यह नहीं है विषय सुषण जोदाना वह कर ता ही होता है इसमें यह बियाद रखना और िचेमा लग लोग विशेषढ है मौसम की विशेस्टा बतारा है सुहावना कि राम की गाय बहुत काली है वाक्य में बहुत क्या है अब मुझे आप बताईए तो बेटा एक बात और याद रखो तंग्या तर्वनाम की विशेश्टा बताता है वो बेटा विशेशन कहलाता है बास समझ में आ गई जो प्यारे बच्चे विशेशन की विशेश्टा बताता है वो प्या मेरे प्यारे दो जो किरिया की विशेष्टा बताता है वो बेटा किरिया विशेष्टन कहलाता है तो मेरे प्यारे बच्चो तो बेटा आपको पता है यह हमारा विशेशन है कौन सा काला जो बेटा गुणवाचक है किसी के लिए आप क्या कह रहे हैं कि भाईया राम काला है और मैंने का राम काला ही नहीं है यार बहुत काला है ऐसा मानो कोईला ठीक है तो मेरे दोस्त वो भया प्रेविशेशन हो गया तो राम को काले में भी चार चांद लगा दिये काली में भी बहुत काली है सर जी राम की गाय काली नहीं है सर जी बहुत काली है अरे मजाई आ गया यार विशेशन प्रिया विशेशन है विशेशन की भी विशेश्ता बता दी तो कह रहा था विशेशन रंग बोदक लेकिन उसमें चार चांद लगा दी सर जी बहुत ही काली है तो बेटा याद रखना ऐसी भी गांस है मिलेंगे आपको ओशन नमबर 337 गिलास में थोड़ा दूद है वाक्य में रेखां की सब्द विशेशन के किस भीद के अंतरगत आएगा थोड़ा दूद है बताए बच्छो दूद तो है तो बेटा वो परिमान है थोड़ा थोड़ा बहुत कम ज्यादा घना यहना कहते है घना अर्यार घना अच्छा है वो तो गना ही दूद ह तो याद रखिए हैना बच्छो चलिए यह मकान मेरे भाई का है बताए बटा कौन सा विशेशन है संकीत सर्वनामिक विशेशन है या किरिया मैंने दो वाक्ये लिखेते पीछे यदि याद होंगे तो आप इसका आंसर दे देंगे यह मेरी गाड़ी है यह गाड़ी मेरी ह जहां मेरी पहले लगा हुआ था वहां सर्वनाम था और जहां गाड़ी पहले था वहां बेटा विशिश्र था तो मेरे बच्चे देखो यहां पर आपने मकान संग्या है संग्या से पहले यह लगाया है तो यह संकेत कर रहा है यह मकान मेरे भाई का है और इसको बेटा मैं सर्वनाम बना दूं कैसे बनाऊंगा यह है यह है मेरे मेरे भाई का मकान है का मकान है तो बेटा यह आपका विशेशन सर्वनाम हो जाता सर्वनाम हो जाता निश्चे वाचक तो अंतर समझ में आ गया यहीं पर दोनों का यहीं पर दोनों का अंतर समझ में आ गया ना याद रखना यहां पर बेटा संकेत वाचक है यहां मकान बाद में हैं यहां मकान पहले है मकान पर सारा कर रहा है संकेत कर रहा है यह है यह जो है सर्वनाम जो है नहीं आपर संकेत वाचक विशेशन का रूप धारण कर गया बस चलिए सो गुना लंबा में विशेशन बता दो कौन सा है देखो बेटा यदि मैं कहूं चारो चारो पाँचो तो ये तो बेटा समूधाय है समूध हो गया आवर्ती आवर्ती होता है बेटा दो गुना सो गुना सो गुना चार सो गुना ठीक है यह हो गया किरम हो गया पहला पहला दूसरा तीसरा ठीक है गणना होगी एक एक दो तीन चार पाँच ऐसे होती है बेटा गणना ठीक है बाशन ज़े आ गई तो आंसर क्या हो गे आपका सी वाला आवर्ती वाचक सो गुना दो गुना चार गुना दस गुना पचास गुना डेड़ सो गुना यह आपको याद रखने है पुशन आ गया भाई 300 जिस विकारी सबसे संग्या की व्यापती मर्यादित होती है व्यापती का मतलों जानते हैं बेटा मतलों उसकी विशेष्था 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 व्यापती मर्यादित होती है विशेष्था उसे क्या कहते हैं सर मिनी मौक बंद कर दीजिए बेटा बंदी मानों तो बच्चों उन्हें प्यारे बच्चों विशेशन कहते हैं तो ऑप्सन नंबर आपका बी यहां पर क्या हो जाएगा लॉक हो जाएगा ठीके मेरे प्यारे दोस्त अगला कोश्चन आपके सामने यह आता हूँ निम्लिक्त विकल्पों में से किस एक वाक्य में संख्या वाचक विशेशन का उचित प्रियोग नहीं किया गया है पिंग डोबोटो तर अब नहीं नहीं प्लीज अभी और बेटा एक बाद बताओ अभी इससे ठकने लगे यार अभी नहीं छोड़ूँगा जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं चलिए मेरे बच्चों तारे कोश्चन कर रहा हूँगा परिसान मत हो यार मेरा साथ दो यार इना मेरी हाथ जुड़े की मान लो थोड़ी सी तारे कोश्चनों के एक बार रिवाइज रिवीजन कर लो प्लीज तो बेटा बताएंगे चतपर चार सफित कब उतर है संख्या मिल यह कुछ भी नहीं तो भी कोई लगाई है ठीके मैरे बच्चों भी कोई लगाई है चलिए लिए आगे आते हैं बेटा किरीयाह किरियाह होता है कि सी कारिया चलो बागों में तोडुुँंगा तो पढ़ धन नामे तोड़ूंगा बेटा एना पढ़ धन नामे तो मेरे प्यारे बच्चे ये पढ़ जो एना ये धातू होता है और इसमें ना प्रत्य लगकर ना प्रत्य लगकर किरिया वनती है पढ़ना ऐसे ही बेटा बहुत सारे सब्दाप लिख सकते हैं एक जैसे मैंने लिखा नंबर दो लिखना तो मूल धातू क्या हो गया उसमें लिखना ठीक है मैंने बोला बेटा जाना तो मूल धातू क्या हो गया जा मैंने लिखा नंबर चार सोना तो मूल धातू क्या हो गया सो मैंने लिखा प्यारे बच्चे खोना तो मूल धातू क्या होगा खो जिस पढ़ना लिखना खेलोना खेल ना खेल धातू हो गया मुल्ज किरिया प्रत्य लग गया न आपकी कमर दुख रही है बेटा कमर सचिन कमर तो तेरे साथ में ट्रेनिंग कर लूगा ना तब भी नहीं दुखेगी ठीक है चला तो बच्चों किरिया के मुल रूपों क्या कहते ह धातु कहते हैं बिलकुल समझवें आगी बात ऐसी बनाना चल लिए करम के आधार करिया के कितने भेध होते हैं बता बताओ करम के आधार कि यह के कितने भेध होते हैं चलो बेटा तो बेटा करम के आधर्प किरिया के दो भेद होते हैं जिसमें नमबर एक तो होता है मेरे लाड़लो एक करमक जिसमें करम नहीं होता नमबर दो होता है बेटा शे करमक जिसमें करम होता है जैसे मैंने लिखा राम दोड़ता है राम दोड़ता है तो बेटा एक बात बताओ किरिया का प्रिवाब जो सीधा करता पर पड़ता है तो वहाँ पर एक करमक किरिया होती है करम होता ही नहीं है ठीक है और दूसरा मैंने वाक के लिखा के सामने राम पत्र लिखता है राम पत्र लिखता है तो बेटा लिखना किरिया है क्या लिखता है यार करता से पहुंचने से पहले हमें करम मिल गया है ना और किरिया का ये पता लग गया क्या हो रही है तो बच्चों क्या लिख रहा ह गुरू जी तो बेटा ये करम करता है राम पढूंगे जहां पर किरिया का परब्हाव सीधा किस पर पढ़ता है बेटा बेटा मुडी में कर्म कर्म कर्मार कुँट सॉची सॉच साथ इट्स ओके चलिए तो बेटा answer number आपका क्या हो जाएगा D वाला right हो जाएगा question number प्यारे बच्चो next पिरिया चुनिए वह इसमें मेरी बहन सवीता हिंदी भासा सीखती है मेरी बहन सवीता हिंदी भासा सीखती है तो बेटा क्या सीखती है मेरी बहन मेरी बहन क्या सीखती है बेटा भासा तो बेटा ये तो हो गया करम है ना लेकिन सीखना जो है ये तो आपको पता लगया किरिया है भई हम सीखना करना वो किरिया ही तो होती है तो बेटा आपका answer क्या हो जाएगा C वाला right हो जाएगा आहाँ मांते किया आना दोर्ना सोना उरना सभी करमक होथें लेकिन मेरे प्यारे बैच्चों ले ना मैंने कहा पुस्तक लेना पुस्तक लेना तो प्यारे बच्चे लेना का तो आंसर मिल ही जाएगा तो भाया आंसर जो C है ये तो प्यारे बच्चो शैकरमक का उजारण है सर जी आप कहां रहते हैं मैं प्यारे बच्चो आपके दिल में रहता हूँ तो गहेंगे भाई या सर जी इतने सारे दिल है किस किस में रहते हो सब के अंदर धड़कता हूं ठीक है चलो तो चाए पीले एक का पे ना चाए पीते पीते वैस आईए मेरे प्यारी रोस्त पोस्षन नमबर भेटा नेक्ष्ट फृ फोर सिक्स निम लिखत मेंसे सकर्मक क्रिया चाटिए अपके चाए नहीं आई है अरबके तो कॉफी आई है बताइए बेटा कौन सा होगा चलना मैंने बोला राम चलता है क्या चलता है यार यह तो बताओ पताए नहीं लगा चलना के लिए अकर्मक होती है हमेसा लेखे याद रखो एकर्मक है भी यारम है ही नहीं यार क्या बताएं सोना मौदी जी सो रहे हैं क्या सो रहे हैं कुछ प मुस्कुराना भाईया जो भी हमारे नेच्रियाए होती है वो सभी क्या होती है एकर्मक होती है बच्चो मुस्कुराना भाईया मुस्कुराते रहो कुछ हो थोड़ी रहा है एकर्मक बेटा आंसर नंबर जो डी है यह तो सकर्मक है ना लिखना पढ़ना तो सकर्मक होते है आ ऐसी पेपर में याद रखना वन्ना आप डायलोग वाजियों फस्ट जाओगे मिल्कुल 347 को बैटा जो बच्चा बताएगा मेरी तरफ से एक उसे मुमफुली का दाना मिलेगा बताईए प्यारे बच्चे चिडिया आकास में उड़ रही है देखो बैटा बास सुनू उड़ना जो है ये तो आपका होगा किरिया रही है ये होगया बेटा सहयक कायक किरिया है जिससे वाक्य में पूर्ता का बोध होता है मुख्य किरिया क साथ लगके आती है ठीक है लेकिन बेटा एक बात बताओ में ये किस कारक का बोध होता है अधीकरण आधार का अधी करण का रख है मेरे प्यारे बच्चो जिसमें आता है बेटा में और पर ठीक है लेकिन में में का प्रभाव पढ़ेगा आकास में तो आकास क्या है आकास तो इस्थान है मेरे बच्चे आकास तो बेटा एक इस्थान का बोध हुआ है हमें जगह का पता चला है अब बेटा जगह है ये तो एक कारम तो कहीं है इनी भहिया इसमें और फिर इसने में से सिंपल सी बात पूछिए उड़ रही किरिया बताओ कौन सी है गुरू जी भहिया उड़ते रहो पक्षी खूब उड़ते रहो जगह का बोध हो गया इसी जग्ये एक कर्मक क्रिया हुती है अर्ट कि लिए कुणसी होती है जब कोई खुद कारें ना करके दूसरे को करने को बोलता है लेकिन एदि खुद कर रहा है तो वो प्रफम प्रिजलार ठक है कि दूसरे को करने के लिए तो बेटा वह दुत्य प्रेमार्थक है मैंने कहा क्धा सुन ना पर्थम प्रेम प्रेमार्थक ठेंड एना सुरी सुनना प्रतmm प्रेम उनी याद रखिएगा को से वी एक करिया मिलती है आपको करियार्थक करिया जिसमें हमें सिर्फ ठोड़ासा क्या होता है जसे अपने स्वास्त के लिए मुळ talking मैंने रखोड़ा क्या का स्वास्त करने के लिए मंदर जाते ताकि भग۲ ने इसलिए जिस्पिरियार्थक क्या हो है उस्त all ludzi पुजन किया वाक्य में नाकर किस प्रकार की किरिया है किस किरिया का सौरी उधारण है तो बेटा याद रखो जब एक काम समाप्त करके वाक्य का करता उसी समय दूसरी किरिया शुरू करता है तो पहले वाली जो किरिया होती है वह प्रेर नार्थक किरिया होती है मुझफली दो गुरुजी अच्छा चलो वह मूँ पाड़ो जल्दी से लो मूँ पाड़ो जलो यह दाना कि इस व्हुंनु खडाए वारु उसकी मुण चला के चलो बिटा यह नहागर क्या किया फिर भोजन किया तो पहले नहाने का जुकाम किया नये पहले वाला कारी है यह पहले वालि जो किरिए यह जो बेटा हुई यह प्यारे बच्चों आपकी प्रेणार्थक किरिया हुई तोरी पूर्वकालिक किरिया तोरी पूर्वकालिक किरिया की आंसर आपको लॉक करना है ठीक है याद रहेगी यह बात ठीक है ठीक है मेरे दोस्तो बिल्कुल और जैसे संयुक्त किरिया जो होती है यह वो किरिया होती है जब दो किरिया जुड कर आती है है ना बिल्कुल और बेटा दुई कर्म किरिया वो किरिया होती है इसमें करता एक होता है करम दो होते है एक गौन करम होता है एक मुख्य करम होता है आम में कॉणसी किरिया है असी लोग अबताओं बटाओं मेरे आपको पता हैं एना से तो यह किरिया तीन प्रकार से बन जाती से मेरे बच्चों तो बनती है से सरवनाम से एक विशैशन से ठीक है जiness कि अब मैने कहा पीला पीला होता है विशैशन पीला पढ़ना यह बना बेटा विशैशन से मैंने बना अपना अपना लिया बेटा सर्वनाम अपना से बना अपना ना ठीक है बेटा तो प्यारे बच्चों ये होती है हमारी नाम बोधक किरियाएं नाम बोदक क्रियागे अब तुम्हारे जिमांग में एक बात यह और होगी सर्ची सब्दार है इसका मतलब और बताओँ हुमारी समझमें तो वह करिया होसिए जैसे कि भिन भिनाना ना इनहीं ना न उन्हें बोलते हैं उन्हें जिसके गुरा इनहीं न रहा है है ना बकरी मम्मी आ रही है मिम्मी आना उन्हें बोलते हैं प्रिसर्ट में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चैन करें जो किरिया के भेदवाला सही विकल्प है दीपा ने गाये को चारा खिलाया तो बेटा देखो खिलाना तो क्या है किरिया क्या का जवाम मिला चारा चारा है बेटा आपका करम किसको खिलाया गाये को तो ये भी बेटा आपका क्या है करम किसने खिलाया यह है बेटा दीपा दीपा है वाक्य में करता तो प्यारे बच्चो आपको एक बात ध्यान दखनी है अब इसमें करम आपको दो नजर आ रहे हैं तो मेरे प्यारे बच्चो जो किरिया के बिल्कुल बगल में मिला हुआ जो करम होता है ये आपका करम मुख्ये वाला होता है मुख्ये करम मुख्ये करम और गायज को खिलाया गाय है बेटा गौण करम इसकी वरियता तो है लेकिन गौण करम है मुख्ये करम है चारा तो बेटा ये होता है गौण करम तो इसमें इसने दो करम करे तो मेरे प्यारे बच्छों आपका बीवा ला जाएगा सरजी ये दूई कर्मक Xरia है जैसे एक विकल पहुत बताता हूँ आपको इसके लिए मैंने बोला मा बच्छे को दूद पिलाती है मा बच्छे को दूद पिलाती है तो बैटा पिलाना तो क्या हो गया? कलर बदलनू भई पिलाना तो हो गया बेटा किरिया मा क्या पिलाती है बेटा बच्चे को दूद ये हो गया मुख्य करम किसको पिलाती है बच्चे को ये हो गया प्यारे बच्चो आपका गौण करम ठीक है और पिलाती कौन है ये है बेटा मा तो मा होगी करता तो बेटा मुख्य करम और गौंड करम इसमें दोनों आपको मिल जाते हैं लेकिन किरिया से बिलकुल मिला हुआ जो करम होता है वो मुख्य करम होता है मेरे प्यारे बच्चो याद रखना तो बेटा D आंसर आपको लगाना है हाँ बेटा दूद पिलाती है कोशन नंबर प्यारे बच्चो आपके सामने संयुक्त किरिया का उधारन कौन सा वाक्य है एक बार सभी प्यारे बच्चो बता दीजिए मुझे सभी लोग बताईए बेटा रस्सी जल गई सामानने किरिया है बेटा गीता सीमा पढ़ रही है सामानने किरिया है बच्चा सोता है एकर्मक किरिया है लेकिन आइसा नंबर जो सी है जिस किरिया में बेटा दो किरिया आती है दो किरिया साथ आती है दो किरिया साथ आती है ठीक है ना बेटा वो किरिया ये जो होती है संयुक्त किरिया होती है जो किरिया साथ आती है जैसे कि तुम पिरती दिन पढ़ने और आना पढ़ना एक तो बेटा किरिया होगी पढ़ना और एक दूसरी किरिया होगी आना ये बेटा किरिया जो होती है हमारी ये संयुक्त किरिया का उधारन होती है याद रखना तर्वह गूमना चाहता हूँ मैं आए तो ग्रिया होगी गूमना एक होगा चाहना और इसमें हमारी कौन सी पूमना चाहता हूँ मैं पढ़ना चाहता हूँ यह बेटा मेरी एक्षा हो गई ठीके मेरे प्यारे बच्चो तो बेटा ओप्सन नंबर सी आपको लॉग कर रहा है ठीके मेरे बच्चो गुरुजी 349 एक बार और अच्छा ले जब इतनी मुहबबस से कह दिया तो अभी पहले 349 देखता हूं लेकिन एक बार में समझ जाया कर अच्छा सा लगता है अपने आपने मेरे बालक मेरे बालक इसमें सोगना लंबा में विशेशन कौन सा पूछा है मेटा संख्या बोदक होते हैं मेटा यह संख्या वाचक विशेशन है संख्या वाचक इनके भेद हैं यह संख्या वाचक बीटा में तोड़ु पुर्णांक और पूर्णांक में एक दो तीन-चार और इसका में पूर्णांक और बनाऊं ना अब तो सारी बात खुलवानी चाहता है तो बेटा अच्छी ना तेरे पूछी ना जाने की तेरे पेपर में जैसे मैंने का सवा किलो लड़ु धाई किलो बता से सवा, धाई, देड़ ये जो संख्या टूटी हुई होती है वो बेटा है पूरांख होती है इतनी सी बात है यार ठीक है? चल महिया ठीक है मिले बच्चे तो बेटा इसमें आवर्ती बाता पूछा है तो आवर्ती है अवरी सो गुना, दो गुना, तीन सो गुना, पान सो गुना, चार सो गुना यह होगा ठीक है? चल कोई बात रही तेरा एक कोश्चन था यह भी होना चाहिए था किलिए ऐसा क्यों नहीं होगा? वही होगा जो मनजूरे खुदा होगा बेटा इस आंसर को बताओ बेटा पिता जी से सामान मंगवाया ठीक है? तो बेटा पिता जी को हुकम दे रही है मा, जब हुकम दिया जाता है ना किसी को काम करने का तो मा प्रेणा होती है मैंने तुम से का सभी लोग 400 मीटर के 4-4 चक्कर मार के आओ मैंना जाओ, तुम ही जाओगे दोड़ मारने तो बेटा मा प्रेणा होती है स्वास्त के लिए अच्छा है दोड़ो ठीक है? तो बेटा आंसर आपका प्रेणा अत्तक किरिया हो गई मा ने पिता जी से सामान मंगवाया इसमें दो करम ना कर दियो कुछ बच्चे गलत उस दिन वहां डिश्टरब कर रहे थे मुझको अब ना होने का वेटा अब तो मैं तुम्हें किल्यरी करके जाओगा इसे ठीक है याद रखना वही गलत मत कर देना आज मामला और है समझना यसी किरिया है और वान अर वान मिल जाए देशी सी बात है यह सबको ना बता यह जब किसी सी इंत में आना या वाना मिल जाए और आप से पूशे की किरिया का भेद बता दो तो कह देना प्रेणार था के जाओ ठीके ना पेपर में ठोक देना डर ना मत बिलकुल भी समझाना ठीके मेरे बच्चे ये कलाकारी दिखाना बेटा पेपर में है ना रेटन विद्या से मत जाना के लिए सब्सक्राइब इसमें हुई हो रही है या आगे आने वाले में हो गी तो पेटा किरिस का मतलब होता है समय और मतलब कर चलेंगे चलिए काल का मतलब पढ़ लेते हैं पहले, आओ, तो बेटा सीधी सी बात है किरिया के होने का समय का बोध होता है, लग लेंगे, किरिया के समय में, किरिया के होने का, किरिया के होने के समय का बोध होता है, पता चलता है, ठीके बेटा, वो काल कहलाते है बोध होता है याद रखना बच्चो चलो अब तुम्हें बताऊंगा वही में जो काल होते हैं बेटा वो तीन भागों में बटे होते है नमबर एक तो होता है बीता हुआ समय भूत काल जो बीते हुए समय में किरिया होती है नमबर एक नमबर दो होता है दोस्तों भविश्य काल तो भूत काल जो होता है ये तो बीता हुआ हो गया बीता हुआ इसके भेद पूछे तो 6 बता देना वर्तमान होता है चल रहा है जो चल रहा है जो समय इसके हो गए 5 भेद और भविश्य होता है इसके जो आएगा जो समय आएगा इसके होते हैं बेटा तीन भीद तो पांच, तीन, छे तो कुल मिलाकर चौधे वाक्य में हम इसको पढ़ लेते हैं इतना ही गड़ित जानता हूं मैं अब तुम मुझसे कहने लगो भाईया के सारा गड़ित पढ़ा दो बेटा अमित कुसवा बी मैंने बता तो दिया उसका अंसर बच्चे बेटा मैंने नियम के नुसार बता दिया यह आंसर को गलती ठेरा दिया कि अभी हम रीती अनुसार पढ़ेंगे क्योंकि संदी के नियम के नुसार यह संदी के नुसार तोड़ेंगे हम उसे वी answer को मानते ही नहीं, हम A को मानेंगे, पर पॉरी, B को मानेंगे, A को नहीं मानेंगे, ठीके मेरे दोस्त, छलो, ठीके वभी अमित, खुसभा जी अब तो खुसो, अब तो doubt नहीं बनेगा, चलिये वभी, यह कहता है काल, किरिया के गटित होने का समय क्या कहलाता है बेटा क्या कहलाता है मेरे दोस्त काल कहलाता है आंसर नंबर ए वाला ही राइट आए गया आगे है ना ठीक है बच्चो वेरी गुड तेक बेटा बास सुन अब भगवान तो मैं भी नहीं हूं इंसान ही तो हूं हो सरता है चलते चल नियम के नुसार हमने सही कर दिया हमने उसको गलत है घ्रणी बात बता हूं एक अध्यापक जो होता है पूरे जीवन विध्यारती रहता है पूरे जीवन और जिसके अंदर मैं आ गई के मैं तो भ edible पर ही बेटा वो खतम थेचाँ आर्मी लवर 352 गलत है पीट गलत केशे ये इसे देखलो पहले मिटड़ गलıt नए तू गलत है जा पिटब बीटब गलत नहीं अ ये तू गलत का भैई अब तो मिरे बच्चे गलत नहीं मंघवा रही है मां थीक है प्रेणार्थक के रिया है माँ प्रेणा दे रही है लाओ जी समान लेकर आओ गलत नहीं है याद रखना चलो मिम्न में कौन सा भूत काल के भेद में नहीं आता बताई यह बेटा तो प्यारे बच्चे आपको पता है भूत काल के छह भेद होते हैं मैं इंध-शामानने वी मैं नंबर को उसका फायदा उठाते तुम बहुत पूर्णों हो गया मेरे बच्चे आपका हे तुं हे तुं मधभूत मत्भूत इव प्यारे बच्चे इन में कौन सा नहीं है संभाव यह तो रहाटो आपको वर्तमान में मिलता है या पिएरे बच्चे आपको बविष्यस्या में मिलता है तीके भई ये आपको कभी भी बेटा फूरूरं फूरूरं बूत काल में नहीं मिलेगा टीकें चलिए Qocyan number 356 कौन सा वाक्य आशन बूत काल में है और मेरे प्यारे बच्ची आशन भूत काल के वाक्य पून वर्तमान काल के वाक्य भी होते हैं याद रखना यह बात भी कभी कवहाँ परिसान हो कि सर्जी to पूर्ण में आ गया यह कुर्ण में पूर्ण वर्तमान काल के वाक्य वाक्य बीं था इन ब्रृत्काल hairs र 인हाई सेना इने यह आया था यह यह मैंने आम मॉल घाया है तो रे आया था तो ये बेटा किसमें आं जाएगा आपका ये तो बीते हुआ समय नहीं ना, Memory आने आम खाया है gonna С नहीं बेटा, D मैंने आम खाया है तो ये वर्तमान में काम किया है så बेटा इस आसन भूत्गाल में होते है तो प्यारे बच्चों याद रखिए वह आया था तो बेटा बीते हुए समय की बात कर रहे हैं मुझे पता है कल आया था वो आज नहीं आया उर्ता का बोद हो रहा है मा निमलिक्त में से वाक्यों में से अपूर भूतकाल को पहचानिये तो बेटा जिनके अंत में रहा है सोरी रहा था रहा था रही थी ती रहे थे आता है ठीक है ना याद रखना सोरी वे वाक्य आपूर भूतकाल के होते हैं जैसे मैंने कहा रामु खाना खा रहा था माता जी खाना बना रही थी पिता जी अकबार पढ़ रहे थे या पूर्ण भूत काल के वाक्य है ठीक है बिल्कुल तो बच्चो आपको याद रखना है ए अंसर आपका लौक हो जाएगा ठीक है मा खाना बना चुकी है बेटा पूर्ण वर्तमान काल है ठीक है ना है मुझे बाहर जाना है यह था भाषी की बात है हम गुमने जाएंगे यह वी भाषी की बात है ठीक हार आगे जाना है अभी नहीं मुझे जाना है कल जाना परसो जाना जब्भी जाना है सबुल से मतलब है में खाना छुका तो जुक़ operate सीधा सा तो बेटा ऑप्सन नंबर आपके सामने एवाल स्वरी वाला है बिल्कुल राइट हो जाएगा किरिया का बीते हो समय में पूरा होने का बोध हो गया मैं खाना खा चुका था मैं पाट पड़ चुका था एना रवी ने खाना खाया होगा बेटा जब सामाने वर्तमान काल के सामाने भूत काल के अंत में होगा होगी होगा लगा देते हैं तो मेरे बच्चों वहे आपके जो वाक्य होते हैं मेरे प्यारे बच्चों वो संदिक्द भूत काल के होते हैं जैसे कि में रवी ने खाना खाया यह आपका सामाने वर्तमान काल है यहां तक सामाने सौरी भूत काल भूत काल लेकिन इसके अंत्रम जो होगा और लग गया तो बेटा यह संदिक्द भूत काल हो जाता है ठीक है ना ठीक है मेरे बच्चो चलिएगा आगे आते हैं भाई यदी बारिस होती तो सूखा ना पड़ता तो बेटा बीते हुए समय में ही पहली वाली सर्थ पर दूसरी सर्थ निर्बर हो जाती है ठीक है मा समय आई यदी बारिस होती तो सूखा ना पड़ता हम दो महीने पहली बात कर रहे हैं भाई यदी बारिस हो जाती ना तो सूखा ना पड़ता तो दो महीने पहले का बीता हुआ समय बात कर रहे हैं बीते हो समय की तो बेटा ऐसे वाक्य हेतू हेतू मदभूत काल में आते तो वह भी पढ़ लेता है तो आंसर नंबर ए हो जाएगा है तू यह तू मदभूत भविश्य वो होते हैं जो आगे आने वाले समय के लिए काम करते हैं यदि हम पढ़ेंगे तो एससे जीडी में नौकरी जरूर ले लेंगे यदि आप पहले आ जाते तो बेटा पहले ही पिछले पहले वाले बैच में ही भरती हो जाते तो बेटा बीते हुए समय की बात करिया है हमने हे तू हे तू मदभूत काल की ठीक है जालो दुनिया को नई रहा दिखाता है जिसके अंत में ता है ता है ती है ते है आ जाए ना वहाँ पर एक ही वाक्या का दिहान रखना बस वहाँ पर आपका आंसर सामान्य वरतमान काल में आना चाहिए जैसे मैंने बोला राम पुष्टक पढ़ता है राम पुष्टक पढ़ता है तो बेटा आपका अंसर ये होना चाहिए कि लिए रहा ना सीमा पत्र लिखती है गुरू जी हमें पढ़ाते है ठीक है बेटा बिल्कुल तो सामान्य वरतमान काल के वाक्य होते हैं ये ठीक है मेरे प्यारे बच्चो चलिएगा लड़के ने पुस्तक पढ़ी है वाक्य का काल बताओ सामान्य वरतमान काल पूर वरतमान काल संधिक्द वरतमान काल संभावे वरतमान काल तो बेटा इसमें क्या होता है ठीको ना तो सामान्य होगा ना ही संधिक्द होगा संधिक्द के अंत में होगा आता है संभावे के अंत में हो आता है है ना इसके अंत में ताह आता है या आता है अब तो अंसर एक ही बच गया पूर्ण वर्तमान काल लड़के ने पुष्टक पड़ी है जो आसन भूत काल में भी जाता है ठीक है पूर्ण भूत काल या बेटा आसन भूत काल दौनों में आते हैं याद रखना बच्चे वनना डिश्ट्रब हो जाते हैं कि सर जी यह तो आसन भूत काल में भी आ गया बेटा आसन भूत काल के वाक्या पूर्ण वर्तमान के भी होते हैं ठीक है और चीए ओषणी नंब़ नेट्च रवी खाना खता हुग तो याद रखो जिसके अन्त में टा है ती मान काल के सामान होते हैं और यह थे संदिक्द वर्तमानकाल हो जाता है तो बेटा संदिक्द बराइक स्ढमान का то समार नहीं संदिक्द बूत्नी संदिक् Absol Subics palab बेटा अंसर होगा एवाला क्योंकि मैंने आपको बताया है जिसके अंत में ता है ता है होता है सामान्य वर्तमानकाल के होते हैं और उसके अंत में यदि होगा लगा दें प्रिणाम सिगमा जी उसे हम संदिग्द वर्तमानकाल के ले जाएंगे और यदि यहां पर होता रवी इए बहुत सी बढ़ी ओगी तुमने मगर ऐसी नहीं पड़ी होगी बभिश्यत काल में बदल दीजिए ठीक है बभिश्यत काल में बदल दीजिए बेटा सबद साट सि कनफ्यूज करेंगा कोश्चन देखो बच्ची रो रही थी पीछे बीते हुए समय की बात कर रहे हैं बच्ची रो रही थी जी अपूर बूत काल है बच्ची रोती है बच्ची रो रही है बेटा ये रो रही है अभी की बात है अपूर वरतमान की बात कर रहे हैं बच्ची रो रही होगी आगे आने वाले स लिए बच्ची रोएगी आगे रो रही होगी तो याद कर ले वनना आगे रो रही होगी हम देखेंगे तुझे लेकिन इसको में प्रिकार से और बदल लेते हैं बच्ची रोएगी रोएगी लीजिए तो बेटा आगे आने वाले समय के लिए बोट कर रहें एवाला बना लो ठीक है इसको आंसर को चैंज कर लो बच्ची रो रही रो रही है रही है रो रही है क्योंकि बहविश्य में बदलेंगे तो बहविश्य में आगे को बुदलेंगे तो एंगा एंगी यहीं या बच्चो हम सायद वर्सा हो संभाव है बैटों प्यारे बच्चे एही आंसर लगाईए तो एक और इसको लगाईए यह वाला मतल लगाओ पेपर में ना गलत हो करेंगे कल करेंगे परसो करेंगे कुछ नहीं पता करेंगे लेकिन आपका आंसर क्या होगा इसमें भाइया आगे आने वले समय का बोध हो रहा है तो सामाने भविश्यत काल है ठीक है बिल्कुल आंसर नंबर एक ही तरफ जाएंगे हम लोग सामाने वरतमान काल लिए होगा सं ऑफिश्य काल होता है बेटा कि सायद कि सायद प्रधान मंतिरी कि साय कि आज कि आज ने करके सायद प्रदानमंतरी बाड़ गिरस्त तो चित्रों का दौरा करेंगे तब ही हमारा अनसर होगा किसका संभव पहिश्यकाल का और विटा सामन्यभूत काल क्या होता राम आया ये वाक्य में आज तक नहीं भूल पाया क्योंकि ये question मेरे सामने UPSI में आया था ये वाला इसलिए इसको आज तक में नहीं बोल पाया ठीक है अरे वई वाच्चे बेटा वाच्चे होता है बोलने का धंग बोलने का तरीका जिससे हमें ये पता चल जाए जो हम बोल रहे हैं जो करिया हो रही है वो करता के अनुसार हो रही है करम के अनुसार हो रही है भाव के अनुसार हो रही है ठीक है तो वाच्चे का मतलब होता है बोलने का धंग बोलने का धंग बेटा बोलने का धंग मतलब की तरीका ठीक है बेटा लिहाज अब वाच्चे जो होता है या तो ये कर्म के अनुसार होता है या प्यारे बच्चे ये कर्ता के अनुसार होता है या बेटा ये भाव के अनुसार होता है ठीक है ना कर्ता में बेटा से कर्मक और एकर्मक दोनों के लिए आती है से कर्मक भी आती है और एकर्मक भी आती है करिक्ष करम वाच्च्छच बनता है और बहुनात्या हुटी है अन्य या मिल सकती है थिया न न सकती है जान चला चाहिए उससे चला नहीं जाता है न मिलकूर गणा सानहीं जाता में दिसके अनुसार बनता है ज सभी के नुसार करम के नुसार भाव के सभी सभी के नुसार इप्रीए वैरी गुट सब्सक्राइब इसकल सर्ण के थितलब करें हुछे बताओ नंबर एक होता है करत्री वाच्चे नंबर दो होता है प्यारे वच्चे करम वच्चे है नंबर तीसरा होता है भाव वाच्चे है यह में तो बेटा अंसर हो जाएगा तीन राइट कि अ अब आताए बेटा सरोज ने आम खाया है तो बच्चों कि यह किस वाच्चे में है सरोज ने आम खाया है यह किस वाच्चे में है सभी प्यारे बच्चे बताएंगे एक बार सरोज ने आम खाया है बताईए मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या होगा कि बताइए है है कायां है है कि वाठ्ट्टे में अपको करम अ करक्त्ट्री करत्ट्री वाच व करत्ट लिए अंसर होता है बेटा क्या है कि क्या खाया है आम खाया है तो आपको अंसर देना है दोस्तों करत्री वाच्छा हमारा राइट अंसर होता है पर बेटा करता के साथ ने कारक्की विभक्ती मिल भी जाती है और नहीं भी मिलती ठीक है ना पुश्यन नमबर आता है बेटा आम खाया जाता है ठीक है पत्र लिखा जाता है कहानी पढ़ी जाती है कहानी पढ़ी जाती है तो जहां पर करम के नुसार करिया आती है बिटा उसे कहते हैं करमवाच्छ जैसे मैंने कहा लेख लिखा जाता है लड़का लड़के के नुसार बोलेगा लड़की लड़की के नुसार बोलेगी तो करम वाच्चे में बिटा और करम के नुसार करत्तरी में बिटा क्या होता है यदि इस्त्री लिंग है तो इस्त्री लिंग के नुसार करिया होती है और करम वाच्चे यदि पुलिंग है तो पुलिंग के नुसार इस तरी है तो इस तरी के नुसार ठीक है ना मिलकुल लेक लिखा जाता है तो बेटा आम खाया जाता है तो सीधी सी बात है बताईएगा क्या खाया जाता है आम खाया जा रहा है ना तो आंसर दीजिए आप बच्चों कौनसा होगा प्यारे बच्चों नंबर भी आपर राइट होता है यह ना सर मेरा नाम लहीं लिए एमडी समीर अच्छा अव लाश्ट में सब बेटा सर 262 नंबर अच्छा ऑफिशियल मिश्टर जाट मिलकुल भाई अभी करेंगे पहले इस टॉपिक को बेटा repeat करूँगा उससे बेठा नहीं जाता अन्यपुरुस के लिए हम गोल रहे हैं उससे बेठा नहीं जाता और जहापन व्यक्त कर रहे हैं आपके यार उससे बैठा नहीं जाता तरजी अब हैंग हो रहे हैं थोड़ी दिर और प्लीज बेटा प्लीज बेरे प्यारे बच्चे प्लीज अगला कुश्यन आता है बेटा मोहन से चला नहीं जाता मोहन से चला नहीं जाता ठीक है ना तो हम कोई लड़ है कौन से वाच्चे में होते हैं तो बताईएगा मोहन राइज छला नहीं जाता तो आप पता है भाव वाचय के लाइड से समझ में नहीं आता वाच्चे वाच्चे लड़की तो वो गहाएगी मुझ के आज दिल्ली नहीं जा सकती यह मैं दिल्ली जा सकती हूं ठीक है और लड़का होगा तो वो लेगा मैं दिल्ली जा सकता हूं तो किरिया लड़का है लड़की के नुशा रहेगी करता करतरी का मतलब करता ही तो होता है और करम होता है जैसे कि मैंने कहा दूद पिया जाता है त तरजी मेरी समझ में आता है लड़की होती तो क्या कहती वो भी ऐसी बोलती तो बेटा वो करम ही है क्योंकि आपको पता है यदि मैंने कहा पत्र तुमने कहा मुझसे पत्र लिखा नहीं जाता लड़की होगी तो भी क्या बोलेगी मुझसे पत्र लिखा नहीं जाता तो बेट क्रिया करता एक अनुषार ओती है लिंग में उसके प्रिभाब पढ़ता है टो बेटा मोहन से चला नहीं जाता आपका अंसर क्या होगा वेटा उपसन नंबर वी होगा आप अन्य कर रहे हैं कि मोहन से चला करम वाच्चे में प्रधान होता है कौन होता है करता भाव विचार या करम की बात कर रहे हैं तो बेटा इसमें प्रधान करम होगा कहानी सुनाई जाती है कहानी लिखा जाता है क्योंकि लेख प्रधा पुलिंग है तो लिखा जाएगा किरिया करम के नुसार आ रही है दोनों जी है है न ठीके बटा ठीके बटा तो आज़सर नमबर D होगा कोशन नमबर प्यारे बच्चे 374 जिस वाक्य में करम के नुसार किरिया परिवर्तन होता है उस वाक्य को कहते हैं बताई अब अब तो बतादो यार जिस वाक्य में करम के नुसार किरिया परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं तो बेटा उसे आप करम वाच्चे कहते हैं आप तो समझ में आगी भीया आप तो कर दोगे ना पेपर में ऐसी कोशन मिलेंगे तो सर मेरा नाम नहीं लेती नवीन सर का मगर मच्च अरे भई किरो को रडाईल है तो तो बही या कोशन नमबर मेरे बच्चे निम्न में करम कारक का उधार्ण बताओ पत्र लिखा जाता है राम पुस्तक पढ़ता है तो बेटा यहाँ पर यदि लड़की होती तो यह वाच्चे करत्री वाच्चे है करता के नुसार हो रहा है ठीके ना सीता पत्र लिखती है करत्री वाच्चे है बेटा कौन सा है मेरे प्यारे बच्चे करत्री वाच्चे है भईया है ना मुझसे बेठा नहीं जाता बेटा ये आपका भाव वाच्चे है मुझसे बैठा नहीं जाता लेकिन हमें आंसर देना है ए वाला पत्तर लिखा जाता है करम वाच्चे हो गया आपका ए आंसर राइट ठीके मेरे बच्चे अब समझ जाओगे न कब सारे वाक्चे हैं आपके इसमें देख लो सारे वाक्चे आगए आपको पत्तर लिखा जाता है कहानी होती तो लिखी जाती खीर होती तो खाई जाती दूद होता तो पिया जाता ठीक है दोस्तों पहल लिएगा कोशन नमबर नेस्ट भाव वाच्चे छाटिये दादा जी के द्वारा अनिल को डाटा गया तो बेटा करम किया गया डाटने का तोते से उड़ा नहीं जाता असोक ने आईश्क्रीम खाई बेटा करत्री वाच्चे है आईश्क्रीम है तो खाई जाएगी ठीक है ना असोक ने आईश्क्रीम खाई तो आईश्क्रीम खाई जाती है दूद्ध पिया जाता है ना बच्चों लेकिन करता के अनुसार भी आ रहा है यहां पर चोर पकड़ा गया तोते से उड़ा नहीं जाता बेटा भाव वाच्चे भाव वाच्चे लेकिना वेरी गुड लेकिन यहां पर इसक्रीम खाई जाती है तो यहां पर आपको पूछना आए दोस्तों आंसर इसमें क्या है आपना नमबर बी है कि भाव वाच्चे की तरफ हमें जाना है तो यह जो नमलिक्त में से भाव वाच्चे का उधारन कौन सा है अब चला जाए रवी आम चूसता है ठीके ना यदि यह लड़की होती तो आम चूसती ठीक है ना तो बेटा मोहनी पत लिखती है करत्री हो गया सीला से खाया नहीं जाता ठीक है ना लेकिन आपर भाव वाच्चे है खाया नहीं जाता ठीक है ना बेटा तो आपको पता है यहाँ पर करम वाच्चे कर रही है खाने का हो ठीक है लेकिन मेरे बच्चों इसमें कहा है निमलित में से भाव वाच्चे का उधारण बताईए तो बेटा अब चला जाए ए आंसर आपका राइट हो गया ए वाला भाव वाच्चे मुझसे खड़ा भी हुआ नहीं जाता इस वाक्य का वाच्चे होगा कौन सा दीपक भाटी सर मेंट फाउंडेशन बैच का ऑफशिर टेका डेट पेटा समझ में नहीं आ रहा क्या कह रहे हूं बताईए बच्चो अगर कि मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जाता तो बेटा भाव वाच्चे होगा आपका अंसर नंबर एक ठीक है ना मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ नहीं जाता तो बेटा जहां नकारात्मक कोश्चन होते हैं अपना नकारात्मक भाव व्यक्त कर रहा है मुझसे खड़ा नहीं हुआ जाता मुझसे पढ़ा नहीं जाता उससे चला नहीं जाता दोस्तों महाँ पर नहीं आ रहा है तो बेट कि एक वचन में होना चाहिए ने पुरुस में होना चाहिए नकार एकरमक्रिया होनी चीम भाववाच्च्चे होता है मोहन पुस्तक पढ़ता है यह दि दो पड़ती तो करत्री हो जाता थियान भीटा नहीं जाता है पत लिखा जाता है कहानी लिखी जाती लिखी जाती लेकिन लेकिन बेटा यह आपसन नमबर है आपर मौहन से बैठा नहीं जाता स्थी आंसर आपका भाववाच्चे है कि अरुन कुमार बेटा सब लोग आंसर दीजी इको 177 में टी नहीं होगा क्या सर बेठा 270 में डी डी कैसे करा रहा है है शीला से खाया नहीं जाता नहीं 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 होगा टी तो आपका करम की टरफ जा रहा है ठीक हैं टीक मेरे दोस्त को तीला से मैं के ता सीला पढ़ा तीला सीला से पढ़ा नहीं जा रहा दो वहां भी करम होता है क्योंकि दूदो कुछ भी आउनसर मिल सकता है तो बैटा खाना शकरमक के रिया है ना मेरे बच्चे यह भी तो तो इसलिए सकर्मक नहीं है इसलिए सोरी भाव नहीं है यह अट देख लिया ना जिया नेहीं चीज ध्यान रखना को अब चने जाहिए अ पित दो ऌन İक फिसली देख लिए बेटा आपको पता है झीरा निया है कि मिलक्म जिलादीकारी ने सबको उपस्तित रहने का निर्देश दिया बताइए वेटा कौन सा वाच्चे है जिलादीकारी ने सबको उपस्तित रहने का निर्देश दिया करम वाच्चे करत वाच्चे करम या एवं करत वाच्चे उप्युक्त में से कोई नहीं बताईए प्यारे दोस्तों तो तो बेटा जिला अधिकारी ने यह करता है और करता कि यह उसार बेटा संदेश दिया जा रहा है और कि यहां पर करत्री वाच्चे आपका होगा अधिक्ति चले दो नि तो बेटा आपको लॉक करना है कि अब आता है इसकी चिन होती है किसी का पहचान होता है किसी का निशान होता है ठीक है बिल्कुल ठीक है मेरे दोस्त तो बेटा लिंक जो होता है किसी का चिन होता है किसी की पहचान होती है निशान होता है मेरे बच्ची ठीक है न बच्चो याद रखो प्यारे दोस्तो तो चलते हैं और बेटा कोश्चन आता है कि यह सब्सक्रीज याद रखना इसको कि इसको कि यह सब्सक्राइब बच्चों याद रखेंगे आप लो इसको यह यह अंग्रेजी संस्क्राइब जर्मन तो बेटा उप्सन नंबर आप लगाएंगे प्यारे बच्चे फ़ै वाला बिल्कुल राइट फिर ब्रीगुड कि 137 का डी होगा बेटा डी कैसे होगा यार क्या पढ़ रहे हो तुम यार इतनी जैबी एवी सीडी यार कर रहे हो सब लोग हैं ऐसा कैसे कर दोगे भाई बेटा यह क्या है बेटा यह खाना सकर्मक किरिया है भाव में नहीं आगा भाव में कभी नहीं आ सकता मेरे बच्चे क्योंकि भीया आपको पता है मेरे बच्चो खाना सकर्मक किरिया होता है यार सकर्मक किरिया कहा लाओगे भाव में सकर्मक किरिया का सीधा नियम पता है आप लोगों को एक कर तिन्य दोब सकती है किसने पढ़ाया तुम्हें तुम्हें गलत चीज गलत मत पड़े यार भी खाना सकर्मत तुरिया होती है खाने में आपको अंशर मिली मिल जाएगा ठीक है कि गलत नहीं extend but डुमों रहे हुद शुंद confess अब सकता को मेठ याद रखो मेरे प्यारे बच्चों गल्ती की तरह मत जाओ तब तसम heeft कर्मब वाच्चे में कि मिरे प्यारे बच्चे अ कर्मक क्रिया निया पुरुस होता है एक वचन होता है कितना यार को हिंदी है कितने नंबर को अब कितने हאני को का प्रियोग हुता है तो एंधी में आपको पता है दो नंबर की सिश्टी जाती का आप होता है ठीक है ना और नंबर 2 प्यारे बच्चे पूल जिससे पुरुष जाती का बूद होता है तो याद रखिएगा बेरी गुड चलिए अब सिंपल सिंपल कोश्चन है सब लोग बता सकते हूं कि मिटा फसना नहीं है सकार्मक किरिया जहां भी मिल जाए वहाँ पर करम वाच्चे लगा ना यार सीधी सी बात है अपवाद को छोड़कर वर्ण माला के अक्षरों के नाम किस लिंग में होते हैं तो बेटा एक तो छोटी बड़ी ए रे रिशी ये जो होते हैं बेटा ये तो इस्त्रिलिंग होते हैं बाकी सभी पुलिंग में होते हैं आंसर नंबर ए आपका लोग होता है सर गलत है, क्या गलत है बेटा? बताईए बहिँ चंद्रलो कुमार जी क्या गलत है सकरमक क्रिया भाव वाचक में लिया हूं क्या? नहीं मैं नहीं ला सकता भाई सॉरी बेटा जो नियम है उसके लिसाप से मेटा नियम से ही चलूँगा मैं कुछ नहीं गर सकता उसमें अब आप श्यम बदलना चाहते हैं बदल लीजिएगा गलत हो जाएगा दोस्तों लेकिन मेरे प्यारे बच्चो याद रखेगा मेरे भाई सकर्मक किरिया करम वाच्चे में ही आती है कर्मक में आती उसमें भाव म चवी इस्तिलिंग लड़की का नाम भी हो सकता है लेकिन बेटा विवा जो सब्द है क्विवा हो गया मेरे बच्चो यह आपका पुलिंग सब्द है लॉक करेंगे इसमें तो सिंपल सा कोश्चन आप सब कर सकते हैं कोश्चन नमबर मेरे बच्चो 386 निमलिक्त में से पु वाक्य में आंसर आजाएगा पत्र लिखा जाता है बेटा लिखा जाता है तो आपको पता है जाता है तो बहिया जाता है तो पुलिंग होगा ना यदि जाती होती तो इस्तिलिंग होता है सी आंसर लगाएंगे 3897 प्रस्त्तुत वाक्य में दिन सब्द किस लिंग में आता है ठो चैंब ल्गनि ब को पता है तो उसलोर नंबर है आपका व्यारि विल चलिए हम tahu पूश्य नंबर यदोस्ट 188 388 मेंने दाको और दीजिएता क्या होता तब लोग क्या होगा बढ़ का अपय होता है अब भाद का इसरी में क्या सपत्शत क्या होता है वेटा ये अंशन नंबर ई करदेना पड़ीत का दता बड़ता नि खल ठब होता है से घलत नब्म है से अगर Billie तुम्हारा तुम्हारा तुम अभी मौज में हो बेटा पता उस दिल लग जा एक दिन पेपर दो गई तीन सो नबबब याद आएगा कोई भात रिया भी तो नबबब इसके बाद है कोई सब बिल्ली का पुलिंग है बेटा बताओ बिल्ली का तो बता दीजी कम सगम अटेंट एंड लाश्ट अटेंप्ट गुरूजी सो परसेंट सेलक्षन लेकर आपके कदमों में आना है गुरूजी वह मेरे दोस्त यदि यह सोच तुम्हारी हो गई न तो दोस्त दुनिया की ताकत तुम्हें सेलक्षन लेने से नहीं रोख सकती तो बिल्ला होता है बिल यार एक बात बताईएगा तुम मुझसे सब आधी उमर के बच्चे हो अभी से तुमारे अंदर दम नहीं काया हिम्मत हार रहा हो कैसे काम चलेगा ला कि सकती मानी सक्ती मती सक्ती माती यह निमें से कोई नहीं मेरे प्यारे बच्चे सक्ती मती ठीक है मेरे दोस्तों वेरे गुडट जीन प्यारे बच्चों को मज़ा आ रहा है को एक बाद थमसब कर दीजिए क्लास्ट कुई अन्तिम पड़ाव की तरफ चल रही है तो सब को मज़ा आना चाहिए वही बीस फरवरी को एक्जाम है सब्सक्राइब अज्वाइन रोटई कर खाते है एक पर आठ्ठा खाया जाता है खाया जाते हैं भेष सार बहूं सरे खाल लिए तो है ना तो लॉक कर दीजिएगा अज्वाइन मेरे बच्चों आंसर नमबर यह वाला राइट लगा दीजिए लिए रहे वेरी गुड कोश्यन नमबर मेरे प्यारे बच्चों 302 में कव्वाली में कौन सा लिंग है बेटा बताओ कव्वाली गुरुजी हम स्टार्ट पेपर में घपरान अमत सब बढ़िया होगा सब बढ़िया सब्रय कौन सा लिंग पूलिंग नहीं धा सब जिसे इस और पूरुज दौनों को रोता यसे मैं ने राजयपाल सब्द में लिंक बताईएगा तो राजयपाल पुलिस वी राजयपाल महिला भी वनती है और राजयपाल पुरस द वनते हैं मैंने कहा ब chops याद रखना जैसे इस इन्यदो distrator मैंने कहा मेरे प्यारे बच्चे राज्यपाल जो पदों के नाम होते हैं राज्यपाल महिला और पुरुस दौनों जिन पर बद पर जिस गद्धी पर आसीन होते हैं बैठते हैं वह उभेलिंग सब्द होते हैं ठीक है ना पूशन नमबर 193 और 193 393 अध्रापक का इस त्रिलिंग बता दीजिए यार बन सकता है ना मुख्यमंतरी बेटा उभेलिंग सब्द महिला भी बनती है पुरुस भी बनते हैं जिस पद पर दोनों बैठ सकते हैं वह उभेलिंग सब्द होते हैं तो भीया उस गद्धी पर महि आपक का अध्यापिका ठीक हैं कि तुमें कहा नित्यलिंग वते हैं जैसे मैं न कहाए तो मुझे यह मैंना नहीं होता है उसका उबता है घुरमादा लगा करते हैं उंको हम जम्मू का कट ओफ कितना रहता है गुरुजी बिटा जम्मू का कट ओफ बहुत सीमित रहता है याद रखो अध्धा पिका बिटा वाता है वचन हिंदी में वचन कितने होते हैं हिंदी में वचन होते हैं दो जिससे एक चीज का बोध हो वो एक वचन जिससे एक से ज़्यादा चीजों का बोध हो वो बहु वचन वेरी गुड बास्वंज में आई तो प्यारे बच्चो हिंदी में वचन होते हैं दो याद रखना एक वस्तू है तो बेटा वो एक वचन के अंदर रहेगी और एक जैसी बहु सारी है तो बेटा वो बहु वचन रहेगा जहां में एक चीज एक पस्तू प्राणी का बोध होता है वो एक वचन जहां एक से ज़्यादा का होता है वो बहु वचन बस चलिएगा अब आते हैं कोश्चन की तरफ यह कोश्चन बेटा एक बच्चा था असाम से उसका नाम मुझे महिस चंदन था कुछ करके नाम था उस बच्चे का बहुत बार इस कोश्चन को लेकर डाउट रहा तो आज यह कोश्चन मैंने इसलिए हापर महराथन में भी लिया है यहापर इस किलास में भी ताकि उस बच्चन किसका कराता है जली एक या एक से ज्यादा होने का या कि एक है जलाधा है तो बहुत नहीं कोई एक होती है तो एक वचन में आती है एकसे ज्यादा होती है तो बहुत वचन में आती है ठीक है जैसे तुम कहते हो एक वाक्राइब पर पेपर में के सडे किरिकरृषण के किरिशन के अनेक नाम हैं ठीक है तो यह अनेक का मतलब बहू सारे नाम है छिएоров剛剛 आपको लौक करना है उंदि में कितने वचन ओते हैं नमबर एक होता है प्यारे बच्चे एक वचन कि नमबर दो होता है प्यारे आपका बहू वचन एक वचन और बहु वचन ठीक है आगे चलिएगा कोशन नमबर 396 चाय सब्द का प्रियोग किस वचन में होता है बेटा चाय आज बहुत पीए मैंने चाय दस बार पीलो पचास बार पीलो चाय तो चाय है सभी को चाय मिल गई के जी हां मिल गई ठीक है बेटा यह 377 का डी नहीं होगा मैं नहीं करूँगा डी मैं तो भहिया नहीं करूँगा तुम कर लो सकर्मक किरिया के साथ में डी नहीं लगा सकता राजीब संकर जी सरकार जी तुम लगा लो गलत कर दोगे बेटा सकर्मक किरिया उसने क्या है सीला से खाया नहीं जाता भाव वाच्चे लगा दू इसमें नहीं बेटा खाना जो है न सकर्मक किरिया है ठीक है मेरे बच्चे में सकर्मक किरिया के साथ खाने के साथ भाव वाच्चे नहीं लगा सकता एक करम वाच्च लगा हुआ गलत नहीं करना भाई तुम यार नियम पर नहीं ध्यान देरे सीधा लॉजिक सीधा रट रहे हो यार रटने से थोड़ी काम चलेगा नियम से चलो भाई ऐसी रित्य अनुसार सब्द गलत हो जाता नियम के नुसान ना चलेंगे तो नियम से भताओ लाट ता चाए हमेशा किस में आती है एक वचन में आती है थिक को बटशे घ्क लिए सब्दों में एक बटाऊ कौन सा है डे हा है मैं इस पेपर में कोश्चन आया है वो कोश्चन तो दिखा सकता हूँ आपको ठीक है ना लेकिन बेटा मैं दो 377 नंबर को डी आंसर नहीं बना सकता सारस भाववाचक नहीं बना सकता क्योंकि बेटा सकर्मक किरिया के साथ बाववाचक होता है तो बेटा बताई दर्सन चाहे बहुऊचसर पिरांड किया थे पभावच्चस तेल बता тебе आपका एक वचछन होता है कि बताई बच्चो दिये गए सब्दों में नित्य एक वचन में प्रियोग होने वाला कौन सा सब्द नहीं है बताएंगे बच्ची तो बेटा नित्य जनता एक वचन होती अब जनता को बहु वचन मत कह देना ठीक है बहुत सारे बच्चों को दिमाग चल रहा होगा यहां भी पानी को बहु वचन कह देंगे मत कह देना ठीक है आकास को बहु वचन मत कह देना नित्य एक हस्ताक्छर सब्द हैं जब जो हमेंसा बहु वंचन में आता है हस्ताक्छर धर्षन प्राण बाल यह बेटा दाम ठीक दिये गए सब्दों में नित्ते क्वचन में पृजुंग होने वाला कौन सा सब्द नहीं है तो हस्ताक्चर नहीं है बस खलो 193 नीम्लित विकल्पों में से एक वचन सब्द कौन सा है एक वचन दर्शन बहुवचन घरों बहुवचन सभी घरों में उजाले हैं उजाला हैं लाइट जल रही है लताओं लताएं बेटा बेल होती है लेकिन बेटा नदी एक वचन है और नदी का यदी में बहु वचन बनाऊंगा तो बेटा बड़ी छोटी में बदल जाती है नदियां हो जाएगा तो भी आंसर लॉक कर दीजिए वेरी गुड अब प्लीज अव्यक अव्यक करा दीजिए अव्यक तुम्हारे सिलेवस में नहीं है करा क्या दून का अब यह सब्द वे होते हैं जो कभी लिंग वचन काल कारक के नुसार कभी नहीं बदलते वह भी नहीं समझ में आएगा बेटा वही पिश्टेम भी फक्स पस होगे फिर साथ घंटे होगे गुरुजी अरे साथ नहीं साए घंटे हो जाए चोधा पर बेटा यह जो बच्चे है ना गलक चीजे पढ़ने की तरफ चलते यह ना करें बस अब 377 के बीचे ही बेटा वो कर रहे हैं अरे मेरे बच्चो मेरे प्यारे बहन भाईयो मेरे राजदुलारो सकर्मक करिया कभी भाव वाच्चे के साथ आती है क्या जब मैंने बताया करत्री वाच्चे के साथ एकर्मक सकर्मक दोनों आती है ठीक है करम वाच्चे के साथ सकर्मक करिया आती है और मेरे प्यारे बच्चे भाव वाच्चे में एकर्मक करिया आती है और मेरे प्यारे दो एक वचन होता है अन्या पुरुस होता है है ना पुर लिंग पुरुस लिंग होता है है ना तो इन में से कोई भी कोई भी एक नियम लग जाओ यार बस चलो जाती सब्द का बहुवचन रूप क्या होगा कि जाती सब्द का बहुवचन रूप क्या हो और बेटा एक बात और बता दूँ कि बता दूँ कल को आठ बज़े आजी उस्वही कि समय आठ बज़े आठ एम पी एम लिग जाता अभी गलती स्वास है ठीक है सभी आठ बज़े आजाना रीजिनिंग की किलास लेकर आरे राहुल सर्मा सर आपके लिए जो आज पूरा दिन होगा उन्हें मुझे दीखे भी ना मेरी तर तो आए भी ना इस इस में तो इस इस्ट्यूडियो में पूरे दिन रगड़ रहे आज कोश्चन तुम्हारे लिए ठीक है ने बेटा तो आप लोग इस चीच पर भी आके द्यान से देख लिए ठीक है कल लो भी अब तो जादा हो रही है अब तुम ध्यान नहीं लगा रही अब तुम मजे में ले रहे हो जाती सब्द का बहुवचन रूप क्या होगा जातियां बहुत सारी कोशन नमडर 401 उर्दू सब्द सौधा क्या सौधा लाना बजार से आज ठीक है एक बहुवचन में क्या रूप होता है बटा बताओ उसका रूप परिवर्तित हो जाता है कभी नहीं होता मेरे दोस्त उसके रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता बिल्कु सही बात है उसके वरूपर रूबर्वर्तित हो जाता है नहीं होता गलत वात है उसके रूम कोई वरीवर्तन होता है नहीं तुर्ण एक वचन में भी सोधा बहु वचन में भी सोधा तो सौधा यह भी यह पेटा 377 मैंने बता दिया बेटा उसमें डी आंसर नहीं है नहीं है मेरे दोस्त उससे नहीं चला या ता कौन सा विसी 370 को देखूंगा रूख जाओ लेकिन बेटा सकर्मक किरिया है फिर क्या देखूं उसमें मैं डी आंसर में सकर्मक किरिया आ रही है सकर्मक किरिया को मैं भाववाचक में ले नहीं सकता उसे तो मैं ले नहीं सकता भाई उसके लिए तो सौरी सादू आ रहे हैं वाक्य में सादू का बचन निर्धारित कीजिए सादू आ रहे हैं सादू जा रहे हैं बताई बेटा सादू कौन सा सब्द है तीन जीवी नेट खतम हो गया एक बालक का बताओ तो बेटा बताओ सादू आ रहे हैं तो मेरे बच्चो आपको पता है सादू यहां पर बहु वचन का बोध करा रहे हैं चड़िया सब्द का प्रियोग बहु वचन में क्या होता है तो प्यारे बच्चे अनुश्वा पीछे क्या लगा देते हैं बच्चो यहां लग जाएगा अनुनाशिक चंद्रबिंदू चिडियां बहुत सारी हो गई चिडियों मत कर देना बेटा गलत हो जाएगा वरना आपका अंसर ठीक है कोशन नंबर 404 संस्था सब्द का बहु वचन बना दो बेटा सब लोग संस्था सब्द का बहु वचन बना दीजिए चलो आप और डबल्यू संस्था के चेले हैं सांस्थे जीते हैं जल्दी बना बना दो बहु वचन यह मूम फोली चावलो आजाओ जल्दी सेर्ट गुरु जी बता दो कितने सवाल है चार सो कुछ सवाल हों गयार खतम पर चली अब तो गाड़ी चलो तो बेटा अंसर हो जाएगा संस्थाएं ठीक है बड़े बच्चों आंसर नंबर बी लगा दो बस ऐसे बदल दो ठीक है चलो कोशन नंबर चार सो पांच भारतिय सब्दका बहु वचर मना दो इसे बना दो जल्दी से इसी जोस में रीजिनिंग भी करवा दीजिए मैं रीजिनिंग पढ़ाता तो बेटा तिने जोस में कराता लेकिन राहुल सर्मसर कराएंगे तो सकता उन सब्सक्राइब क्या हो जाएगा याद रखियो भारतियों ऐसे बना दियों मेरे दोस्तों इस जोस को ऐसी जिन्दा रखियो बस तो मेरे प्यारे बच्चे ऑप्सन नंबर ए लगा दो मेरे भाई वेरे गुड पेपर में आपसे पेपर पूछू ना कोश्यन पूछे गरू कारक किसे कहते हैं कारक बिटा तो गई कारक पूरी इमालो पूरी व्याकण का निचोड़ होता कारक क्यों संग्यस्तल्म मेरा में आपस में तोड़ने में रिलेशन बताने में कारक काई पर्यूग होता याद रखना ठीक है चलो यह कहता है कि शुरी परसाद कि सुरी दास बाजबी के मत्ते हिंदी में कितने कारक हैं इनके नुसार देख आया चारसो दो तो जी गलत है चारसो दो सही हुआ तो क्या देदेगा वाई पार्टी होगी तेरी तरफ से चल चारसो दो को देखूंगा पहले कि सादू आ रहे हैं सादू जा रहे हैं वेता एक बात बताऊं यह सब्ड़े पेटाा एक वचन दोनौअ में यह वचन न उनकी इजट कीजिए सादू आ बोलते रही मम्मी से पूछना आज मम्मी जो रिसी बाबा साधू आते हैं उन्हें क्या मैं ऐसे बोलते बाबा आया है अरे गलत बात है यार साधू आए वह वह राधा यार मान जाओ बिच्चे और कैसी बात करो तुम भी यह विटा अचारी किसुरी परसाज जी गुनुसार हई तो तम्हारा संभंध कारख को नहीं माना एक प्यारे बच्छों इन्होंने आठवा नंबर का संबोधन है उसको नहीं माना यह कहते हैं बहुत नहीं है क्या बोला गया जो और विद्वान तुम प्रियोग करो के सुरी दास जी को छोड़ो नहीं चलाते हैं लेकर इन्होंने अब क्या है अब हमारे वर्तमान में इनकी तो अनुसार छही है लेकिन हमारे आठ का रख्मा है आठों कारकों पकार यह होता है संभंध में भी और संभूधन पर ठीक है हाँ चली कुछ बच्चे में समय को पता ना कहां ले जाने हैं बेकार पीछे खीच के उखराब हो कोशन ऐसा रहे यार तुम पढ़े लेके बाला को थोड़े अच्छी ची सी बात करें करो हिंदी में कारक की विभक्तियों सहीत कितने भेद माने जाते हैं और बेटा विभक्ति को बोपर शर्ग भी कहते हैं याद रखिए इस बात को भी और अब्सक्राइक करता कारक जिसकी कारक की विभक्तियों ने तूसरा होता करम कारक जिसकी विभक्ति होती होती है तो यह भी करने होता है पिर आगे अब संपर्दान पर राड़ होएगी तुमारी मेरी किस बात पर तुम को तो और के वास्ते ठीक है न के लिए को भी आता बेटा इसमें को का बोद भी के लिए का ही होता है ठीक है याद रखना चार तो यह होगे बई एक दो तीन चार पाचवा होता है बेटा अपादान अपादान को भी याद रखी हो भी अपादान में बेटा से आएगा अब यहां भी से और यहां तियाद रखी हूं अब बेटा है कलर बदल लूँ अब लड़ाई करोगे यहां पर से आता है अलग के लिए अलगाव के लिए अलगाव या तुलना के लिए तुलना के राम शाम से मलूक है भई ठीक है ना बिल्कुल और फिर प्यारे बच्चों छे नंबर पर आऊँ छे नंबर होता है संभंध कारक इसे हटा दो यहां पर कलर बदल लो तो कलर मैच कर जाएगा संभंध कारक बेटा जिसकी कारक की विवक्ति क्या होती है हर का की के रारी रय विल्क फिर लाता है नंबर साथ वह होता है अधीक अरशी औक पर जिसमें आता में और प्यारे बच्चे पर अब अब का संभंध कारक में पहला तो यह बाध्यान रखिए इसमें बिश्यमयादी बोग्वतिक चिन मीलेयों चिंचते और फिर हम किसी कु इसारा करें उसको कहें सर गुस्सा हो मुझस से ना बेटा हे राम ठीक है भगवान ओ अरे यारे यार सुन ले अरे बेटा यह सब संबूदन कारक के अंदर होते हैं याद रख लोगे इन बातों को तो बिल्कुल चलिएगा अब बेटा आगे चलते हैं अगे आगे कोश्चिन की आगे सिक्षक ने पाठ पढ़ाया तो बेटा ने भी बख्ति आई यह सिक्षक के साथ कभी आती भी निया कभी आ जाती है बेटा बेटा चलिएगा आगे आते हैं उसने तेडी चल चली तो बेटा देखो उसक्iveness ने आया उसके साथा जुड़के एक बात और बता दूंब हो भी आपको उन संग्या के साथ साथ ने लग यहाँ आपका करता कारक है अन्सें नमबर डी वाला वेरी गुड कर दोगे किलियर कुछ बच्चे भी बता रहे हैं उसने टेड़ी चाल चली गलत कर रहे हो यार काकी के रारी रे ठीक है आईए आगी करम कारक के लिए प्रियुक्त होने वाला चिंद बता दो बेटा मुझी अब बच्चे यहां भी कुछ गलती करेंगे एक कोशन तो ऐसा आएगा धुआधार निकालने वाला उसमें देखियो कितनी गलती करोगे आप तो बेटा करम कारक के लिए मैंने एक वी वक्ती बताई आपको को ठीक है रामनी रामनी रावण को मारा रावण को मारा मारना किरि किरिया के पीछे जो कारक है उसका बूद करा दो ठीक है करम कारक हो गया तो बेटा को हो गया अंसर डी नेक्स्ट कोश्चन माने बाजार से कपड़ा खरीदा इसका अंसर मुझे कितने बच्चे देंगे आज किलास में देखता हूं फिर मैं बताऊंगा चलो अभी पता तुम्हाने बाजार से कपड़ा खरीदा तुम्हारे साथ यार मैं भी मस्ती में आ जाता हूं है ना चलो कोई बात ना तो मेरे चोटे बेहन बाई तो होई यार बताओ विड़ा रेखांकित सब्द का कारक बताईए और तो मेरे बच्चे देखो खरीदना है बेटा किरिया खरीदना किरिया हो गया और तुम्हें पता जब क्या लगा के आंसर मिल जा तो करम हो जावे तो मैंने बता दिया क्या खरीदा हमाने बजार जाके कपड़ा खरीदा जी तो बेटा कपड़ा जो है न यह करम है और रेखांकित के लिए यह पूछ प्रश्राम से अब तुम कोगे साधन कहा है कपड़ा साधने कुई बजार बजार क्या बेटा साधने जहां से कपड़ा मिला अर्मा कौनी माही करता कपड़ा खरीदने वाली कर तो भी आंसर तो करम का रखाया करन तो नाया दिग्यू संदीप है बई बहुत तुम्हीं लगाओगे सी क्यूंद लगा लगाना अच्छी है ना ओवर होने में कितना टाइम है गुरू जी बेटा ओवर किलास ओवर होने में लगेंगी 20 मिनट कर दो गें तो कपड़ा होता पर तुम तो यहारा मिला हो कपड़ा कोई बात लागें अगले कोश्चिंग तरह आजाओ देगो इस वाक्य तो मैं तेलीफोन पर बात करुणा इस वाक्य तेलीफोन पर किस कारक में क्यूक्तुप्ध मैं तुम कहते होगा जरूब कहना चुप-चुप चुप-चुप-ब तो मुझे बता दो मैं तुमसे टेली फॉन पर बात करूंगा अभी नहीं कर रहा है नंबर दे जाओ चुप लेक कर गए तो बेटा बता दो अब मुझे तो इसने पूछा टेली फॉन पर किस कारक में प्यूर्यूक्त होगा तो बेटा एक बात बताओ अर्यन सर्मा हसमत मेरे दोस्त बास्तों यदी मेरे पास टेली फॉन नहीं हुआ कोई तुमसे बात करने का साधन नbelsिख लाउज तुम्र ॥ुम्र्यूर्य Katy सब्सक्राइब एक स wildlife थोगए लाख जाने पढ़ेगा बसमें टेम लगेगा पहुत ज्यादा इस पर फेändern आपको लॉक करना है कर दोगे याद रखोगे ना वेरी गुट इसी चीज समझा दिया तुम समझो कि तुम तुम तो पड़ेगी गद्यांस बेटा गद्यांस भी कर वांगो ऐसी बात न वहें चम्मस से चावल खाता है बताओ बेटा अब खाना तो हो गया किरिया खाना तो हो गया मेरे प्यारे बच्चो क्या है किरिया खाता क्या है बेटा चावल चावल हो गया करम और से किस से खावे भी चावल चम्मस से खावे गुरुजी चम्मस होती तो खाले गरे नहीं नहीं न खापावे तो चम्मस साधन है नहीं चावल खाने का बात करने का टेल ठीक है कोश्यन नंबर 414 सेवा सतकार से आधर बढ़ता है इस वाक्य में कारक बताओ अब तुम्हें दो बात पता होनी चाहिए एक तो सेयाता अपादान में एक सेयाता करण में तो अपादान तो दो चीजों को अलग करें यहां तो ना कर रहा भाई ठीक है बेटा सतकार क्य क्या है साधन है अदर बढ़ाने का किसी को मनमान नहीं पीछे दो यह दूम्हारे बेकार आदमे यह दो प्रभावत अह पड़े से तो आंसल लगाओ बेटा ये अपदान मतलगा देना ये तो अलगाव है ये अलग कर देगा दो में तुलना कर देगा और एक सादन और बता दू में तुमसे मैंने कहा राम आख के बिना आख के बिना बिना अधूरा है या फिर कभी कहीं अंग भंग का मिल जा तो बेटा जब अंग भंग का मतलब आवे ना उसे भी करणकारक में भी लगा दिए उसे भी करणकारक में लगागा न वन्ना गलत कर दोगे चलो अब गला बैट जा कभी कभी गला ऐसा घर करासी आ जा जा बोलते बोलते चलो कोई नहीं राजा सेवक को कंबल देता है बताए बेटा अब जब कोई चीज किसी को देदी जाती है हमेशा हमेशा के लिए माली जी कभी किसी ना कोई आपको मिल गया सब्सक्राइब है वापिस देने जाओं एक महीने बाद मेरे पैसे दे का सच्पर दे लिए आप इससे को यह वहं हार दे दिया Вencial साधी मिल सब्सक्राइब हमेशा-दर थी जाती है तो मेरे जेकर हमातिरी चीज हमेशा आवेशा के लिए मैन अर्याटि देज़ू तो उसे प्यारे बच्चों संपर्दान कारक कहा जाता है वानोगे नहीं याद रखना चैनल को प्यारे बच्चों सी आंसरी लगा ना बेटा कोई और मतलगा दे गलत हो जायगा यह करा माता-पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी महनत करते हैं वह जो माबाप का पसीना है खून है जो अपनी उलाद के लिए बहादिया तो क्या उलाद उसे वापिस कर देगी बोलो कर देगी क्या दुनिया में कोई पैदा थूआ होए इतना बड़ा जो पनी मा का कज चुका दे कोई ना हुआ मावाप एपने उलाद के लिए जो कर देंगे मावाप अपने बच्चे के लिए जो कर देंगे दुनिया में कोई नहीं कर सकता और उसका एंसान अब जिंदगी में उसे वापिस उतार नहीं सकते तो मेरे बच्चे आप किस चीज का प्रियोग कर रहे हैं कडी मेहनत करते हैं रेखांकि सब्द का अर्थ क्या होगा तो संपरदान की भी बखती है कि चलिए कि कोई व्यक्ति अवस्तु जिस आधार से अलग होती है या दूर जाती है उस आधार में से कौन सा कारक प्रियोग्त होता है जैसे मैंने कहा गंगा बेटा इस मैंने का वेटा यह माले परवत हैं हमारा मैंने अधर निकाल दी इस मैंने बोला गंगा हिमाले से निकलती है जब बेटा गंगा हिमाले से निकलती हुई और ऐसे बहती बंगाल की खाड़ी में गिर गई तो क्या बेटा आप उसे उस आधार पे लाकर खड़ा कर दोगे कभी नी कर सकते तो बच्चों वहाँ पर आपका आपादान का रख होता है रा ऑफ यूजा अब मीठाव यह मीठिक बछी का पीश आया परसंत महदय जी लेका है अब भी खालो सब लोग में थक्ये मेरे साथ बैठे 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 भर ना दो आधा पीस में खाला तुम खालो लो तुम नाम का निकाल दिया में बगवान जी के नाम का तुम बगवानी तुम बगवानी ओ consulting निवाल को भान का रूप हो वह चोटा पालत चलिए 418 गेहने अलमारी में हैं अलमारी में हैं पद में कारक हैं बताइए यह मैंने कहा पक्षी पेड़ पर हैं तो बेटा एक बात बताओं जो में पर पुस्तक मेज पर हैं पक्षी घोसले में हैं ठीया ना तो प्यारे बच्चे यह आंसर होता और एक बात और जब कभी समय का बहुद हो पिर परिक्षा फर्वरी में होगी राम अगले वर्साएगा वहाँ भी बेटा अधिकण कारक का बोध करते हैं अधीकर्ण कारक का बोध कराते हैं कि याद रखना यह से परिक्षा जून में होगी परिक्षा जून जून में होगी बिटा ऐसे याद रखोगे न तो ध्यान रखना इस बात को वेरी गुड गुरू जी खाना खालो अर्मी लवर अब तो खाना आप तुम्हारी किलास लेने के बाद ही खांगा है ना चलो खाना कील तो मैं घर जाऊंगा घर जाके खाना कहांगा तुम्हारी भावी के हत की गौंसले ले में चिडिया है सब लोग बताओ मुझे गौंसले में चिडिया है कि सब बच्चे बताइए बताओ बच्चो घौसले में चिडिया है 20 मिनट में खतम हो जाएगी आर 8 बजे खतम कर देंगे ठीक है चलो तो बेटा घौसले में क्या है चिडिया है तो बेटा कौन सा कारक हो जाएगा आपका अधीकर्ण कारक हो जाएगा नहीं हो जाएगा इस थान का तो मेरे बच्चो और सी आपका राइट हो गया मा का लड़का अच्छा लड़का लड़का बेटा बहुत प्यार करती है मा है ना लेकिन मेरी मा इस दुनिया में नहीं है तो मुझे तो भी कोई है नहीं प्यार करने वाला कोई तुमारी मा है वेटा मा को बहुत अच्छी से रखा करो उसकी जट्ञा करो जो कहें वह माना करो ठीक है कहा गया उद्धेश्य का विस्तार भेद बताईए बताओ वेटा विशेशन है सार्व नामिक विशेशन है संबंध कारा के वाक्या वह를बैंस है तो मा का लड़का कहां गया तो प्यारे बच्चों आइसा नंबर सी आपका राइट हो जाएगा बिल्कुल वेरी गुड क्योंकि भट πάर का के वर यह द फर झारतर है ऑपको और इस कुछनicação complot괏ंत। इस यतैं कर Dea कि बैटा सम्बोधन कारक होता है संबोधन कारक के एक्जाम्पिल होते हैं याद रखना वहे कार मेरी है बोलो बेटा वहे कार मेरी है ठीक है वाक्य में कौन सा कारक है वहे कार मेरी है बता दो बेटा इंच में से कारक बूचा है आपसे वहे कार मेरी है सार्वनामिक विशेशन मत बता देना तो बेटाँ यहां पर संभंध का रहार कर से आपका रिस्ता है वहेकार आपकी है तुक्ष्ट टूब ऑड़्या अवं दो स्बस्वेब कि है अब उसुन ँद्थि अब ए प्र्शा गाएंग अब स्थ फुरूह हो जाओ आप अब सब लोग खुस हो जाओ क्योंकि बेटा अंतिम पड़ाव है आपका ये गध्यांस यह ना राहुल सवल बुक सॉल्व नहीं कराएंगे अब क्या करेंगे अब तो तुम्हारा वह जाएगा यार मेरा थन चल जाएगी अब बुक सॉलूशन कहा होगा भाई अब नहीं तो देखो बई गध्यांस जो होता है मेरे बच्चो सबसे पहले एक बात आपको पता होनी चाहिए यह एपठित पंक्तियां होती है एपठित क्या होती है बेटा पंक्तियां होती है याद रखना अब हमें यह नहीं पता होता एक्जामनर कहां से कैसी पंक्तिया उठा ले बैठा हो पनी मा के पास ही बैठा हो मा के उपपर रिख दे हास से हो सकता है पिटा जी के पैर दबा रहा हो तो पैर दबाते दबाते चार पंक्तिया लिख करके बच्चे तुमारे लिये एकजाम में रख दे कुछ नहीं पता उसका बई वो है तो इनसानी कोई computer तो है नि अपसे पहले आपको मैं पंक्ति पढ़ाऊंगा जब तो पंक्ति में आपको यह देखना इन चारों विकलपों में से सबसे उचित विकलप कौन सा है जिसको भरकर हमारी पंक्ति सार्थक हो जाएगी पूरा वाक के सार्थकता मना अर्थ रूपी धारण अर्थ रूपी कि बताऊ कब प्राप्त होगी परिवार के सभी सभी मनुष्य को दुख सांति तभी प्राप्थ होगी व्याश्व सबसे अच्छा वीकलब कौन सांध सब क्लाप्त होगी तो अब में अच्छे से मजा हूँ तो बेटा शुक्षान्ती हमारा आंसर होगा यहां पर शुक्षान्ती तभी प्राप्थ होगी जब जब परिवार के शदश्यों की संख्या जादा होगी कम होगी उपर होगी नीचे होगी तो आंसर बताइए बेटा कौन सा विकल भर्दू तुम्हारे कहने से परिवार में शुक्षान्ती कब होगी जब परिवार सीमित होगा मान लीजे कमाने वाले तो एक आदमी है और खान हुआ से खर्चा पूरा होगा एक दिन में रोटी खाएंगे सब 4 4 तो 35 का लगा लगा लो 140 होगी 140 के लिए 4 किलो आटाया कहां से आएगा कमाने वाला आदमी वह कमाता है कि वह चाहद दो किलो आटे पैसे और खाने वाले चार दो आटे के पैसे कहां से आएँगे भी या तो सीधी सी बात है मेरे प्यारे बच्चे कम होगी बी आंसर और बेटा इनका देखो किसी का रिजल्ट आपने बताया नहीं बताया इनका रिजल्ट मुझे आपसे चाहिए चाहिए ठीक है अरो एडिटिंग महुदा कहा है हमारे एडिटर आफ कि अभी मुलाथां लगवाथा हूं कि अभी बलाता हूं तक अब्र लगवाए रख सब लोगिंदों कि अंच बूल लगाओ बीस को चैने half हमारे पूल लगाना में रखो हमारे पूल महद आगे अब को श्टन बताएंगे इसमारी संख्या कम होगी को एक कि अधाय को चलाने वाले जब कम होंगे एक कि कमाने वाले जब कम होंगे एक बाटने वाले जब कम होंगे या एक आय को मिटाने वाले जब कम होंगे बताएए बच्ची सब का अंसर देखां पूल लगा दो कि अग्या कि अग्या को बेटा कोश्यन नंबर आपके सामने 424 कि जब तक आप आंसर नहीं करूंगा कि अग्यों के बाटने वाले जब कम होंगे तब उसे पाने वालों को अधिक भाग की प्राप्ते होगी जब उन दस जार रूप value कम कमाते चार विक्त जाएगा अग्यों पूरे में दभाई-शेजयाएन सब के हिस्से अधिक भाग की प्राप्ति होगी आगे चलते हैंント अधिक जन्संक्या वरधी दर में कमी लानी होगी पूरी जनसंक्या विरद्धी दर में कमी लानी होगी या पूरे जनसंक्या विरद्धी दर में कमी लानी होगी या सामान्य जनसंक्या विरद्धी दर में कमी लानी होगी बताए दोस्त तो बेटा ओप्सन होगा ए इसमें अधीक जनसंक्या अधीक जनसंक्या विरद्धी दर में कमी लानी होगी जनसंक्या विरद्धी दर के कारण ही नोक्री कारण ही नोक्री के अवसरों की जल्दी जल्दी होती चली जा रही है धीरे धीरे हुती चली जा रही है नौकरी के अफसरों की धीरे धीरे हुती चली जा रही है या बेटा आगे पीछे हुती चली जा रही है जिदर देखो उधर लंबी लाइने दिखाई दे रही है या बेटा उपर नीचे हुती चली जा रही है जन संगया विरधिदर में कमी लानी होगा जन संगया विरधिदर के कारणी नौकरीओं के अफसरों की धीरे-धीरे हुटी चली जा रही है वаться olduğunu इसमें जो होगा न्線atta होता हर ओपसन नंबर्ही धीरे-धीरे ठीक है पूटी चली जा रही है कमी वह बेटा महां पर है तो आंसर होगा जल्द धीरे धीरे जनसंग्या बढ़ रहे है तो धीरे धीरे नोक्रियों में कमी आ रही है ठीक प्यारे बच्चे आएगा अब आता है अगला गध्यांस नंबर 2 एक यह कहता है उच्च सिक्षा का निजी कर होने से नहीं नहीं डैस खुल रहे हैं तो कि अच्छा का निजी कर्ण होने से नहीं नहीं मेटा क्या खुल रहे है पाट साला पाट साला खुल रहे हैं तो आंसर क्या होगा तो प्यारे बच्चे बताएंगे तो पेटा राइट आंसर होगा ऑप्सन नंबर 2 महा विद्याले खुल रहे हैं ठीक ना जिसके लिए भी आंसर आपका राइट होता है ठीक दोस्तों एससे विध्यार्तियों को जाना नहीं पढ़ता आना नहीं पढ़ता भटकना नहीं पढ़ता या ब्यारे बच्चों पढ़ना नहीं पढ़ता जगे जगे परिशान होना नहीं पढ़ता जिससे हर जगे महाविद्याल ने खुल गए हैं तो मेरे दोस्त ऑप्सन नंबर सी वाला राइट होगा ठीक है अगला कोश्यन आता है बेटा अपने सहर में ही अपने सहर में कठिंता से प्रवेश मिल जाता है सरलता से प् सक्रावश मिल जाता है इस वावजूत भी इसके वावजूत भी आजका बालक फैसन के चक्कर में पढ़कर विद्यार्ती फैसन के चक्कर में पढ़कर तो पढ़ने से जुड़ी बात हो रही है तो मेरे प्यारे बच्चों वह पर answer होगा बेटा विध्यारती इतनी सारी सविध्यायICIA दी जा रही है लेकिन आज का विध्यारती fashion के चक्कर में पढ़ कर क्या बनता जा रहा है डुष चरित्र बनता जा रहा है बुरॉब बनता जा रहा है नायक भी आपका राइट होता है वेरी गुड गध्यांस नंबर आता है बेटा आपके सामने तीसरा यह है बारा बज़े बेटा किलास को हम दियेंड कर देंगे आए गांधी जी को रज्य पिता कहा जाता है रश्ट्र पिता कहा जाता है महत्मा कहा जाता है या पिता जी कहा जाता है गांधी जी को गांधी जी को रज्य पिता कहा जाता है रश्ट्र पिता कहा जाता है महत्मा कहा जाता है या पिता जी कहा जाता है तो आपका आंसर है मेरे बच्चे गांदी जी को राष्ट्र पिता कहा जाता है वेरे गुड भी आंसर 83 प्रतिसत बच्चों को आंसर है बहुत बढ़िया ऐसे ही बेटा गध्यांस आये थे पिछली बार भी ध्यान रखना मा के उपपर आया गांदी जी के उपपर आया जन संक्या व्रदी के उपपर आया महिलाओं के उपपर आया ऐसे ही गध्यांस वे जवान होते हुए भी बुढ़ापे होते हुए भी विरद होते हुए भी या राश्टर पिता होते हुए भी मन से युवा थे बताए बच्चो बारा बजे नी बेटा आठ बजे आप तो सब डर गए यार आठ बजे आठ बज जाएंगे खतम कर देंगे यार किलास को तुम तो डर गए आठ बजे तो कौन बैटे का नीद बता रहेगा जो तुम्हें चाहिए देटा विरद होते हुए भी आंसर नंबर सी वाला प्यारे बच्चो राइट होगा बजी नहीं था उनका चरित नहीं था उनका कहना सुना इस पश्ट नहीं था बताए बच्ची तो आप क्या कहेंगे जो विरद हो जाता है व्यक्ति तो उसकी वाद तुतलाने लगती है वेटा उसका उच्छारण सुरी उनका उच्छारण सुद्ध नहीं था इस पश्ट नहीं था वो बिरत दू चुके थे बोलते थे लेकिन बेटा समझ में कुछी जाती थी कुछ नहीं तो ए आंसर वच्छों आपका राइट होता है कहना दोड़ा या चरीत्रिया बेटा सुनना नहीं होगा फिर आगे आता है फिर भी उनकी पहचान में जादू था वाणी में जादू था लंगोर्टी में जाधू था या धोती में जादू था बेटा बताए इस अंसर को तो दे दीजीएगा सब लोग तो बेटा फिर भी उनकी वानी में उनकी आवाज में बेटा क्या था जादू था जो बोलते थे लोग फिर भी मोहित हो जाते थे यह वानी में बैच्चो जादू था आगे चलते हैं कि एई लोग तो उन्हें बैस के रूप में देविया भगवान मानते थे कई लोग तो उन्हें अच्छे रूप से देविया भगवान मानते थे पूरे रूप से देविया भगवान मानते थे प्रत्यक्ष रूप से देविया भगवान मानते थे सरलता से सरलता रूप से या भगवान मानती थी ठीक है तो प्यारे बच्चों आज की किलास का अंतिन गद्यान्स हमारे सामने यह आता हुआ और सभी बेटा इसको पढ़कर अच्छे से आंसर देना इलए तो पहली पंती की तरफ आते हैं यह कहते हैं मनुश्य के अंदर वाणी का अपना महत्व है और पढ़ाई का अपना महत्व सब बच्ची कर बताना को कविए तो सब बच्चे जानते हैं मनुष्य के अंदर बुद्धी का मनुष्य के अंदर बुद्धी का अपना महत है इसी की सायता से वह लाभानी के बारे में के बारे में डैस लेता है क्या लेता है बात लेता है रूप लेता है निर्णे है क Mississippi दिमाग नी होगा तो निर्णे एसे लेए थेटा को उसलेगी सकर्मक क्रिया को मानेगा ये निकोई है फिरणे लेका है भीयग्शोंत तत्था अपने लिएकति देता है घिर्दय के त Simple हिर्दे के अंदर से अपने अनुभवों तता भावनाओं का गुम्फन करता है तो सभी प्यारे बच्चे बताएंगे क्या होगा तो बच्चो तुम्हें पता है वह अपने हिर्दे के माध्यम से बेटा अंदर से नहीं हिर्दे के माध्यम से 49 पृतिसत आंसर आया है माध्यम से वह अपने अनुभवों तता भावनाओं को गुम्फन करता है और और उन्हें सहीज़ता है तुम्हें सहीज़ता है आपको सहीज़ता है अपने को सहीज़ता है अपने सहीज़ता है सब लोग बताएंगे भी क्या हो गया वही कैसांत बढ़ गई तो पेटा उन्हें सहीज़ता है और ओप्सन नंबर ये वाला आपका राइट हो गया गशन नंबर मेरे प्यारे दोस्त अत है इन दोनों का अपना अपना इस्थान है परन्टू रास्ता अलग है कार्यच्छित्र अलग है खेत अलग है या कार्याल लग है कारियाल है बताएंगे बेटा परंतु परंतु इनका रास्ता अलग है प्यारे बच्ची कारिये छित्र अलग है या खेत अलग है या कारियाल अलग है सब लोग बताएंगे परंतु इनका कारिये छित्र अलग है रास्ता नहीं बेटा कारिये छित्र ठीक है मेरे दोस्त तो ये बेटा आज की किलास का आपका अंतिम कोश्चन था ठीक है तो सब लोग एक बार बताएंगे कितने कितने कोश्चन आपने कितने कोशिन राइट की एक बात जाने से पहले सब लोग किलास को लाइक ज़िरू करे जाना ठीक है और ज कर में खाना है तो चलिए आप सब लोग हाना भाएज या पानि पीजिए ठोड़ा सा दिमाग को जरूरा लीफ करिए क्योंकि मोबाइल देखते देखते फॉन देखते देखते लैपटॉप देखते देखते आप भी लोग ठक गए है तो जाने से पहले एक बार किलास को जल्दी से लाइक और शेयर लाइक कर दीजी बस चलो थमसब करके जाना ठाकि मेरे दिल की जो अंदर की जो बेटा मिठास है वो आप तक पहुंच जाए ठीक है और आपकी जो बेटा मिठास अवो मुझे तर आ जाए और S.S.C.G.D. के पेपर में जंडे गाड़ के आना जब पेपर आप देखर आओगे तो मेरा आपसे वादा है आप मुझे कोश्चन जरूर बताना उन कोश्चनों को मैं एनलाइसस जरूर कराऊंगा कि कौन सा कोश्चन कैसे कैसे पूछा गया आपने कितने कोश्चन राइट किये सही किये ठीक है बिल्कुल मत घबराना और जो जैसे बेटा मेरे अंदर आपने अंदर भी रखना और ऐसी बरकरार हम चलते रहेंगे हमारा कारवा आगे चलता रहेगा फिर आपको पता है अपार डवले के चीते हैं सान से जीते हैं यार सूचने की तुम बाती नहीं है ठीक है तो चलिए सभी को मेरी तरफ से जैहिंद जै भारत टेक केर प्यारे बच्चो